हम्म हाँ गोल कर दो भैया, माइक ऑन है ना? हाँ हो गए, लाइव हो गए। A very very good afternoon to all my नादान परिंदों, कैसे हैं आप लोग? Good afternoon everyone. Hello, अगर ऑडियो वीडियो क्लियर है तो मुझे जल्दी से येस या थम्स अप भेज दीजिए। मैं आज टेन मिनट्स लेट हूं कुछ वर्क इंपॉर्टेंट के कारण, so I apologise, I am sorry about it. बिल्कुल क्लियर है तो जल्दी से येस या थम्स अप भेज दो मुझे। गुड आफ्टरनून, मैं बिल्कुल अच्छी हूँ, thank you so much. I hope आप लोग भी एकदम मस्त हो, खुश हो। चलिए, तो जो न्यू स्टूडेंट है उन्हें मैं बता दूं कि Yakeen NCERT line by line series के अंडर मैं आपका कंप्लीट Zoology ले रही हूं और अभी तक हमने इसमें इलेवेंथ कंप्लीट कर ली है और हमने ट्वेल्थ के बायोटेक Applications के पहले के सारे चैप्टर्स ले लिए। कल मैं आपको प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस पढ़ा चुकी हूं, आज हम Biotechnology की Applications देखेंगे। तो आइए हम सबसे पहले आशीर्वाद लेते हैं, ब्लेसिंग लेते हैं और अपनी बायोलॉजी माता को याद करते हैं। तो लगाओ मेरे साथ नारा, बोलो बायोलॉजी मैया की जय हो। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं मैं उन्हें बता दूं, भैया आप जा सकते हो, ये जो न्यू स्टूडेंट्स हैं मैं उन्हें बता दूं कि फिजिक्स वाला pw के ऐप पर ये कोर्स एब्सोल्युटली फ्री में अवेलेबल है। वहां पे टेस्ट भी होते हैं, स्लाइड के सारे पीडीएफ नोट्स भी अटैच होते हैं और सारे लेक्चर्स भी होते हैं। तो अभी तक जो भी लेक्चर्स हैं यूट्यूब पर तो आप देख ही सकते हो, Playlist में, ऐप में भी देख सकते हो, वहां पे उनके नोट्स भी मिल जाएंगे और टेस्ट भी होते हैं। अब my dear students, मैं आज क्लास एक्चुअली शुरू करने के पहले आप लोगों से कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहती हूँ। क्या बात करना चाहती हूँ आपको बताती हूँ। सो my dear students, बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे हैं कि हम न्यू NCERT खरीदें अगर हमारे पास ऑलरेडी ओल्ड NCERT है, या जिनके पास न्यू NCERT है कि हमें ओल्ड NCERT से भी कुछ पढ़ना है, क्योंकि कुछ चीजें हैं जो ओल्ड NCERT से डिलीट हो गई हैं, कुछ चीजें हैं जो न्यू NCERT वालों को ओल्ड NCERT से पढ़नी पड़ेंगी, और कुछ चीजें हैं जो न्यू और ओल्ड दोनों के लिए एक सरप्राइज बनकर आया है। तो एनएमसी का जो सिलेबस एनएमसी ने अनाउंस करा है नीट 2024 के लिए, मैं आज उससे रिलेटेड ओल्ड NCERT से पढ़ें, न्यू NCERT खरीदे, क्या करें, आपके सारे डाउट्स अगले 10 मिनट में क्लियर करने वाली हूं।
आपको किसी को भी कोई और किताब खरीदनी नहीं है, अपने पैसे वेस्ट नहीं करने हैं। अगर आपके पास ओल्ड NCERT है तो मैं आपको बताऊंगी कि ओल्ड NCERT में क्या-क्या नहीं पढ़ना, और अगर आपके पास न्यू NCERT है वो तो पूरी पढ़नी है, प्लस एडिशनली आपको ओल्ड NCERT से क्या पढ़ना है, और इसके लिए आप बहुत आराम से पीडीएफ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, पूरी बुक खरीदने की जरूरत नहीं है। तो आइए पहले शुरू करते हैं जिनके पास ओल्ड NCERT है, बिकॉज मेजॉरिटी के पास यही है। ओल्ड NCERT वालों को सब कुछ पढ़ना है एक्सेप्ट जो मैं टॉपिक्स बता रही हूं। सबसे पहले लिविंग वर्ल्ड चैप्टर से सिर्फ एक टॉपिक है टैक्सोनॉमिक एड्स, जो एनएमसी के सिलेबस में नहीं है, इसे अभी हम स्किप कर सकते हैं। हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि बाय चांस अगर सेक्शन बी में क्वेश्चंस आ गए तो, हम अभी उसकी बात नहीं कर रहे हैं। जैसे फ्रॉग में भी पहले बोलते थे बट एक दो फ्रॉग से क्वेश्चन आते थे, पर वो ऐसा मान लेते थे कि फ्रॉग जो है वो एनिमल किंगडम में भी है। तो अभी हम पहले फोकस एनएमसी के सिलेबस पे करेंगे, फिर जब टाइम बचेगा तो हम भले ही एक बार देख लें। सो, जिनके पास ओल्ड NCERT है उन्हें लिविंग वर्ल्ड से सिर्फ एक टॉपिक नहीं पढ़ना, बाकी सब कुछ पढ़ना है। मैं पूरा डिटेल्ड एनालिसिस कर चुकी हूं। नंबर टू, प्लांट किंगडम से आपको एंजियोस्पर्म्स और लाइफ साइकिल पैटर्न या ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं पढ़ना, पर ये कोई मेजर चेंज नहीं है बिकॉज ये पूरा का पूरा आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ लोगे। एंजियोस्पर्म्स तो पूरा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ लोगे लाइफ साइकिल के साथ, और ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन तो आप वैसे ही पढ़ लेते हो जब आप एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स पढ़ते हो। बट हाँ, जो अलग से पैराग्राफ्स दिए हैं वो आपको नहीं पढ़ना है। अब इसके बाद स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन पर आते हैं। बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन एनिमल किंगडम में कोई भी चेंज नहीं है। स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन के अंडर अर्थवर्म आपको हंड्रेड परसेंट नहीं पढ़ना है। कॉकरोच अभी प्लस माइनस है बिकॉज कॉकरोच एक इंसेक्ट है और एनएमसी के पीडीएफ में इंसेक्ट और ब्रैकेट में फ्रॉग लिखा है। फ्रॉग न्यू NCERT में भी है तो फ्रॉग तो पक्का पढ़ना है। कॉकरोच अभी प्लस माइनस है, इसे आप लोग ऑन होल्ड रख दीजिए। I am very very sure कि एनएमसी या एनटीए एक और नोटिस निकालेंगे जिसमें वो इसे क्लियर करेंगे कि दोनों पढ़ने हैं या ओनली फ्रॉग पढ़ना है। फ्रॉग तो पक्का आएगा बिकॉज फ्रॉग जो है वो तो न्यू NCERT में है। नाउ एनाटमी वाले चैप्टर से आपको सब कुछ पढ़ना है, बस ये सेकेंडरी ग्रोथ वाला टॉपिक नहीं पढ़ना है। सेकेंडरी ग्रोथ जिसमें secondary growth in dicot stem, dicot root, वो cork cambium, vascular cambium, spring wood, autumn wood, sap wood, heart wood, वो सब कुछ आता था, वो आपको नहीं पढ़ना है। Cell the unit of life, cell cycle, cell division में कोई मेजर चेंज नहीं है। मॉर्फोलॉजी में भी ओल्ड NCERT वालों के लिए फिलहाल कोई चेंज नहीं है, मैं सब डिटेल बताऊंगी। बायोमोलिक्यूल में ये छोटे छोटे से पॉइंट्स थे, concept of metabolism, living state, छोटे छोटे से, मुश्किल से एक पेज के, ये आपको नहीं पढ़ना, बाकी मेजरली पूरा पढ़ना है। फोटोसिंथेसिस पूरा पढ़ना है, रेस्पिरेशन पूरा पढ़ना है। नाउ प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से आपको तीन टॉपिक्स छोड़ने हैं, photoperiodism, vernalisation and seed dormancy. ये मैं ओल्ड NCERT वालों को क्या-क्या नहीं पढ़ना वो बता रही हूं बिना किसी कंफ्यूजन के। बाकी आपको अपनी पूरी ओल्ड NCERT पढ़नी है। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना, मिनरल न्यूट्रिशन का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना और डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना। डाउन नर्वस सिस्टम जो है वहां से आपको दो टॉपिक्स नहीं पढ़ने हैं, एक reflex arc and reflex action और एक पूरा का पूरा जो सेंस ऑर्गन्स था। बट मैं फिर भी बोलूंगी कि रिफ्लेक्स आर्क एक्शन को एक बार पढ़ लेना थोड़ा सा, बट हाँ सेंस ऑर्गन्स नहीं पढ़ना। रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में कोई चेंज नहीं है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ में कोई चेंज नहीं है, जेनेटिक्स के दोनों चैप्टर में कोई चेंज नहीं है, एवोल्यूशन में कोई चेंज नहीं है, माइक्रोब्स में कोई चेंज नहीं है। एनवायरमेंटल इशू का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना है। मैं यहां नंबर 19 लिख देती हूं, एनवायरमेंटल इश्यूज, ये पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना है। ये एक मेजर इंपॉर्टेंट चेंज है, ये जरूर आपके लिए मददगार है। Ozone depletion, green house effect, वो सब कुछ हटा दिया है। अब ऑर्गेनिज्म इन पॉपुलेशन में सब कुछ पढ़ना है जो ओल्ड NCERT वाले हैं। बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन में सब कुछ पढ़ना है। नाउ इकोसिस्टम का जो चैप्टर है वहां से तीन topics, ecological succession, primary secondary जो था, nutrient cycling, carbon cycle, nitrogen cycles, phosphorus cycle and ecosystem services, ये तीन टॉपिक आपको नहीं पढ़ना। अब ध्यान से सुनो, स्ट्रैटेजीज वाला जो चैप्टर, एक बड़ी चालाकी करी गई है, एक बहुत अकलमंदी करी गई है। इन्होंने क्या करा है, स्ट्रैटेजीज वाला पूरा चैप्टर हटा दिया, बट उसके जो ये टॉपिक्स हैं जो मैं आज पढ़ाऊंगी, plant tissue culture, micro propagation, meristem culture, soma clones, somatic hybridizations, ये सब बायोटेक एंड एप्लीकेशन में डाल दिए हैं। यानी ये टॉपिक्स आपको रीड करने हैं, बाकी पूरा चैप्टर आप स्किप कर सकते हैं। राइट, क्लियर हो गया अच्छे से? यानी ओल्ड NCERT में क्या नहीं पढ़ना मैंने आपको बता दिया, और अब मैं बता रही हूं कि किस चैप्टर्स में ओल्ड NCERT में कोई चेंज नहीं है बिना कंफ्यूजन के। Biological classification, animal kingdom, cell the unit of life, cell cycle, cell division, respiration in plants, photosynthesis, digestion हटा दो, breathing, body fluid, excretory, locomotion, chemical control, इनमें कोई चेंज नहीं है। ये क्लास इलेवेंथ के चैप्टर्स हैं, क्लास इलेवेंथ। नर्वस सिस्टम में सेंस ऑर्गन्स, रिफ्लेक्स आर्क हटा, इसीलिए वो इस लिस्ट में नहीं आता। नाउ क्लास ट्वेल्थ के अंदर sexual reproduction, human reproduction, reproductive health, principles, molecular basis, evolution, biotech principle में चेंज नहीं है, एप्लीकेशन में स्ट्रैटेजीज का कुछ पार्ट घुसा दिया है, microbes, organism and population, biodiversity, इसमें ओल्ड NCERT वालों के लिए कोई भी चेंज नहीं है। तो ओल्ड NCERT वाले बिल्कुल क्लियर हैं कि इन चैप्टर्स में कोई चेंज नहीं है और बाकी चैप्टर्स जो हैं इनके अलावा उनमें से क्या-क्या नहीं पढ़ना है।
अब हम आते हैं जिनके पास न्यू NCERT है। न्यू NCERT वालों को ओल्ड NCERT नहीं परचेज करनी, आप पीडीएफ से जो जो एक्स्ट्रा टॉपिक्स हैं उन्हें लिख लीजिएगा। सबसे पहले आपको लिविंग वर्ल्ड, जो फर्स्ट चैप्टर है लिविंग वर्ल्ड, वहां से what is living old NCERT से पढ़ना पड़ेगा, ओल्ड NCERT से, जिसमें ग्रोथ, मेटाबॉलिज्म, रिप्रोडक्शन, जो फाइव कैरेक्टर्स वो सब आ जाएगा। इसके अलावा मॉर्फोलॉजी वाला जो चैप्टर है वहां से आपको modifications of root, stem and leaf पढ़ना है। Prop root, stilt roots, pneumatophores, respiratory roots, food storage के लिए रूट्स, स्टेम में underground root, sub aerial, runner, stolon, वो सब पढ़ना है। लीफ, खाना स्टोर करने के लिए लीव्स होती है, इंसेक्टिवोरस होती है, टेंड्रिल, थॉर्न्स, वो सब पढ़ना है। You have to read from old NCERT, आपकी नई NCERT में नहीं दिया। इसके अलावा स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन चैप्टर के अंदर एनिमल टिश्यू आपको ओल्ड NCERT से पढ़ना पड़ेगा। कॉकरोच अभी प्लस माइनस है, होल्ड पर है, फ्रॉग ऑलरेडी है आपके पास। Now and anatomy of flowering plant से आपको प्लांट टिश्यू ओल्ड NCERT से पढ़ना पड़ेगा। एनएमसी ने क्लियरली टिश्यू लिखा है, यानी एनिमल टिश्यू, प्लांट टिश्यू दोनों आएंगे। Meristematic tissue, permanent tissue, parenchyma, xylem, phloem, collenchyma, sclerenchyma पढ़ना है। ना ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन से ये तीन टॉपिक्स हैं जो न्यू NCERT में नहीं है बट सिलेबस में है, आपको ओल्ड NCERT से पढ़ना है। तो न्यू NCERT वालों को ये चीजें ओल्ड NCERT से पढ़नी है, बाकी पूरी अपनी बुक पढ़नी है। तो ओल्ड NCERT वालों को न्यू से कुछ भी नहीं पढ़ना, न्यू में कुछ अलग नहीं है, अपनी बुक पढ़नी है, बस ये सब कुछ नहीं पढ़ना। और न्यू NCERT वालों को अपनी बुक पूरी पढ़नी है प्लस ओल्ड NCERT से ये टॉपिक्स पढ़ना है। एकदम अच्छे से क्लियर हो गया। अब इनके अलावा कुछ चीजें ऐड करी गई हैं जो ना ही ओल्ड NCERT में है और ना ही न्यू NCERT में, ना ओल्ड NCERT में है ना न्यू NCERT में है। इसमें क्या क्या आता है? इसमें ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में दो डिजीजेस हैं। हालांकि my dear students इन दो डिजीजेस का नेम मेंशन्ड है human health and disease chapter में, ओल्ड एंड न्यू दोनों NCERT में, बट केवल नाम लिखा हुआ है। अब आपको थोड़ी सी डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, जैसे किस मॉस्किटो की बाइट से होता है, क्या सिम्टम्स होते हैं, थोड़ा सा आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। आप जहां भी पढ़ रहे हैं वो टीचर्स आपके आपको पढ़ा देंगे, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। और मॉर्फोलॉजी चैप्टर जो है उसके अंदर मालवेसी, ग्रामीणी और कंपोजिटी, देखो ध्यान से सुनो, ये जो क्रूसीफेरी है ये तो ब्रासिकेसी है, और ब्रासिकेसी जो है ये ओल्ड एंड न्यू दोनों के अंदर इसका फ्लोरल फॉर्मूला और डायग्राम दिया हुआ है, ऑलरेडी गिवन है।
और जगह जगह पर जहां भी मस्टर्ड वगैरह की बात हुई है वो भी हल्का सा आइडिया है, तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है। बट ये तीन जो है, मुझे ऐसा लगता है कि अभी इसके लिए आप लोग होल्ड करिए, इन तीन के लिए ऑन होल्ड रख दीजिए, बिकॉज ये ना ही ओल्ड NCERT में ना ही न्यू NCERT में। हो सकता है एक और सर्कुलर आए, पीडीएफ आए, जहां पर इसमें कोई चेंज किया जाए। नहीं हुआ तो आप जहां भी पढ़ते हैं, हमसे पढ़ते हैं, जहां भी पढ़ते हैं, pw में या जहां भी, वेर एवर यू रीड, आपके टीचर्स पढ़ा देंगे, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं। तो कोई पैनिक नहीं करना है, जो बुक है उसी को पढ़ना है। ओल्ड है ओल्ड से पढ़ो, न्यू है न्यू से पढ़ो, इंपॉर्टेंट है कि पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है कि पढ़ना है, this is important, right. So कोई नई किताब नहीं खरीदनी, पैसे वेस्ट नहीं करने हैं, बिल्कुल दिमाग में क्लियर कर लीजिए। कोई बहुत ज्यादा मेजर, अ, अ, टॉपिक्स कट नहीं हुए चैप्टर से, कुछ ऐड बहुत ज्यादा नहीं हुआ है, जो ऐड हुआ है वो भी कंट्रोवर्शियल है, तो तीन फैमिलीज हो सकता है हट भी जाएं। बाकी काफी कुछ पढ़ने के लिए, हाँ कुछ चैप्टर्स जो पूरे पूरे डिलीट हो गए हैं, डेफिनेटली वो उनको बेनिफिट देंगे, कंपटीशन थोड़ा और बढ़ जाएगा, पेपर इजी आएगा या टफ आएगा वो तो मैं हमेशा बोलती हूँ आपसे कि इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। टफ पेपर आता है कट ऑफ लो चला जाता है, इजी पेपर आता है कट ऑफ हाई चला जाता है। सिलेक्शन उन्हीं टॉप स्टूडेंट्स का होता है जितनी सीट्स हैं। सो ऑल आई होप आपके डाउट्स क्लियर हो गए हैं। Thank you very much. Clear हो गए तो मुझे जल्दी से यहाँ पे थम्स अप दे दो एक बार, ठीक है? क्लियर है? करें क्लास स्टार्ट करें। अब कोई टेंशन नहीं लेनी, कोई टाइम वेस्ट नहीं करना, पढ़ना है। चलिए अब आइए हम भी बिना टाइम वेस्ट करे अपना चैप्टर शुरू करते हैं। तो प्लीज हेडिंग लिखिएगा, biotech and applications. Thank you. तैयार है? क्या बात है, आ जाओ समझो। देखिए biotechnology हमने लास्ट चैप्टर में प्रिंसिपल्स पढ़े थे उसके, जेनेटिक इंजीनियरिंग, बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग, उसके टूल्स पढ़े थे, एंजाइम्स, वेक्टर्स एंड होस्ट, और उसके प्रोसेसेस पढ़े थे जिसमें gel electrophoresis, polymerase chain reaction यानी पीसीआर, बायोरिएक्टर्स, डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, उन सब की बात की थी। आज हम उसके Applications की बात कर रहे हैं। तो ये तो बहुत जनरल सी लाइंस है, हमें पता है कि हम biotechnology से एक बार NCERT में मार्क करो, ओपन करो, लार्ज स्केल यानी इंडस्ट्रियल स्केल पे फार्मास्यूटिकल, फार्मास्यूटिकल मतलब दवाइयां, ड्रग्स बना सकते हैं।
और भी प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। किसको यूज करेंगे हम? होस्ट यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड माइक्रोब हो सकता है, फंजाई हो सकता है, प्लांट हो सकता है, एनिमल हो सकता है। किसी भी इस तरह के होस्ट के अंदर हम अपना डिजायर्ड जीन डालकर और उसे एक्सप्रेस कराकर डिजायर्ड प्रोटीन बना सकते हैं। जैसे ये कहते हैं इसमें थेरापेटिक्स आती है। थेरापेटिक्स का मतलब होता है दवाइयां, ड्रग्स, मेडिसिन। इसमें डायग्नोस्टिक की टेक्निक्स आएंगी जिससे हम बीमारी का पता लगाएंगे। हम क्रॉप्स बनाएंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड, खेती के लिए मैं सिखाऊंगी, आज सब सिखाऊंगी। प्रोसेस्ड फूड, बायो रेमिडिएशन ये भी बताऊंगी। वेस्ट ट्रीटमेंट, ये माइक्रोब्स में पढ़ोगे, ये सब माइक्रोब्स चैप्टर में आप पढ़ोगे। एनर्जी प्रोडक्शन, ये सब हम, भाई कुछ नहीं करना आपको, तो वो जीन डालना है जो प्रोटीन, जो प्रोडक्ट आपको चाहिए, ठीक है। अब biotechnology में रिसर्च के एरियाज क्या हैं, मैं सब डायग्राम्स बनवाऊंगी, चार्ट्स बनवाऊंगी। जो मेरे प्यारे पुराने स्टूडेंट्स हैं वो सब जानते हैं, जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं अभी कुछ लाइंस NCERT में मार्क कर रहे हैं। Biotechnology में तीन एरियाज में रिसर्च कर सकते हैं, सुनो बहुत आसान। एक तो याद है मैंने आपको कहा था downstream processing product to product vary करती है, कंपनी टू कंपनी वैरी करती है, उसमें हमेशा रिसर्च का स्कोप है कि कौन कंपनी कम से कम पैसे में ज्यादा से ज्यादा बढ़िया डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग करेगी। नंबर टू, आपको याद है सेकंड सिद्धांत था बायो प्रोसेस इंजीनियरिंग, यानी ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना, स्टेराइल एम्बियंस जिसमें केवल हमारा डिजायर्ड होस्ट ग्रो करे, बाकी ग्रो ना करे। उसमें हमेशा स्कोप है कि हम बेहतर से बेहतर बायो रिएक्टर्स, फर्मेंटर्स वो सब बनाएं, सिचुएशंस बनाएं। और तीसरा, हम अच्छे से अच्छे, बेस्ट से बेस्ट एंजाइम्स यूज करें, वेक्टर्स यूज करें, होस्ट यूज करें। ये कितना आसान तो है। आ जाओ मार्क करो NCERT में। सबसे पहले डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में स्कोप है better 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 research करने का। Number two, optimum conditions create करना, ताकि जो कैटलिस्ट है, कैटलिस्ट मतलब जो भी आपने जीन डाला है होस्ट के अंदर वो काम कर सके, प्रोडक्ट बन सके। और तीसरा, बेस्ट कैटलिस्ट प्रोवाइड करना। कैटलिस्ट मतलब best host, best enzyme, best vector को चूज करना, इंप्रूव्ड ऑर्गेनिज्म, माइक्रोब यानी होस्ट, एंजाइम बेहतर से बेहतर से बेहतर बनाए। तो ये तीन लाइंस जो हैं ये एज इट इज आनी चाहिए। ट्रू या फॉल्स करके इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। हो गया अच्छे से। Rukmani, Zubair, educational world.
ट्यूसडे और वेडनेसडे। अब तो बस दो चैप्टर्स और बचे हैं Zoology के अंदर हमारे, बाकी सब हमने कंप्लीट ऑलरेडी कर लिया है, पूरी सीरीज कंप्लीट कर ली है। चलिए अब आ जाओ, हम सबसे पहले खेती एग्रीकल्चर में देखते हैं। ध्यान से सुनिए मुझे, सुनो देखो, अगर मुझे फूड का प्रोडक्शन बढ़ाना है तो मैं कैसे बढ़ा सकती हूँ? तीन तरीके हैं। एक तो आपको पता है हम लोग केमिकल फर्टिलाइजर्स खाद डालते हैं, या डीडीटी स्प्रे कर दो अगर कोई मॉस्किटो फसल खराब कर रहा है, यानी केमिकल्स यूज करते हैं। केमिकल्स, केमिकल इंसेक्ट मारने वाला इंसेक्टिसाइड, पेस्ट मारने वाला पेस्टिसाइड, पेस्ट मतलब कोई भी ऑर्गेनिज्म जो फसल खराब करता है, और फर्टिलाइजर, पर ये सब केमिकल्स हैं, इसे बोलते हैं agrochemical based agriculture. Chemicals use कर रहे हैं, इससे डेफिनेटली प्रोडक्शन बढ़ जाता है। ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति जो मिड नाइनटीन सिक्सटीज में हुई थी, केमिकल्स का पहली बार यूज हुआ था, फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह केमिकल्स का, और बहुत तीन गुना ट्रिपल यील्ड हो गई थी। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ये केमिकल्स हैं, ये एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन करते हैं, ये सॉइल की फर्टिलिटी को खराब करते हैं। तो दूसरा तोड़ निकला था ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर। ये आपको पढ़ाया होगा माइक्रोब्स चैप्टर के अंदर। ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब यहां पर हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को फर्टिलाइजर की तरह यूज करते हैं। पढ़ा होगा ना बायो फर्टिलाइजर, ऐसे बहुत सारे ब्लू ग्रीन एल्गी हैं, यानी साइनोबैक्टीरिया, बैक्टीरिया जो नाइट्रोजन फिक्स करते हैं, एनाबीना, नॉस्टॉक, राइजोबियम, फ्रैंकिया, रोडोस्पाइरलम, पढ़ा है ना, वो सब इसमें आ जाता है। जैविक खाद जिसे बोलते हैं, सुना है ना आजकल ऑर्गेनिक दाल, ऑर्गेनिक गुड़, इसका इतना सा मतलब है कि जब उसे ग्रो कर रहे थे, उगा रहे थे, उस समय पर जो खाद डाली गई थी फर्टिलाइजर, वो लिविंग ऑर्गेनिज्म था। ऑफ कोर्स ये बेटर है, पर सबसे शानदार क्या हो जाए? सबसे शानदार ये हो जाए कि भाई चावल के अंदर नॉर्मली विटामिन ए नहीं होता, तो ऐसी कंट्रीज जहां पर चावल खाया जाता है, rice eating, vitamin A normally vegetables and fruits में होता है। वेजिटेबल और फ्रूट, सब्जी फल महंगे होते हैं, दे आर कॉस्टली। तो जो कॉमन मैन है, जो पुअर पीपल है, गरीब लोग सब्जी वगैरह नहीं खा पाते हैं, वो तो रोटी या चावल खाते हैं, वो चावल खा रहे हैं, वहां पे चावल खाते हैं ज्यादा, तो उनमें विटामिन ए की कमी हो जाएगी। विटामिन ए की डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी होती है। तो क्या मजे आ जाएं अगर विटामिन ए गाजर में मिलता है, मैं गाजर से उसका जीन निकालूं, वेक्टर के साथ जोड़ूं, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन टीआई प्लाज्मिड के साथ जोड़ूं और चावल के सेल में डाल दूं, और अब जब वो सेल मल्टीप्लाई करे तो सब में मेरा जीन जाए और सब के अंदर विटामिन ए बन जाए। तो मैंने विटामिन ए रिच राइस बना दिया। यहाँ पे जेनेटिकली मॉडिफाई कौन हुआ है, कौन है होस्ट? राइस, यानी genetically engineered crop based agriculture. इसकी डिटेल्स हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं।
तो फूड प्रोडक्शन बढ़ाने के तीन तरीके हैं, एग्रोकेमिकल यूज करो या ऑर्गेनिक खेती करो या जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स बनाओ, जिसकी डिटेल में हम पढ़ेंगे। ठीक है, Digvijay, Fazlat, Kriti, Srishti, Sulekha, everybody, yes, rice is genetically engineered in this case. अब ग्रीन रेवोल्यूशन यानी हरित क्रांति जिसे बोलते हैं, अब तो स्ट्रैटेजीज चैप्टर डिलीट हो गया, वरना डिटेल्स थी उस चैप्टर में इसकी। उससे फूड सप्लाई तीन गुना बढ़ गई थी, ट्रिपल ट्रिपल हो गई थी। लेकिन ये भी इनफ नहीं है, पॉपुलेशन इतना तेजी से बढ़ रही है। ठीक है, अब उस समय क्या हुआ था मिड 1960, 63, 64 में हरित क्रांति के अंदर, एक्चुअली इस समय पर बेटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस थी। एग्रोकेमिकल, मैंने अभी अभी आपको बताया था ना, केमिकल का यूज किया था, केमिकल वाली खाद, केमिकल वाले पेस्टिसाइड एक्सेट्रा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये जो एग्रोकेमिकल्स हैं बहुत महँगे हैं, और दूसरा ये पॉल्यूशन भी करते हैं, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। अगर इन्हें यूज करेंगे तो पॉल्यूशन होगा, कॉस्टली है, और अगर इन्हें यूज नहीं करेंगे तो फिर कन्वेंशनल पुराने ढर्रे से यील्ड बढ़ाना पॉसिबल नहीं है। तो क्या करें, इधर कुआँ उधर खाई। इसका जवाब हमें मिला जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या है इसका ऑल्टरनेट? इसका ऑल्टरनेट है कि हम पर्टिकुलर प्लांट में, जैसे मान लीजिए कोई एक जंगली वैरायटी है, वो जंगल में रहती है। जंगल में क्यों रहती होगी? क्योंकि वो बहुत अच्छे से स्ट्रेस को झेल सकती है, टॉलरेट कर सकती है। लेकिन एक दूसरा पेड़ है, उसकी यील्ड बहुत अच्छी है, पर थोड़ी सी भी गर्मी पड़ती है वो बेचारा मर जाता है। तो मैं वो जीन जिसके कारण वो जंगली वैरायटी रेजिस्टेंट है हाई टेम्परेचर को, उस जीन को या तो लैब में आर्टिफिशियली बना लूँ या मैं उस पेड़ से निकालूं, वेक्टर के साथ जोड़ूं, इस पेड़ में डाल दूँ, तो अब ये भी हो जाएगा टेम्परेचर रेजिस्टेंट। ये तो शानदार तरीका है। यानी इसका तोड़ क्या है? Genetically modified crop. This is the solution, this is the solution. क्योंकि ये जो केमिकल्स हैं ये कॉस्टली भी हैं और इनका हार्मफुल इफेक्ट भी है एनवायरनमेंट पर। इतना सबको समझ आ गया, सबने मार्क कर लिया, तो मुझे यस या थम्स अप दे दो, क्योंकि अब मैं कुछ बहुत मजेदार बताने वाली हूं। जल्दी से बता दीजिए।
राइट, ऑल राइट। चलिए अब यहाँ पर NCERT ने क्या करा है आपको दिखाती हूँ। स्ट्रैटेजीज चैप्टर का दो पैराग्राफ्स बायोटेक एप्लीकेशन में डाल दिए हैं। जिनके पास न्यू NCERT है, अभी मैंने जो बात की थी, जिनके पास न्यू NCERT है उनके में ये ऑलरेडी है इसी चैप्टर में, बायोटेक एप्लीकेशन में। बट जिनके पास ओल्ड NCERT है वो प्लीज स्ट्रैटेजीज वाला चैप्टर निकालिए, strategies, right. So old NCERT जिनके पास में है उसमें ये strategies for enhancement in food production उस चैप्टर में दिया हुआ है, ठीक है। जल्दी से एक बार ओल्ड NCERT का कोई भी स्टूडेंट मुझे पेज नंबर बता देना। सुनो इन्होंने क्या कहा, सुनो प्लीज ध्यान से सुनिए। सपोज करो कि एक पत्ती है, लीफ, मान लो उस एक पेड़ है, एक आम की स्पीशीज, उसके शानदार आम आते हैं। सुनो ध्यान से, मजे लेके पढ़ो, उसके शानदार आम आते हैं, शानदार, ठीक है। 177, 178 पेज है ये, देख लेना आप थोड़ा सा। सुनो पहले, मैं चाहती हूँ अगर इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ तो, तो आम की क्वालिटी चेंज हो जाएगी। मैं चाहती हूँ एग्जैक्ट कार्बन कॉपी पेड़ बने, क्लोन बने, क्लोन। मैं वो कैसे कर सकती हूँ? मैं फ्लावरिंग का वेट ना करूँ, मैं लीफ या रूट या स्टेम के किसी एक सेल से पूरा नया पेड़ बना दूँ तो मियोसिस होगा ही नहीं, माइटोसिस होगा। हाँ, उस सेल में ये काबिलियत होनी चाहिए कि वो पूरे all types of tissues and organs and और पूरा का पूरा पेड़ बना सके। इस काबिलियत को बोलते हैं टोटी पोटेंसी। पोटेंसी मतलब पोटेंशियल, टोटी मतलब टोटल पोटेंशियल है एक सिंगल सेल से पूरा न्यू ऑर्गेनिज्म बनाने का। प्लांट्स में, लीफ में, रूट में, स्टेम में जो सेल्स होते हैं वो पूरी जिंदगी टोटी पोटेंट होते हैं। हमारे में ऐसा नहीं होता। हमारे में ऐसा नहीं है कि आप मेरा ये स्किन का सेल लो और पूरी मेरी कार्बन कॉपी आकांक्षा मैम बना दो, नो, नॉट पॉसिबल। हमारे में टोटल पोटेंशियल जो है वो सिर्फ जब हमारा एम्ब्रियो 8 सेल तक का होता है तभी तक होता है। उसके बाद डिसाइड हो जाता है कि कौन सा सेल कौन सा टिश्यू या ऑर्गन बनाएगा। इसीलिए हमारे में अडल्ट से नया कार्बन कॉपी बनाना इजी नहीं होता। हालाँकि डॉली क्लोन बनाई गई है, उसकी डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं।
पर प्लांट्स में ये बहुत ईजी होता है। प्लांट्स में स्टेम, रूट, लीफ, इनके जो सेल्स हैं वो टोटीपोटेंट है। सपोज करो मैंने एक सेल लिया और मैंने उससे पूरा नया पेड़ बना दिया, कार्बन कॉपी। इसे बोलते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन। माइक्रो, माइक्रो मतलब छोटा सा पार्ट लिया मैंने और उससे प्रोपोगेशन कर दिया। प्रोपोगेशन का मतलब ये शब्द प्रोपोगेंडा से आया है, जैसे बड़ा चढ़ा के प्रसार प्रचार करते हैं इलेक्शंस के टाइम पे, प्रोपोगेंडा बोलते हैं ना, इतनी सी बात का प्रोपोगेंडा क्यों कर रहे हो। यहाँ पर हमने एक पेड़ था, उसके लीफ का एक सेल लिया और उससे हजारों लाखों पेड़ बना दिए, कम टाइम में थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स बना दिए। इसे बोलते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन की टेक्निक। ये तभी पॉसिबल है अगर टोटीपोटेंसी है। और जो प्रोसेस हम करेंगे उसे बोलते हैं प्लांट टिश्यू कल्चर, क्योंकि जो पेड़ का सेल है यानी टिश्यू है उसको अभी हम कल्चर करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तभी तो पूरी बॉडी बनेगी। और जिस पार्ट को हम यूज करेंगे, सपोज मैंने लीफ से पूरा पेड़ बनाया, लीफ के सेल से, लीफ के एक पार्ट से, तो उसे एक्स प्लांट कहते हैं। मैंने स्टेम से बनाया तो उस पर्टिकुलर हिस्से को एक्स प्लांट कहते हैं। मैंने यहां पर आपको फोर टर्म्स इंट्रोड्यूस करे हैं, प्लीज मार्क करिए। पहला टर्म इंट्रोड्यूस करा मैंने टोटीपोटेंसी। टोटीपोटेंसी का मतलब है capacity to generate whole plant from any cell, और उस सेल को कहेंगे एक्स प्लांट। ये मैंने फर्स्ट टर्म इंट्रोड्यूस किया totipotency. Now second term ex plant. Ex plant मतलब पेड़ का कोई भी पार्ट जिसे हम बाहर निकालेंगे और जब हम इसे टेस्ट ट्यूब में ग्रो करेंगे तो नया पेड़ बन जाएगा, नया पेड़। ऑफ कोर्स आपको उसे क्या-क्या देना पड़ेगा, आपको उसको खाना पीना देना पड़ेगा, न्यूट्रिएंट मीडिया देना पड़ेगा, आपको ऑक्सीजन देनी पड़ेगी, आपको स्टेराइल कंडीशन देनी पड़ेगी, कोई बैक्टीरिया वायरस वगैरह उसको इन्फेक्शन ना दे। यानी एक्स प्लांट को स्टेराइल कंडीशन में न्यूट्रिएंट मीडिया स्पेशल होगा उसमें ग्रो करेंगे। क्या होगा न्यूट्रिएंट मीडियम में? न्यूट्रिएंट मीडियम में क्या होगा? खाना, खाना मतलब कार्बन का सोर्स, कार्बन जैसे ग्लूकोज, पर यहां दिया है सुक्रोज। भाई सुक्रोज भी पहले ग्लूकोज और फ्रक्टोज में ब्रेक डाउन होगा जिससे एनर्जी मिलेगी। यही नहीं, आपको उसे वो सब देना पड़ेगा जो पेड़ को ग्रोथ के टाइम चाहिए, जैसे विटामिन्स चाहिए, अमीनो एसिड्स चाहिए, सॉल्ट्स चाहिए, तो इसमें सॉल्ट्स होने चाहिए, विटामिन्स होने चाहिए, अमीनो एसिड्स होना चाहिए, और पेड़ को चाहिए होता है हार्मोन्स, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन। अब आपको यहां पे बताती हूं होता क्या है। देखिए, सपोज करो मैंने ये एक पत्ती ली, इससे मैं न्यू प्लांट बनाऊंगी, यानी ये मेरा एक्स प्लांट है, एक्स प्लांट है। मैं क्या करूंगी, मैंने इसको एक टेस्ट ट्यूब में लिया, ये मैंने ले लिया।
मैंने इसमें क्या क्या दिया प्लीज लिखिए। मैंने इसको इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स दिए, विटामिन्स दिए, ये सब चाहिए रहता है, वैसे भी प्लांट को चाहिए रहता है जब सीड जर्मिनेट करती है, नया पेड़ बन रहा होता है। मैंने इसे, अ, अमीनो एसिड्स दिए, मैंने इसे sucrose, sucrose as carbon source दिया ताकि एनर्जी एटीपी बनेगी। मैंने इसे स्टेराइल कंडीशंस दी ताकि कोई इंफेक्शन ना हो। और अब मैं इसे plant growth regulators auxin and cytokinin दूँगी। अब सुनो ध्यान से होता क्या है। सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले, सबसे पहले ऑक्सिन और साइटोकाइनिन इक्वल अमाउंट में देते हैं, इक्वल। जैसे ही आप ऑक्सिन और साइटोकाइनिन इक्वल अमाउंट में देते हो, देखो ये लीफ है, इसके सेल्स परमानेंट है, यानी डिफरेंशिएटेड है, उनमें डी डिफरेंशिएशन होता है, यानी वो मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं, सेकेंडरी मेरिस्टेम समझ लो, ऐसा ये हो गए। इसे कैलस बोलते हैं, कैलस, कैलस अनडिफरेंशिएटेड, ये एनाटॉमी में पढ़ते हैं, अनडिफरेंशिएटेड यानी ये डिवाइडिंग सेल्स हैं, तभी तो पूरी बॉडी बनाएँगे। Undifferentiated group of cells, mass of cells. तो कैलस कब बनता है? जब ऑक्सिन और साइटोकाइनिन इक्वल अमाउंट में देते हैं। ये सब प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में पढ़ाया जाता है और ये सिलेबस में है, न्यू NCERT में भी है, ओल्ड NCERT में भी है। नाउ इसके बाद क्या करते हैं, एक बार जब कैलस बन गया, ठीक है, चलो एक काम करते हैं, नेक्स्ट पेज पे बनाते हैं। अब आपका कैलस बन गया, अब ऑक्सिन मोर देन साइटोकाइनिन देते हैं, यानी ऑक्सिन की मात्रा बढ़ा देते हैं। जैसे ही आप ऑक्सिन बढ़ाओगे तो ये जो कैलस है इसमें से रूट्स बनने लग जाएँगे, कैलस में से रूटिंग हो जाएगी, रूट फॉर्मेशन। रूटिंग हार्मोन होता है ऑक्सिन, हम पढ़ते भी हैं। सो ऑक्सिन जब ज्यादा होगा तो रूट्स बनेंगे। फिर क्या करते हैं, थोड़ी देर बाद ऑक्सिन कम और साइटोकाइनिन ज्यादा कर देते हैं। जैसे ही साइटोकाइनिन बढ़ाते हैं वैसे ही शूट फॉर्मेशन हो जाता है, शूट फॉर्मेशन। ये सब प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में आपको पढ़ाया भी होगा। तो शूट कब बनती है? जब साइटोकाइनिन ज्यादा है। रूट कब बनती है? जब ऑक्सिन ज्यादा है। और कैलस कब बनता है? जब साइटोकाइनिन ऑक्सिन बराबर है। तो ऐसे करके नेचुरली भी यही होता है और हम भी इसमें यही करवा रहे हैं। डन, इतना समझ में आया? ठीक है।
चलिए, ये डिटेल यहाँ नहीं दी, बट हमें ये पता होना चाहिए। ये जो टेक्नोलॉजी है, इससे हम लार्ज नंबर ऑफ पेड़ बना सकते हैं बहुत ही कम देर में। सपोज करो हंड्रेड सेल्स थे टोटीपोटेंट, हर सेल से न्यू पेड़ बन गया, तो हंड्रेड प्लांट्स बहुत कम टाइम में बन गए। मैं आपको एक मजेदार बात बताऊँ, एक्चुअली ये सब तो टेस्ट ट्यूब में बन रहा है ना, है ना, ये तो ऐसा हुआ होगा ना, ऐसा, ये मीडिया है, ये रूट बन गई, ये शूट बन गई। अब इसको पूरा थोड़ी टेस्ट ट्यूब में ग्रो करेंगे, छोटा सा प्लांटलेट को निकाल लेते हैं, फिर मिट्टी में डालते हैं। अब हम डिटेल में नहीं जाएँगे क्योंकि स्ट्रैटेजीज हमारे कोर्स से हट गया है। चलिए अब देखो क्या, ये जो टेक्नोलॉजी है जिसमें हम थाउजेंड्स ऑफ प्लांट्स बनाएँगे टिश्यू कल्चर के द्वारा, हम कल्चर ही तो कर रहे हैं, उसको खाना पीना न्यूट्रिशन देकर ग्रोथ करवा रहे हैं। इस टेक्नोलॉजी को, इस मेथड को बोलते हैं माइक्रो प्रोपोगेशन। तो मैंने आपको टोटीपोटेंसी समझाया, मैंने आपको एक्स प्लांट बताया और मैंने आपको माइक्रो प्रोपोगेशन पढ़ाया। और ये सब क्या है? This is tissue culture. Tissue culture, tissue को हम कल्चर कर रहे हैं। तो जिस टिश्यू से, जिस पार्ट से, जिस सेल से आप न्यू प्लांट बना रहे हो उसे एक्स प्लांट कहते हैं। उसके अंदर प्रॉपर्टी होनी चाहिए टोटीपोटेंसी की, ठीक है। और दिस मेथड जहाँ पर हम thousands of plants very short time में बना रहे हैं उसे माइक्रो प्रोपोगेशन कहते हैं। ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। यहाँ पर ये जो पेड़ बनेंगे ये जेनेटिकली आइडेंटिकल होंगे ओरिजिनल पेड़ के, यानी ये क्लोन्स हैं। और हमने ये सोमैटिक पार्ट से बनाया है। एक रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है जो फ्लावर होता है, हमने सोमैटिक पार्ट से बनाया, रूट, स्टेम, लीव से, तो इन्हें कहते हैं soma clones. What are soma clones? Soma clones मतलब एक सेल से अगर मैंने वन थाउजेंड प्लांट्स बनाए, वो जो पेरेंट की ओरिजिनल पेड़ की कार्बन कॉपी है, तो उन सबको हम सोमा क्लोन्स कहेंगे, ठीक है। टोमेटो, बनाना, एप्पल, ये तीन आने चाहिए। ये सोमा क्लोन से बनाया गया है, इसी micro propagation plant tissue culture technique से बनाया गया है। ये स्ट्रैटेजीज का पार्ट है जो अब बायोटेक के अंदर इंक्लूड कर दिया है Applications में। क्लियर हो गया इतना सबको? थोड़ी सी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। चलिए अब ध्यान से सुनिए। अब सपोज करो एक पेड़ है, ठीक है, सपोज करो एक पेड़ है और उसमें वायरस का इंफेक्शन हो गया। अब वो पेड़ तो खराब हो गया, लेकिन वो पेड़ बड़ी अच्छी क्वालिटी का था। मैं चाहती हूं कि उसकी कार्बन कॉपी प्लांट मिल जाए। आप क्या करो, पेड़ पूरा इंफेक्टेड है पर जो मेरिस्टेम होती है, चाहे टिप वाली अपाइकल मेरिस्टेम हो, चाहे एक्सिल पोजीशन पे एक्सिलरी मेरिस्टेम हो, ये दोनों में कभी वायरस का इंफेक्शन नहीं होता। एक्चुअली ये मेरिस्टेमेटिक सेल्स इतना फास्ट डिवाइड करते हैं कि वायरस मल्टीप्लाई नहीं कर पाता। यानी पूरे पेड़ इंफेक्टेड है, फ्लावर व्लावर सब खराब हो गया, बेकार हो गया, पेड़ मरने वाला है, बर्बाद हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, but meristem is always free of virus. बस आप मेरिस्टेमेटिक सेल्स लो, वो तो खुद ही डिवाइडिंग सेल्स हैं, स्पेशल मीडियम दो, प्लांट टिश्यू कल्चर करो उसका, यानी माइक्रो प्रोपोगेशन करो, और उससे कार्बन कॉपी ढेर सारे पेड़ मिल जाएंगे, वो सारे अनइन्फेक्टेड होंगे, नॉन इन्फेक्टेड, क्योंकि मेरिस्टेमेटिक सेल्स में तो वायरस था ही नहीं। यानी मेरिस्टेम को मैंने कल्चर कर दिया, इसे बोलते हैं मेरिस्टेम कल्चर। मेरिस्टेम कल्चर हमने क्या किया, हमने एक डिजीज्ड पेड़ से रिकवरी करा ली हेल्दी प्लांट की। ये पेड़ में किसका इंफेक्शन था? वायरस का इंफेक्शन था, लेकिन meristem is always free of virus. Question आएगा कौन सी meristem, only apical, only late axillary, no, both. कोई भी मेरिस्टेम हो उसमें कभी वायरस नहीं लगता है। यानी हमने वायरस, हमने मेरिस्टेम को रिमूव करा, सेल्स को रिमूव करा, उन्हें लैब में outside body in vitro grow करा और वायरस फ्री प्लांट्स बन गए। तो मेरिस्टेम कल्चर से बनते हैं virus free plants, very very important, virus free plants. अभी तक तीन पेड़ बनाए हैं, मैं आपको एक ट्रिक से याद कराती हूं। मेरिस्टेम को मायावती से याद करो, मायावती, मायावती जी यानी मेरिस्टेम, मेरिस्टेम कल्चर। मायावती जी की पार्टी किसी को याद है? बहुजन समाज पार्टी, बीएसपी। यानी अभी तक इससे बनाया गया है बनाना, केले बनाए गए हैं इससे। केले के पेड़ में वायरस लग गया था तो उसकी मेरिस्टेम से हमने बना लिया। आलू बनाया गया है और गन्ना शुगर केन बनाया गया है, बीएसपी, मायावती की पार्टी, बहुजन समाज पार्टी। ठीक है, चलिए, तो हमने क्या समझा? हमने समझा plant tissue culture, micro propagation, totipotency, explant, soma clones और मेरिस्टेम कल्चर। क्लियर है पांचों वर्ड्स? आगे बढ़ जाऊं? चल, अब मान लो कि दो पेड़ हैं, दोनों में अपने अपने पॉजिटिव कैरेक्टर्स हैं। मैं चाहती हूं कि मैं इनका हाइब्रिड बनाऊं। देखो अभी तक मैंने हाइब्रिड नहीं बनाया। हाइब्रिड क्या होता है? हाइब्रिड मतलब दो डिफरेंट पेड़ है, स्पीशीज डिफरेंट हो सकती है, जीनस डिफरेंट हो सकता है, मैं दोनों के कैरेक्टर्स चाहती हूँ ऑफस्प्रिंग बच्चे के अंदर नेक्स्ट जनरेशन में। अभी तक तो मैंने एक पेड़ के उसकी कार्बन कॉपी पेड़ बनाए हैं माइक्रो प्रोपगेशन या टिश्यू कल्चर करके। अब मैं दो डिफरेंट प्लांट्स, दो डिफरेंट स्पीशीज के प्लांट्स या जीनस के प्लांट, उनका हाइब्रिडाइजेशन कराना चाहती हूँ। पर पंगा क्या होता है, सुनो ध्यान से, मैं यहाँ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं करा रही हूँ, एसेक्सुअली करवा रही हूँ। सपोज करो मैंने एक, एक आलू का पेड़ है उसका सेल ले लिया, एक टमाटर का पेड़ है उसका सेल ले लिया। अब ये दोनों प्लांट सेल हैं, मैं इनको फ्यूज कराना चाहती हूँ। मैं ऐसे फ्यूज नहीं करा सकती क्योंकि इनमें सेल वॉल है, सेल वॉल बहुत टफ होती है, तो मुझे पहले सेल वॉल को डाइजेस्ट करना पड़ेगा। सेल वॉल डाइजेस्ट करने के लिए कल सीखा था सेल्यूलेज एंड पेक्टिनेज एंजाइम डालेंगे। और आपको cell the unit of life में पढ़ाया होगा कि जब सेल में से सेल वॉल माइनस हो जाए, जब सेल में से सेल वॉल हटा दो तो जो भी बचता है उसे प्रोटोप्लास्ट कहते हैं। क्या बचेगा? Plasma membrane, nuclear membrane, cytoplasm, सारे ऑर्गेनेल्स, जेनेटिक मटेरियल, सब कुछ, बस सेल वॉल हटी है। तो मैं पहले सेल वॉल हटा दूंगी, फिर मैं या तो कोई केमिकल डालूं, जैसे कल पढ़ाया था पॉलीइथिलीन ग्लाइकॉल, तो दोनों सेल फ्यूज कर जाएंगे, या मैं इलेक्ट्रिसिटी से दोनों को फ्यूज करा दूंगी। मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि सबसे पहले हमने सेल वॉल को डाइजेस्ट कर दिया, ताकि अब मेरे पास प्रोटोप्लास्ट आ गए। नेकेड क्यों बोल रही हूं? क्योंकि सेल वॉल नहीं है, यानी क्या है outer most covering? Plasma membrane. अब मैंने पेड़ों की दो डिफरेंट वेराइटीज या स्पीशीज ली, दोनों में हमारा एक एक डिजायरेबल पॉजिटिव कैरेक्टर है और मैंने इन्हें फ्यूज करवा दिया। तो अब जो बनेगा प्रोटोप्लास्ट ही है, उसे हाइब्रिड प्रोटोप्लास्ट कहेंगे, हाइब्रिड। और जब इससे मैं पूरा नया पेड़ बनाऊंगी तो वो कहलाएंगे सोमैटिक हाइब्रिड, और इस प्रोसेस को कहेंगे सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। नॉर्मली हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है, जैसे गाय और बैल का हाइब्रिडाइजेशन कराया है, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। यहां पर हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करा रहे हैं। सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन का क्या मतलब है पेड़ों में, जैसे मैंने आलू का पोलन टमाटर के स्टिग्मा पे डाल देती, वो होता पेड़ों में, पर मैं यहाँ सेक्सुअल प्रोसेस इन्वॉल्व नहीं कर रही। मैंने दोनों का सेल लिया, सेल वॉल डाइजेस्ट कराई, प्रोटोप्लास्ट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी या केमिकल से दोनों को फ्यूज करा दिया। तो जो नेक्स्ट जनरेशन है उसमें दोनों के कैरेक्टर्स आएंगे। कोई गारंटी नहीं है वैसे कि पॉजिटिव वाले आ जाए, वो चांस की बात है, वो चांस की बात है।
तो ये जो नेक्स्ट जनरेशन बनेगा उसे सोमैटिक हाइब्रिड और इस प्रोसेस को सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन कहेंगे। साइंटिस्ट ने आलू और टमाटर के साथ ऐसा करा। आलू यानी पो पोटैटो और टमाटर यानी टोमेटो। जो बच्चा बना उसको नाम दिया पोमैटो, पर वो फेल हो गया क्योंकि उसके अंदर दोनों के पॉजिटिव कैरेक्टर नहीं आए थे। तो चांस की बात है ना, ये तो चांस की बात है। दोनों पॉजिटिव आ सकते हैं, दोनों के नेगेटिव आ सकते हैं, एक का पॉजिटिव एक का नेगेटिव आ सकता है। तो साइंटिस्ट ने कंबाइन किया था पोटैटो एंड टोमेटो को और उससे बना था पोमैटो, पोमैटो। पर अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से बैड लक है कि इस पेड़ के अंदर सारे डिजायर्ड कैरेक्टर नहीं थे, इसीलिए इसे मार्केट में यूज नहीं किया गया, ये फेल हो गया था। अब इसके बाद वो पैराग्राफ आया है कि ऑल्टरनेट पाथ कोई है क्या, क्योंकि केमिकल यूज करना नहीं है खाने की यील्ड बढ़ाने के लिए, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन करना चाहोगे तो ये पंगा है कि अनडिजायरेबल कैरेक्टर भी एक्सप्रेस हो सकता है। यहां पर जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, वो पैराग्राफ जो अभी अभी बताया था, भाई अगर मुझे कोई कैरेक्टर पसंद है तो मैं उसका जीन उठाकर डाल दूंगी ना, तो, तो वो पक्का आ ही जाएगा। हाइब्रिडाइजेशन में गारंटी नहीं है। पोटैटो और टोमेटो बन गया पोमैटो, पर मार्केट में फेल, सारे कैरेक्टर्स नहीं आए थे। डन, मजे आ गए। तो ये पैराग्राफ्स जो हैं ये स्टूडेंट्स हमें आने ही आने चाहिए। आइए मैं इसको यहां कर देती हूं आगे, फटाफट से देखो एक बार जो मैंने सिखाया है सब कुछ समझ में आया या नहीं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। एक बार आपके सीरियल ऑर्डर में लगा देती हूं मैं, ताकि आपको नोट्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आए, और फिर हम मजेदार Applications पढ़ेंगे। क्लियर है तो मुझे जल्दी से यस या थम्स अप भेज दो। ये मैं अब न्यू NCERT में सीक्वेंस वाइज लगा रही हूं। ये लाइंस हमने देखी थी कि फर्टिलाइजर्स और केमिकल्स को अगर यूज करेंगे तो हार्मफुल इफेक्ट्स है एनवायरनमेंट पे, और इससे जरूरी नहीं है डिजायर्ड इफेक्ट आए, इसीलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड पेड़ अब बनाएंगे अपन। डन।
चलो अब, अब ध्यान से समझो, हमें ये समझ में आ गया कि जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट बहुत शानदार चीज है, केवल डिजायर्ड कैरेक्टर को हम उसमें डाल सकते हैं, अनडिजायर्ड के आने का कोई चांस नहीं है। तो अब हम क्या-क्या कारणों से जेनेटिकली मॉडिफाइड पेड़ बनाएँ, आइए NCERT में ही आगे बढ़ते हैं। देखिए, प्लांट्स, बैक्टीरिया, फंजाई, एनिमल, किसी को भी हम होस्ट की तरह यूज करते हैं। जैसे कल हमने इंसुलिन बनाने की बात की थी, ई कोलाई में जीन डाला था, इनको हम कहते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। ये हम कल पढ़ चुके हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्या होता है? कोई भी होस्ट यानी प्लांट, बैक्टीरिया, फंजाई, एनिमल जिसके जीन्स ऑल्टर हुए हैं, मैनिपुलेशन किया है, यानी उनके अंदर कुछ अलग से बाहर से डाला है, उसे जेनेटिकली मॉडिफाइड होस्ट ऑर्गेनिज्म कहते हैं। अब हम मॉडिफिकेशन क्यों क्यों करते हैं? देखो, मैंने आपको भी बताया था ना कि मान लो कि एक पेड़ है, बहुत अच्छी फसल देता है, पर बहुत ठंड में या बहुत गर्मी में या बहुत सूखे में वो बेचारा मर जाता है। तो हम कोई ऐसा पेड़ ढूंढेंगे जो टॉलरेंट है इन एनवायरमेंटल स्ट्रेस के लिए, एबायोटिक स्ट्रेस, लिविंग नहीं, ऑर्गेनिज्म नहीं, एनवायरमेंट के जो स्ट्रेस है, और उसका वो जीन हम इनके अंदर डालकर और इन्हें जेनेटिकली मॉडिफाई बना देंगे। यानी हम क्रॉप्स बना सकते हैं more tolerant to abiotic environmental stress like cold, heat, salt, drought, सूखा पड़ना एक्सेट्रा। और क्या कर सकते हैं हम? ऐसे पेड़ बना सकते हैं, मान लो कोई ऐसा पेड़ है जो सॉइल से कम, लेस मिनरल एब्जॉर्ब करके भी बहुत बढ़िया यील्ड देता है, यानी मिनरल यूसेज की एफिशिएंसी बहुत बढ़िया है। दो ग्राम मान लो कैल्शियम से वो वो ग्रोथ करता है जो दूसरा पेड़ ट्वेंटी ग्राम कैल्शियम से करता है। तो ये पेड़ ट्वेंटी ग्राम सॉइल से ले रहा है, ये पेड़ टू ग्राम सॉइल से ले रहा है, पर यूज एफिशिएंसी ज्यादा है यूज करने की। तो मैं क्या करूँगी, वो जीन जिसके कारण ये ओनली टू ग्राम कैल्शियम से काम चला रहा है वो इसके अंदर डाल दूँगी। वरना क्या होता, सॉइल से कैल्शियम जल्दी खत्म होता, सॉइल मिट्टी बंजर हो जाती। यानी हम ऐसे पेड़ बना सकते हैं जिनमें मिनरल यूसेज की एफिशिएंसी ज्यादा है, ताकि मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो जल्दी एग्जॉस्ट ना हो, prevent early exhaustion of soil fertility. और क्या कर सकती हूँ जो सिखाऊँगी आपको, मैंने एक ऐसा पेड़ बना दिया जो पेस्ट के लिए रेजिस्टेंट है, इंसेक्ट उस पेड़ को खा ही नहीं सकता, रेजिस्टेंट है। तो अब मुझे artificially chemical pesticide, chemical insecticide नहीं छिड़कने पड़ेंगे जो एनवायरनमेंट के लिए बहुत बुरे हैं। यानी मैंने रिड्यूस्ड रिलायंस कर दी है केमिकल पेस्टिसाइड्स पे, मैंने पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप बना ली जो मैं आपको पढ़ाऊँगी, ठीक है। और मैं उस खाने की न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ा सकती हूँ, जैसे golden rice. Golden rice vitamin A rich rice होता है, जो मैं अभी सिखाऊँगी आपको, और इस पे कई बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है, जो मैंने आपको बताया, गाजर या डैफोडिल का जीन लिया जिससे विटामिन ए बनता है, और चावल के सेल में डाल के प्लांट टिश्यू कल्चर कर दिया और पूरा नया पेड़ बन गया जिसके हर सेल में ये विटामिन ए बनाने वाला जीन है। नाउ नंबर फाइव, सपोज करो कि हमने टमाटर पेड़ से तोड़ लिए, टमाटर राइप हो गए थे, पक गए थे, मैंने तोड़ लिए और मैं उसको मार्केट में बेचने गई, पर मुझे मार्केट जाने में, ट्रांसपोर्टेशन करने में मान लो मुझे टू वीक्स का टाइम लग गया और टू वीक्स में वो टमाटर थोड़े गिलबिले से हो गए, यानी हार्वेस्ट, फसल काटने के बाद, यानी पोस्ट हार्वेस्ट लॉस हो गया, क्योंकि वो टमाटर तो कोई खरीदेगा नहीं, हर कोई टाइट और एकदम रेड रेड टमाटर चाहता है। मैं कुछ ऐसा कर सकती हूं कि टमाटर ज्यादा दिन तक बढ़िया फ्लेवर और बढ़िया टाइट रहे, यानी मैं ऐसा जीन डाल दूंगी जिससे पोस्ट हार्वेस्ट लॉस रिड्यूस हो जाए, रिड्यूस हो जाए। तो पांच कारण है, बोलिए मेरे साथ। नंबर वन, ए बायोटिक स्ट्रेस से रेजिस्टेंट बना दे। नंबर टू, पेस्ट इंसेक्ट से रेजिस्टेंट बना दे। नंबर थ्री, मिनरल्स के यूसेज की एफिशिएंसी को इंक्रीज कर दे। Number four, post harvest loss को रिड्यूस कर दे। और नंबर फाइव, खाने की क्वालिटी बढ़ा दे, जैसे चावल राइस को हमने विटामिन ए रिच बना दिया था। ठीक है, डन एवरीबॉडी, बिल्कुल बेसिक से पढ़ रहे हैं। यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स एक तरह से वैसे ही हैं जैसे कि एक टेलर से हम कपड़े बनवाते हैं। जब आप रेडीमेड शर्ट खरीदते हैं तो हो सकता है वो पूरी शर्ट आपकी पसंद की है, लेकिन उसकी स्लीव्स आपको पसंद नहीं आ रही या कॉलर पसंद नहीं आ रही, पर जब आप टेलर के पास जाओगे तो आप सब कुछ अपनी पसंद का लोगे, भैया स्लीव्स ऐसी बनाना, कॉलर ऐसी बनाना, इसकी लेंथ इतनी रखना, नेक ऐसा रखना। तो इसी तरह से हम अपनी मर्जी के जीन्स डालकर उस प्लांट को अपनी मर्जी का बना रहे हैं, यानी जेनेटिक मॉडिफिकेशन से हम टेलर मेड प्लांट्स बना रहे हैं। और इन प्लांट्स को industry, starch, fuel, drugs, medicine सब जगह पे यूज किया जाता है। इसकी ज्यादा डिटेल में हमें नहीं जाना है। यानी हम यहां पर पेस्ट रेजिस्टेंट पेड़ बनाना भी सीखेंगे खेती के अंदर, ताकि पेस्टिसाइड का, केमिकल का यूज कम हो सके। ये सब मैं सिखाने वाली हूं धीरे धीरे आपको। मजे आ गए तो जल्दी से यस या थम्स अप दे दो मुझे।
ठीक है, बद्रीनाथ, नीलोफर, ममता, श्रेया, सिया, जुबेर, विभू, सुमन, एवरीवन, चलो आ जाओ। अब सबसे पहले मैं आपको गोल्डन राइस बनाना सिखाती हूँ। आइए, तो अब मैं आपको सिखाती हूँ गोल्डन राइस बनाना। गोल्डन राइस NCERT में डिटेल में नहीं है, केवल उतना सा ही लिखा हुआ है विटामिन ए रिच, पर मैं थोड़ा सा डिटेल बता रही हूँ क्योंकि इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। गोल्डन राइस जो है क्या करा है देखो, समझो। राइस का मतलब होता है, लिखिए ओराइजा सटाइवा, ये राइस का बोटेनिकल नेम है, साइंटिफिक नेम है राइस, ठीक है। ये होस्ट होगा, यानी ट्रांसजेनिक या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, ये होस्ट है, होस्ट, होस्ट। सपोज करो इसका एक सेल है, ये सेल है, ये न्यूक्लियस होगा, वैक्यूल वैक्यूल सब कुछ होगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने इस सेल के अंदर विटामिन ए बनाने वाला जीन डाला। विटामिन ए कहां से आता है? विटामिन ए गाजर से मिलता है या एक डैफोडिल आता है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पीवाईक्यू आया हुआ क्वेश्चन है। यहां पर होस्ट प्लांट है, कल मैंने सिखाया था अगर प्लांट होस्ट है तो बताओ वेक्टर क्या यूज करते हो। भाई ये तो हमारा डिजायर्ड जीन हो गया या फॉरेन जीन या जीन ऑफ इंटरेस्ट हो गया, कल जो सीखा था। वेक्टर क्या यूज करोगे? वेक्टर अगर प्लांट के अंदर डालना होता है तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियन, इसके टीआई प्लाज्मिड के साथ, टीडीएनए के साथ जुड़ के जाता है, याद है? ऑफ कोर्स उसको पहले हम क्या कर देते हैं, उसे हम पहले डिसार्म मॉडिफाई करते हैं। तो मैंने विटामिन ए बनाने वाला जीन कैरेट या डैफोडिल से लिया, एग्रोबैक्टीरियम के टीआई प्लाज्मिड के साथ उसे जोड़ा, वही सेम कहानी, पूरा डीएनए निकाला होगा, फिर कट किया होगा, कल सिखाया था, फिर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से अपना पीस ढूंढा होगा, फिर लाइगेज एंजाइम के हेल्प से वेक्टर के साथ अटैच किया होगा, फिर अंदर डाला होगा, फिर सिलेक्टेबल मार्कर किया होगा। अब मैंने क्या किया, अब मैंने इस सेल का प्लांट टिश्यू कल्चर कर दिया, पीटीसी, प्लांट टिश्यू कल्चर।
यानी इस एक सेल से मैंने पूरा नया चावल का पेड़ बना दिया और उस पेड़ के हर सेल के अंदर ये जीन आ गया। यानी अब जो पेड़ बना वो विटामिन ए रिच पेड़ बना, विटामिन ए एनरिच्ड राइस। और इस जीन के कारण इनका रंग थोड़ा येलो कलर का सुनहरा सा हो जाता है, इसीलिए इसे बोलते हैं गोल्डन राइस। गोल्डन राइस का पेड़ बन गया, विटामिन ए एनरिच्ड है। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। विटामिन ए रिच राइस मैंने बना लिया। अब ये यहाँ पर ट्रांसजेनिक है चावल का पेड़, ये डिजायर्ड जीन है, ये वेक्टर है, ये रिजल्ट है। अब इसको कहाँ यूज करते हैं? This is used to prevent night blindness. Night blindness क्यों होती है? विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। रतौंधी, बच्चों को रात में नहीं दिखता है। तो जो पुअर कंट्रीज हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, अभी डेवलप्ड नहीं हुई है, गरीबी बहुत ज्यादा है, वहाँ पर जिन एरियाज में चावल खाते हैं वहाँ पर अगर हम गोल्डन राइस को मार्केट में बेचें तो उन बच्चों को विटामिन ए की डेफिशिएंसी नहीं होगी, यानी नाइट ब्लाइंडनेस नहीं होगी। ठीक है, एक्चुअली ना विटामिन ए डायरेक्ट नहीं बनता, पहले बीटा कैरोटीन वाला जीन होता है, फिर विटामिन ए बनता है, तो इसे हम बीटा कैरोटीन जीन भी कह सकते हैं। दोनों नाम आने चाहिए, कैसे भी क्वेश्चन आ सकता है। यानी हमने एक डिजायर्ड जीन को होस्ट के अंदर डाल के, होस्ट को जेनेटिकली मॉडिफाई करके और अपने यूज में ले लिया। एग्रीकल्चर, खेती। ठीक है, जल्दी से लिख लीजिए गोल्डन राइस, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, ममता, हबीबा, आकाश, कृति, बीटा कैरोटीन मैं डिटेल में नहीं जा रही हूँ। एक्चुअली पहले बीटा कैरोटीन बनता है, बीटा कैरोटीन विटामिन ए का इनएक्टिव फॉर्म है, ऐसा समझ लो, फिर उससे विटामिन ए बनता है। ठीक है, चलो किन्होंने बनाया ये सब डिटेल नहीं पूछते हैं, तो मैं ये हटा देती हूं। चलिए अब आइए second, BT cotton. BT cotton या बीटी प्लांट्स। बीटी कॉटन होता है, बीटी सोयाबीन होता है, बीटी टोमेटो होता है, बीटी ब्रिंजल होता है, बहुत सारे होते हैं। फुल कंसंट्रेशन चाहिए, मस्त तरीके से सीखेंगे, समझेंगे। बहुत क्वेश्चंस आते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, समझो, बड़े मजेदार तरीके से सुनना। एक कीड़ा है cotton bollworm, cotton bollworm, worm है, वर्म कीड़ा, फसल खराब करता है, पेस्ट। वैसे ये इंसेक्ट है, इंसेक्ट है, Arthropoda phylum, animal kingdom Arthropoda phylum, Insecta class. ये कॉटन की जो फसल है उसे खराब कर देता है, तो कॉटन की यील्ड कम हो जाती है अगर इसका इंफेक्शन हो जाए। ठीक है, अब तो साइंटिस्ट ने ये देखा कि ये कीड़ा एक बैक्टीरिया है जिसे नहीं खाता, या खाता है तो मर जाता है। बैक्टीरिया, उसका नाम है बैसिलस। बैसिलस मतलब रॉड शेप्ड बैक्टीरिया। बोलो मेरे साथ, थ्यूरिनजिएंसिस, थ्यूरिनजिएंसिस, ये बैक्टीरिया है। देखो एमबीबीएस में बहुत हेल्प होगी, जो लंबा वर्ड होता है उसे ब्रेक करके पढ़ो, थ्यूरिनजिएंसिस। इसे प्यार से बुलाते हैं बीटी। क्या बुलाते हैं? बीटी, बीटी, बीटी। हुआ क्या, ध्यान से समझो। कभी जब ये कॉटन बॉलवर्म ने इस बैक्टीरिया को खाया, ये बहुत खाता था ये बैक्टीरिया, बैक्टीरिया बेचारे मरने लग गए, तो बैक्टीरिया ने दिमाग लगाया और बैक्टीरिया ने सोचा कि अब की बार खाएगा ना तो इसका खून कर दूंगा, मार दूंगा इसको। तो बैक्टीरिया ने अपने अंदर, नेचर ने एक्चुअली उसके अंदर एक जीन दिया। उस जीन यानी डीएनए से एमआरएनए और एमआरएनए से एक ऐसा प्रोटीन बना कि अब अगर कॉटन बॉलवर्म ने इस बैक्टीरिया को खाया तो वो मर जाएगा, कीड़ा मर जाएगा, बॉलवर्म मर जाएगा। ऐसा क्यों होता है, आ जाओ समझो। ये बैक्टीरिया जो है इसके पास में एक जीन है जिसे बीटी जीन बोलते हैं या रोतलू क्राय जीन भी बोलते हैं। जीन क्राय क्यों बोलते हैं अभी बताती हूं। ये जीन एमआरएनए बनाएगा और फिर एक प्रोटीन बनाएगा और वो प्रोटीन इंसेक्ट को मारता है, यानी इंसेक्टिसाइडल है। इसे भी कहते हैं क्राय प्रोटीन या बीटी प्रोटीन।
क्राई क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इसके क्रिस्टल्स बनते हैं, क्रिस्टल छोटे छोटे क्रिस्टल्स के फॉर्म में बनता है, वहीं से ये वर्ड क्राई आया है, क्राई, क्राई। और बीटी आया है क्योंकि बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस के अंदर का जीन है। तो इस बैक्टीरिया के अंदर एक जीन है जो एक प्रोटीन बनाता है जो इंसेक्ट को मार सकता है। अब सवाल उठता है कि ये जीन बैक्टीरिया को क्यों नहीं मारता? एक्चुअली बैक्टीरिया के अंदर ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। मैंने क्या कहा? मैंने कहा ये inactive form in bacteria, bacteria के अंदर ये इनएक्टिव है, इनएक्टिव। जैसे याद है पेप्सिन एंजाइम का इनएक्टिव फॉर्म है पेप्सिनोजन, ट्रिप्सिन का है ट्रिप्सिनोजन, या इंसुलिन सिखाऊँगी वो पहले इनएक्टिव फॉर्म में बनते हैं तो उसे प्रो इंसुलिन कहते हैं। यानी ये इनएक्टिव यानी प्रोटॉक्सिन है, प्रोटॉक्सिन इनएक्टिव रहती है ये बैक्टीरिया के अंदर। वैसे ये जहरीला है, टॉक्सिक है, जहरीला, पर अभी ये इनएक्टिव है, इनएक्टिव, और इसीलिए ये बैक्टीरिया को नहीं मारता। डू नॉट किल बैक्टीरिया, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आया हुआ है। बैक्टीरिया क्यों नहीं मरता? क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। अब सपोज करो कि इस बैक्टीरिया को, सपोज करो कि इस बैक्टीरिया को किसी बॉल वर्म ने खाया, बॉल वर्म, तो उस बॉल वर्म के पेट में, गट में ये चला गया बैक्टीरिया, यानी इसका प्रोटीन भी चला गया। ठीक है, अब स्टोरी क्या बनेगी मैं नेक्स्ट पेज पे बनाती हूं। तो बॉल वर्म के गट में गया, गट, गट, गट मतलब इंटेस्टीन में गया, और वहाँ पे अल्कलाइन पीएच मिला। अभी क्या था, पहले बॉलवर्म के अंदर क्या गया था, प्रोटॉक्सिन गया था, प्रोटॉक्सिन यानी इनएक्टिव प्रोटीन गया था, क्राई प्रोटीन, बीटी प्रोटीन, कुछ भी लिख दो, क्रिस्टल्स थे, इनएक्टिव था। अब बॉलवर्म के अंदर इसकी जो गट है उसका पीएच अल्कलाइन है, अल्कलाइन पीएच है इन गट। बॉलवर्म के अंदर बात कर रहे हैं, इन बॉलवर्म। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। जैसे ही इन्हें ये अल्कलाइन पीएच मिलता है, ये जो क्रिस्टल्स हैं ये सॉल्यूबल बन जाते हैं, यानी एक्टिव बन जाते हैं, ये एक्टिव टॉक्सिक हो जाते हैं, एक्टिव टॉक्सिन। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि प्रोटीन जो है वो सॉल्यूबल बन जाता है, सॉल्यूबिलाइज।
तो बैक्टीरिया के अंदर ये इनएक्टिव था, इसीलिए बैक्टीरिया को किल नहीं कर रहा था, पर इंसेक्ट की गट में जाकर ये अल्कलाइन पीएच के कारण एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। अब ये क्या करता है, अब ये सपोज करो ये बॉल वर्म की इंटेस्टीन है। इंसेक्ट की इंटेस्टीन के थ्री पार्ट्स होते हैं, फोरगट, मिडगट, हाइंडगट। ऐसा समझ लो जैसे हमारी स्मॉल इंटेस्टीन है, बीच में लार्ज इंटेस्टीन हाइंडगट होगी, स्टमक वगैरह फोरगट हो गया, मोटा मोटा ऐसा समझ लो। तो यहां पर इसके मिडगट के सेल्स होंगे, लाइनिंग होगी, एपिथेलियम डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ते हैं, हमारे अंदर भी तो ये तो ल्यूमन है, खाली जगह, यहां पर ये बैक्टीरिया आया था, यहीं पर पीएच मिला अल्कलाइन, और यहीं पर वो टॉक्सिन है, क्राय प्रोटीन है, क्राय प्रोटीन है। अब ये क्राय प्रोटीन क्या करता है, इस मिडगट की जो एपिथेलियम है उसमें छेद करवा देता है, holes. So it creates pores in midgut epithelium. जो एपिथेलियम है मिडगट की ऑफ इंसेक्ट, ऑफ कोर्स उसी की बात चल रही है, मिडगट एपिथेलियम में छेद करा दिए। जब छेद करा दिए तो यहां अंदर पानी घुसने लग जाता है। तो इसके बाद वाटर एंटर्स इनसाइड, ये सेल्स के अंदर पानी घुसता है, और जब पानी घुसेगा तो सेल फूलेगा और बर्स्ट हो जाएगा। So cells swell and burst. Burst टूट गए, यानी लाइसिस ऑफ सेल्स हो गया, सेल्स टूट गए। इससे क्या होगा भाई, यही तो वो सेल्स हैं जो डाइजेस्टिव जूसेस वगैरह निकालते हैं, तो अब डाइजेशन होगा नहीं, यानी धीरे धीरे ये जो बॉल वर्म है ये भूखा मर जाएगा। तो it, the insect, the bollworm, the insect die of starvation, ये भूखा मर जाएगा। ऐसा समझ लो किसी ने हमारी स्मॉल इंटेस्टीन डैमेज कर दी। तो ये कब एक्टिव होता है, ये इंसेक्ट की गट में जाकर होता है, अल्कलाइन पीएच के कारण। वहां पर मिड गट की एपिथेलियम में पोर्स, छेद क्रिएट करता है, पानी अंदर घुसता है, सेल सूजता है, स्वेल करता है और बर्स्ट हो जाता है और कीड़ा धीरे से मर जाता है। धीरे धीरे कर कर ये कीड़ा ने इस इंसेक्ट को, इस बैक्टीरिया को खाना ही छोड़ दिया, खाना ही छोड़ दिया। और ये सब क्यों हुआ है? इस जीन के कारण जो ये प्रोटीन बना है। ये प्रोटीन पूरी जिंदगी में नहीं बनता, ये कब बनता है? ड्यूरिंग स्पोर्यूलेशन। NCERT में क्या लिखा है? ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर फेज। वो कौन सा फेज है? जब स्पोर्स बनते हैं, स्पोर्यूलेशन फेज, तभी ये प्रोटीन बनता है, हमेशा नहीं बनता रहता। तब ये बैक्टीरिया बना के रख लेता है इनएक्टिव फॉर्म में।
अब आप कहोगे कि मैम इसका कॉटन के पेड़ से क्या लेना देना, एग्रीकल्चर खेती से क्या लेना देना, समझो। साइंटिस्ट का दिमाग चला, उन्होंने कहा कि अगर हम कैसे भी करके इस जीन को कॉटन के पेड़ में डाल दें तो कॉटन के अंदर भी ये प्रोटीन बनेगा इनएक्टिव फॉर्म में। कॉटन के पेड़ को कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि उसका पीएच अलग है, वहां ये इनएक्टिव है। और जब इस कॉटन के पेड़ को खाने कोई बॉलवर्म आएगा तो उसके इंटेस्टीन में, गट में ये प्रोटीन जाएगा, एक्टिव होगा और उसे मार देगा, और धीरे धीरे ये बॉलवर्म उस पेड़ को, फसल को खाना बंद कर देगा और कॉटन बच जाएगा। यानी क्योंकि ये जीन बीटी बैक्टीरिया से ले रहे हैं, इसीलिए इसे नाम दिया गया बीटी कॉटन। तो बीटी कॉटन, बाद में इसको टमाटर में भी डाला, BT tomato, BT brinjal, BT soybean, ये सब बनाए, सम्मान दिया उस बैक्टीरिया को जिसका जीन ले रहे हैं। यानी हमने क्या किया, अब हमें इंसेक्टिसाइड केमिकल स्प्रे करने की जरूरत नहीं है, हमने पेड़ को खुद ही बना दिया कीड़े मारने वाला। पेड़ को खाते ही ये इंसेक्ट मर जाता है, यानी ये है इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट या इंसेक्टिसाइडल प्लांट, कीड़े मारने वाला या कीड़ों से बचने वाला, इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट, इंसेक्टिसाइडल या इंसेक्ट रेजिस्टेंट। आप पेस्ट रेजिस्टेंट भी बोल सकते हो क्योंकि इस केस में ये इंसेक्ट पेस्ट की तरह काम कर रहा है। मजे आ गए? जल्दी से यस या थम्स अप दे दो। कॉटन प्लांट वही एक सेल में डालो और उसका प्लांट टिश्यू कल्चर कर दो, एक सेल में डाल के पीटीसी कर दो तो वो सारे सेल्स में आ जाता है, पूरा पेड़ में आ जाता है, ठीक है ना। इंट्रोड्यूस करा एक प्लांट सेल के अंदर, उसके बाद इसका टिश्यू कल्चर लगा दिया तो कॉटन का पूरा नया पेड़ बन गया। इसके अंदर बीटी जीन है, यानी ये बीटी कॉटन बन गया, बीटी कॉटन बन गया। और वही सेम कहानी है कि अब इसे इंसेक्ट खाने आएगा, वही सब घिसी पिटी कहानी पूरी, ठीक है। मजे आ गए? सरस्वती थैंक यू मैम, आपसे पढ़कर मार्क्स इंप्रूवमेंट हो रहा है, बहुत बढ़िया, God bless you, God bless you. चलो अब सुनो, साइंटिस्ट ने ये देखा कि ऐसे ही मक्का, कॉर्न का भी एक कीड़ा होता है जो कॉर्न को खराब करता है, कॉर्न बोरर। तो उन्होंने देखा कि वो भी एक बैक्टीरिया है जिसे नहीं खाता, बीटी बैक्टीरिया ही। क्यों नहीं खाता? क्योंकि उसके पास भी एक जीन बनता है जो पर्टिकुलरली ऐसा प्रोटीन बनाता है जो उस कॉर्न बोरर वाले कीड़े को ही मारता है।
यानी अलग अलग जीन्स हैं जो थोड़े डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन्स बनाएँगे जिनसे पर्टिकुलर इंसेक्ट ही मरता है। यानी कौन सा जीन आप लोगे, चॉइस ऑफ जीन जो है वो दो बातों पे डिपेंड करेगी, डिपेंड्स ऑन, एक आपको किस कीड़े को मारना है, टारगेटेड पेस्ट कौन सा है, किसको मारना चाहते हो आप, कीड़ा, और दूसरा आप किस क्रॉप को बचाना चाहते हो। अगर मक्के को बचाना है, कॉर्न को बचाना है तो कॉर्न बोरर को मारने वाला जीन लेना पड़ेगा बीटी से, और अगर आपको कॉटन को बचाना है तो कॉटन बॉलवर्म को मारने वाला जीन लेना पड़ेगा। जैसे इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, एग्जाम्पल कॉटन बॉलवर्म के लिए जो जीन आता है, कॉटन बॉलवर्म के लिए और कॉर्न बोरर के लिए, वो दोनों अलग अलग हैं। मैं याद कराती हूं एक मजेदार ट्रिक से, दोनों ही क्राई जीन है, क्राई। वन रूम में वन एसी लगाते हैं, वन रूम में वन एसी लगाते हैं, वन एसी यहां पर हो गया तो वन ए बी यहां पर हो गया, और यहां पर एक और जीन है टू ए बी। मैं इसे कैसे याद कराती हूं, देखो बहुत इजी है। देखो वन रूम में वन एसी यानी वन एसी, और अमिताभ बच्चन एंड अभिषेक बच्चन यानी two A B, Amitabh Bachchan and Abhishek Bachchan, और अब ये आ गई हैं ऐश्वर्या बच्चन। देखो इतना याद हो जाता है ना तो आइडिया लग जाता है। कॉटन बॉलवर्म का याद कर लो, वन रूम में वन एसी और अमिताभ बच्चन अभिषेक बच्चन यानी टू ए बी, तो इधर आ जाएगा वन ए बी। इधर एक वन है एक टू है, वन कौन सा है एसी, क्योंकि वन रूम में वन एसी और टू ए बी, तो इधर आ जाएगा वन ए बी। अब सारे तरह के कीड़े नहीं मरते इस बीटी से, एक्चुअली डिपेंड करता है कि पर्टिकुलर किस इंसेक्ट ने उस बैक्टीरिया को बहुत खाया है तो उस बैक्टीरिया ने पर्टिकुलरली उस स्ट्रेन ने वैसा वाला जीन डेवलप कर लिया जिससे वैसा प्रोटीन बनता है जो उस पर्टिकुलर इंसेक्ट को मारता है। यानी ये जो प्रोटीन्स हैं, ये जो क्राई जीन है, ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक है, इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक। तीन ग्रुप्स NCERT में दिए हुए हैं, कॉलियोप्टेरन्स, लेपिडोप्टेरन्स एंड डायोप्टेरन्स। ये तीन आर्थ्रोपोडा फाइलम है, उसके अंदर इंसेक्टा क्लास है, उसके थ्री ऑर्डर्स हैं। तो आइए हम इन तीनों का नाम लिखते हैं। थ्री ऑर्डर्स हैं, ऑर्डर्स। वन सेकेंड मैं बताती हूं आपको।
तीन ऑर्डर्स हैं। ये तो मैंने बता दिया, वन ए बी किसे कंट्रोल करेगा, one A C and two A B किसे कंट्रोल करेगा। ये टॉक्सिन इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक है, किस पेड़ को बचाना है और किस टारगेटेड पेस्ट, ये उसके अकॉर्डिंग है। ये बता दिया मैंने आपको, ठीक है, ये सारा बता दिया, everything I have explained you. चलिए आइए, तो ये जो जीन्स हैं और जीन से ही प्रोटीन बनेगा, यानी टॉक्सिन्स हैं, ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक हैं। और ये कंट्रोल की बात कर रहे हैं, इसे कौन मारेगा, इसे कौन मारेगा, ये वाले जीन्स, ये जीन्स हैं बेटा, ये जीन्स हैं, ये जीन्स हैं, बीटी जीन्स, क्राई जीन्स, ये वाले जीन्स जो हैं ये इसे कंट्रोल करेंगे और ये वाला जीन जो है ये इसे कंट्रोल करेगा। चलो आ जाओ, तीनों ग्रुप्स के अब अपन नाम लिख लेते हैं एक बार। ये सब मैंने पढ़ा दिया, explain, I have explained you everything. अब देखो, lepidopterans, coleopterans and diopterans. Lepidopterans, coleopterans and diopterans, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, आ जाओ मैं लिखवाती हूं आपको। तीन ग्रुप्स हैं, लेपिडोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स एंड डायोप्टेरन्स। ये एक्चुअली ऑर्डर्स हैं, ऑर्डर्स, इंसेक्टा क्लास के अंदर ऑर्डर्स आते हैं। देखो कैसे याद करना है, ट्रिक बताती हूँ। डाई, डाई मतलब दो, इसमें मक्खी मच्छर आते हैं। डाई मतलब दो, तो इसमें मक्खी मच्छर, मक्खी मच्छर, flies and mosquitoes, flies and mosquitoes, दो ग्रुप्स आते हैं। जितने भी फ्लाइज और मॉस्किटोज हैं डायोप्टेरन्स ग्रुप में आते हैं। इसके लिए पर्टिकुलर क्राई जीन्स होंगे। कोलियो, कोलियो को अकेलो, कोलियो अकेलो, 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 कोलियो, कोलियो अकेलो, कोलियो अकेलो से याद कर लेना, अकेलो यानी ये अकेला है, अकेला, इसमें बीटल्स आते हैं, इस ऑर्डर में बीटल्स आते हैं। और बचे हुए यानी tobacco budworm and army worm, मैं एक बार पूरा एग्जैक्ट नाम बता देती हूँ, टोबैको बडवर्म और आर्मी वर्म, सही बोल रही थी मैं, चलो आर्मी वर्म वो इसमें आते हैं, आर्मी वर्म, ये याद होना चाहिए। तो ये थ्री ऑर्डर्स हैं जिनके अगेंस्ट बीटी यानी बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस बैक्टीरिया ने डिफरेंट डिफरेंट जीन्स बनाए हैं जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन्स बनाते हैं, जो पर्टिकुलर पर्टिकुलर इंसेक्ट के अंदर जाकर उसे मारते हैं। आपको जिस पेड़ को बचाना है, जिससे बचाना है, वो वाला जीन आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा। ठीक है, समझ में आ गया अच्छे से? तो जल्दी से यस या थम्स अप दे दो मुझे।
अभी तक क्या-क्या बनाया गया है, कौन-कौन से पेड़ बनाए गए हैं वो भी आपको बता देती हूँ। ये देखो, ये कॉटन की नॉर्मल बॉल है और ये जब कॉटन बॉल वर्म से इंफेक्शन हो जाता है, ये देखिए ये बी डायग्राम फुल्ली मैच्योर है, नॉर्मल, ये नॉर्मल वाला है, और ये डिस्ट्रॉयड बाय बॉल वर्म, इस तरह से पूरी फसल को खराब कर देता है ये कीड़ा, पर हमने इसे बचा लिया, हमने इसे बचा लिया। चलो अब क्या-क्या बना लिया गया है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। सबसे पहले कॉटन बनाई थी 2002 में, बाकी बीटी मक्के में बनाया गया है, राइस, टोमेटो, पोटैटो, सोयाबीन। एक बार लिख लो, फटाफट से लिख लो। बीटी का फुल फॉर्म अभी तो बताया, बैसिलस थ्यूरिनजेंसिस बैक्टीरिया के नाम पर दिया हुआ है। ये देखो लिखा है बैसिलस थ्यूरिनजेंसिस बीटी। और ये देखो आप ऐसी बात पूछ रहे हो पूरी कहानी सुनाने के बाद, ये देखो लिखा है बीटी, बीटी बोलते हैं इसको। सो ये हमने बना लिया इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट। चलो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे डिजायर्ड जीन कौन सा है, बीटी या क्राई जीन? वो कहाँ से ले रहे हो, डोनर कौन है, बैसिलस थ्यूरिनजेंसिस। वेक्टर क्या यूज करोगे, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियन। और जेनेटिकली मॉडिफाइड पेड़ कौन सा बनेगा, कॉटन का प्लांट। डन। चलिए आइए इस चीज को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए बीटी जीन या क्राई जीन जो है ये है डिजायर्ड जीन, डिजायर्ड जीन, यही जीन हमें एक्सप्रेस करवाना है। कॉटन जो है, कॉटन ये है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म यानी होस्ट, और यूज करेंगे वही T I plasmid of Agrobacterium tumefaciens, ये हो जाएगा हमारा वेक्टर। कल यही तो पढ़ा था, वेक्टर चाहिए, डिजायर्ड जीन चाहिए और होस्ट चाहिए। ठीक है जुबेर, जुबेर बहुत अच्छा स्टूडेंट है बाय द वे, आप लोग उसको कुछ नहीं बोल सकते हो, मैं उसकी डांट लगा सकती हूँ, आप डांट नहीं लगा सकते हो, ठीक है। <laughs> गुरुमा सबकी डांट लगा सकती है, आपस में नहीं लगा सकते आप डांट। चलो आ जाओ जी, कहानी को आगे बढ़ाते हैं बड़े मजेदार तरीके से। यानी हमने दो एप्लीकेशन सीख ली, ध्यान से सुनना, फुल कंसंट्रेशन, एक गोल्डन राइस और एक बीटी कॉटन। गोल्डन राइस में हमने विटामिन ए रिच राइस बनाया था और बीटी कॉटन में हमने इंसेक्ट रेजिस्टेंट या इंसेक्ट को मारने वाला इंसेक्टिसाइडल प्लांट बनाया था। दोनों ही केस में हमने एक पॉजिटिव जो हम चाहते हैं डिजायर्ड जीन को इंट्रोड्यूस किया था। अब मैं बनाने वाली हूं पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको, एक तंबाकू का पेड़ पेस्ट रेजिस्टेंट, पर वहां कहानी में ट्विस्ट के साथ। आइए उस ट्विस्ट को समझते हैं। तो एग्रीकल्चर में नेक्स्ट लिखिएगा थर्ड, पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको, ये बनाना सीखेंगे। सुनिए ध्यान से, तंबाकू का जो पेड़ है उसे एक एनिमल, एनिमल किंगडम में निमेटोड यानी राउंड वर्म, राउंड वर्म, कीड़ा नहीं, आर्थ्रोपोडा नहीं, राउंड वर्म बीमारी करता है। उस राउंड वर्म का नाम बोलिए मेरे साथ, मेलोडी खाओ खुद जान जाओ। मेलोडी, मेलोडी, मेलोडी मतलब लिखिए मिलोइडी गाइनी, मिलोइडी गाइनी इनकॉग्निशिया, बड़ा खतरनाक नाम है। देखो मैं कैसे याद करती हूँ, ये मेलोडी खाता है तो मिलोइडी, और ये गायनेक है, जैसे मैं गायनेक हूँ, लेडीज की डॉक्टर, एम एस गायनेक, सो मिलोइडी गाइनी इनकॉग्निशिया, ये एक निमेटोड है, यानी निमेट हेलमिन्थिस, यानी बेसिकली राउंड वर्म है, राउंड वर्म, ठीक, राउंड वर्म। ये क्या करता है, ये इन्फेक्ट करता है तंबाकू की रूट्स को, रूट्स ऑफ टोबैको प्लांट। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आया हुआ है ये रूट्स पे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है टोबैको। और ये क्या करता है, इसकी जो तंबाकू के रूट्स हैं, सपोज ये रूट्स हैं, इसमें ऐसे गठान गठान बना देता है, इसे बोलते हैं रूट नॉट डिजीज। रूट में गठान गठान, रूट नॉट डिजीज। कुल मिलाकर ये तंबाकू का पेड़ खराब हो जाता है और मर जाता है, यानी जितना तंबाकू मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा, यानी डिक्रीज हो जाएगी यील्ड, यील्ड डिक्रीज हो गई।
एक मिनट दीजिए प्लीज स्टूडेंट्स मुझे। हम्म, ठीक है। अब साइंटिस्ट को क्या समझ में आया, उन्हें ये समझ में आया कि ये मेलॉइडी इनकॉग्निशिया कैसे ये बीमारी करता है, ये इसके अंदर जाके ग्रोथ करता होगा, मल्टीप्लाई करता होगा, फलता फूलता होगा, यानी कोई ना कोई, कोई ना कोई ऐसा जीन होगा जो ऐसा प्रोटीन बनाता होगा जिससे ग्रोथ होती होगी इस निमेटोड की, इस निमेटोड की। जरूर ये जीन किसके अंदर है, इस पेस्ट के अंदर। ये पेस्ट है, कीड़ा है, ये पेस्ट जो फसल खराब कर रहा है, पेस्ट। तो इस पेस्ट के अंदर जरूर कोई जीन होगा जिससे एमआरएनए और ऐसा प्रोटीन बनता होगा जिससे इसकी ग्रोथ होती होगी। इसीलिए जब ये पेड़ के अंदर जाता है, ग्रो करता है, तो उसको खराब करता है, बीमारी करता है। अब साइंटिस्ट ने उल्टी बुद्धि लगाई, उन्होंने कहा कि इसे अगर पेस्ट रेजिस्टेंट बनाना है तो इस जीन को अपन एक्सप्रेस मत होने दो, इस प्रोटीन को मत बनने दो, तो ये मर जाएगा, ये ग्रो ही नहीं कर पाएगा और पेड़ को नुकसान नहीं हो। मैंने क्या कहा आपसे? मैंने कहा कि यहाँ पर मैं, ये मेरा अनडिजायर्ड है, मैं नहीं चाहती ये जीन एक्सप्रेस करे, तो मैं इसके एक्सप्रेशन को रोक दूँगी। यहाँ एक स्पेशल टेक्निक यूज होगी जिसे बोलते हैं आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनएआई, आरएनएआई। तो आइए नेक्स्ट हेडिंग लिखते हैं, what is RNA interference technique. RNA interference, please लिखिए इंटरफेरेंस। इसके और भी नाम है जो अभी मैं थोड़ी सी देर में आपको बताती हूं। देखिए, आप सबको एक बेसिक आइडिया है, बेसिक आइडिया कि जब भी कोई जीन होता है यानी डीएनए, डीएनए हमेशा डबल स्ट्रैंडेड होता है, 5 2 3 3 2 5। इसमें दो स्ट्रैंड्स होते हैं, आपको मॉलिक्यूलर बेसिस में पढ़ाएँगे, इसे सेंस स्ट्रैंड बोलते हैं, और एक नॉनसेंस नहीं, इतनी बेइज्जती नहीं करते, एंटी सेंस स्ट्रैंड होता है। दो स्ट्रैंड्स होते हैं, डीएनए डबल स्ट्रैंडेड होता है। डीएनए से पहले आरएनए बनता है, एमआरएनए। इस प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं।
जब डीएनए से आरएनए बनता है तो केवल जो सेंस स्ट्रैंड है उसकी कॉपी बनती है, यानी आरएनए हमेशा सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। बस फर्क क्या पड़ता है कि अगर यहाँ पर ए है, सपोज 1 2 3 4 5 6 बना रही हूं ना मैं, ए जी सी टी सी जी है, तो बिल्कुल कार्बन कॉपी बनती है, बस जहां पे टी है वहां यू आ जाता है। सेंस, सेंस वाले स्ट्रैंड से बनता है। ये आपको मॉलिक्यूलर बेसिस में डिटेल पढ़ाएंगे। और फिर इस एमआरएनए से प्रोटीन बनता है। प्रोटीन बनने को ट्रांसलेशन कहते हैं, राइबोसोम वगैरह का रोल आता है। ठीक, ये नॉर्मली होता है, नॉर्मली, नॉर्मली। लेकिन अगर कभी भूले भटके, ये तो सिंगल स्ट्रैंडेड है, अगर मान लो, अगर मान लो कभी कैसे भी कुछ भी करके ये जो जीन या डीएनए है इससे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाए, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, ये कब पॉसिबल है? इसके जो दोनों स्ट्रैंड्स हैं उससे वो दोनों से आरएनए बन जाए, कॉम्प्लीमेंट्री होगा तो हाइड्रोजन बॉन्ड बन जाएंगे, यानी डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाएगा। यानी सेंस से तो बनता ही है, एंटी सेंस से भी बन जाए, इसीलिए इसका एक और नाम है anti sense technology, anti sense technology. तो ये जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए है ना डियर स्टूडेंट्स, ये कभी भी आगे ट्रांसलेट नहीं कर सकता, ये ट्रांसलेट नहीं कर सकता, ये फिक्स है। ट्रांसलेशन यानी प्रोटीन हमेशा सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए ही बना सकता है, यानी इस केस में प्रोटीन नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। यानी मैंने यहां पर क्या किया, मैंने यहां पर ये जो एमआरएनए है, डबल स्ट्रैंडेड एमआरएनए, इसे चुप करा दिया, बोला तुम अपना आगे काम मत करो। ट्रांसक्रिप्शन तो हुआ, आरएनए तो बन रहा है, पर क्योंकि ये डबल स्ट्रैंडेड है ये आगे ट्रांसलेट नहीं करेगा। यानी मैंने एमआरएनए को चुप करा दिया, इसीलिए इसे एमआरएनए साइलेंसिंग टेक्निक भी बोलते हैं। एक एक नाम समझ में आया? आरएनए के फंक्शन को मैंने इंटरफियर कर दिया, आरएनए इंटरफियरेंस या आरएनए आई, आरएनए इंटरफियरेंस या आरएनए आई। क्यों? क्योंकि डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाए, एंटी सेंस से भी आरएनए बनाए, यानी एंटी सेंस आरएनए टेक्नोलॉजी। और या कहें एमआरएनए को चुप करा दिया, एमआरएनए को साइलेंस करा दिया, वो टेक्नोलॉजी। चारों नाम समझ में आ गए इसके अच्छे से?
अब ये टेक्नोलॉजी साइंटिस्ट ने नहीं बनाई है, ये प्रकृति ने ऑल यूकैरियोट्स को दी है। तो this is a natural cellular defence mechanism in all eukaryotes, all eukaryotes, all, all मतलब ऑल, इसमें फंजाई भी आ जाएगा, इसमें प्रोटिस्टा किंगडम भी आ जाएगा सिंगल सेल वाला, इसमें प्लांट्स भी आ जाएँगे और इसमें एनिमल्स भी आ जाएँगे, ऑल। सिर्फ बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, मोनेरा किंगडम छोड़ दो, बाकी चारों किंगडम। ये प्रकृति ने दिया है ऐसा। मतलब नेचर ने क्या किया है, हमारे सेल्स के अंदर एक टेक्नोलॉजी डेवलप कर दी है कि अगर मान लो कोई कीड़ा फीड़ा जो भी इंफेक्शन आया, पैथोजन आया, तो हमारे सेल्स डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना देते हैं उसका, ताकि प्रोटीन ना बन पाए और उसकी ग्रोथ ना हो पाए, जो भी प्रोटीन उसकी ग्रोथ के लिए जिम्मेदार है। साइंटिस्ट के दिमाग में खुराफात आई, बोला अगर हम कैसे भी कर कर तंबाकू, टोबैको के पेड़ के सेल के अंदर उस प्रोटीन का जो इस निमेटोड की ग्रोथ कराता है उसका डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना दे, तो प्रोटीन नहीं बनेगा, उसकी ग्रोथ नहीं होगी, वो रिप्रोड्यूस नहीं करेगा, मल्टीप्लाई नहीं करेगा और पेड़ बच जाएगा। यानी आरएनए इंटरफेरेंस या एमआरएनए को चुप करा के, यानी ट्रांसलेशन को रोककर, प्रोटीन ना बनवाकर हम तंबाकू के पेड़ को बचा सकते हैं, पेस्ट रेजिस्टेंट कर सकते हैं। सो पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको बनेगा आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक से। चलिए आइए देखिए हम क्या करेंगे, मजे आ जाएँगे आपको। हमने क्या किया, हमने सबसे पहले जो जीन है जो ग्रोथ करवाएगा, प्रोटीन बनवाएगा, जीन, ये कौन सा जीन है? ग्रोथ ऑफ निमेटोड वाला, उसे लैब में आर्टिफिशियली बना लिया, आर्टिफिशियली लैब में बना लिया साइंटिस्ट ने, ठीक है, और उस जीन को तंबाकू के अंदर डाल दिया, टोबैको प्लांट के अंदर डाल दिया। यानी ये वो डिजायर्ड जीन है जिसे मैं रोकूँगी। अच्छा, इसे इस तरह से डाला कि जब ये पेड़ के अंदर जीन जाएगा तो ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाएगा, डबल स्ट्रैंडेड, इस तरह से डाला। अब उसके लिए बहुत रिसर्च करनी पड़ती है। तीन तरीके हैं। नंबर वन, पहला तरीका एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियन, वो तो हम यूज करते ही हैं जब भी प्लांट होस्ट होता है। सो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियन वेक्टर या तो यूज कर लो, ठीक है, ये हुआ है तंबाकू का पेड़ हुआ है जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, ये होस्ट है। या ऐसा आरएनए, ऐसा वायरस लो जो आरएनए के वाया मल्टीप्लाई रेप्लिकेट करता है, रेट्रोवायरस समझ लो। हम अभी बहुत ज्यादा डिटेल में इसकी नहीं जाएँगे, बस ये लाइन हमें एज इट इज आनी चाहिए। एक सेकंड दीजिए मुझे, मैं एग्जैक्ट वर्ड आपको बताती हूँ। Exact word, exact word, virus having RNA genome, virus having RNA genome, viruses having RNA genome. बिल्कुल भी डिटेल में नहीं जाएँगे, यानी आरएनए वाले वायरसेस यानी रेट्रोवायरसेस, उसके थ्रू भी आप इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हो या इन्फेक्ट कर सकते हो, इन्फेक्शन बाय। तीसरा तरीका, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी आया है, ट्रांसपोजोन्स। ट्रांसपोजोन्स भी एक वेक्टर्स होते हैं, मोबाइल वेक्टर्स होते हैं, ये भी आरएनए के थ्रू मल्टीप्लाई करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं। हम बिल्कुल भी डिटेल में नहीं जाएँगे, मैं फिर से कह रही हूँ। So transposons, mobile genetic elements, mobile genetic elements, mobile genetic elements, बिल्कुल डिटेल में नहीं जाना, which replicate via RNA intermediate. इन मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स को बोलते हैं transposons. They are called transposons. मैं आपको बताऊँगी 2022 में ही ये क्वेश्चन आया है पीवाईक्यू कि ट्रांसपोजोन्स को कहाँ यूज करते हैं, और आंसर था जीन साइलेंसिंग में, एक्चुअली एमआरएनए साइलेंसिंग में यूज करते हैं, ये क्वेश्चन आया था। कुल मिलाकर मुझे इस तरीके से इस जीन को डालना है पेड़ के अंदर, अभी इंफेक्शन नहीं हुआ है उस पेड़ में, मुझे इस तरीके से डालना है कि उस पेड़ के सेल्स में इसका डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनके रेडी हो जाए। ठीक है, अब इस पेड़ को एक्चुअली, एक्चुअली अब खाया, इसे इंफेक्ट किया, अब इसे इंफेक्ट किया, मान लीजिए इंफेक्ट किया मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निशिया ने, पेस्ट लिख देती हूँ, पेस्ट ने।
अब इसे खाया, इंफेक्शन किया अंदर। जब इंफेक्शन किया तो इस पेस्ट का जीन है, उस जीन से भी इसने एमआरएनए बनाया। अब बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से, ये जीन और ये जीन तो सेम है, ये जीन और ये जीन तो सेम है। मैंने ऑलरेडी आर्टिफिशियली इसे डाल के रखकर ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए रेडी कर रखा है, ठीक है। यानी ये जो एमआरएनए बनेगा इसमें एक ही स्ट्रैंड होगा, सिंगल स्ट्रैंड, जो सेंस वाला होगा, और ये जो बनेगा इसमें डबल स्ट्रैंड होगा, सेंस वाला भी होगा और एंटी सेंस वाला भी होगा। यानी पेड़ के सेल के अंदर एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन रहा है और एक एमआरएनए नॉर्मल सिंगल स्ट्रैंडेड बन रहा है। सिंगल स्ट्रैंडेड वाला जो इंफेक्शन हुआ है उसके बाद बन रहा है और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए हमने खुद से आर्टिफिशियली बनवा के रेडी रखा हुआ है। अब सुनो, जीन तो सेम है, जीन सेम है, यानी सेंस स्ट्रैंड भी सेम बनेगा, सेम बनेगा, लेकिन ये एंटी सेंस इसके भी तो कॉम्प्लीमेंट्री है, इसके भी कॉम्प्लीमेंट्री है, तो ये भी इसके साथ आके जुड़ता है। आप तो इतना समझ लो, आप तो बस इतना समझ लो कि ये भी इसके साथ आके जुड़ जाता है, यानी ये भी यहाँ पे अटैच हो जाता है, यानी ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाता है। क्यों? कॉम्प्लीमेंटैरिटी के कारण, due to complementarity, complementarity actually ये दोनों अलग-अलग हो जाते हैं और इसके एंटी सेंस के साथ इसका सेंस जुड़ जाता है। क्या होता है, ये जो एंटी सेंस है इसके साथ इसका सेंस जुड़ जाता है, ये सेंस इसके एंटी सेंस के साथ जुड़ जाता है, यानी ये जो एमआरएनए है ये सिंगल स्ट्रैंडेड नहीं रहता, ये डबल स्ट्रैंडेड में चेंज हो जाता है। और अब अगर ये डबल स्ट्रैंडेड में चेंज हो गया तो ट्रांसलेशन अब आगे होगा नहीं, प्रोटीन बनेगा नहीं, और जब प्रोटीन नहीं बनेगा तो no growth of Meloidogyne incognita, nematode की ग्रोथ होगी नहीं और वो मर जाएगा, यानी फसल खराब नहीं होगी। यहां हमने क्या किया है, हमने एमआरएनए को चुप कराया है, साइलेंस कराया है, हमने ट्रांसलेशन को इनहिबिट किया है। और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए क्यों बना है? क्योंकि जीन्स जो है वो सेम है, तो सेम तरह का आरएनए बनेगा, इसका एंटी सेंस इसके सेंस के साथ जुड़ जाता है। हाइड्रोजन बॉन्ड से पहले ये दोनों अलग हो जाते हैं। मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगी बिकॉज इससे ज्यादा लेवल बीएससी एमएससी में आता है। यानी अब अगर मैं आपको NCERT रीड कराऊं, देखिए यहां पे देखो line by line, pest resistant plants की बात कर रहे हैं। बहुत सारे निमेटोड्स हैं जो कई सारे पेड़ों को, एनिमल्स को, ह्यूमन बींग्स को बीमारियाँ करते हैं। इवन बुकरेरिया बैनक्रॉफ्टाई जो फिलारियासिस करता है वो भी राउंड वर्म है। चलो, एक निमेटोड है मिलॉइडी गाइनी इनकॉग्निशिया, ये टोबैको पेड़ की रूट्स को इन्फेक्ट करती है और उसकी फसल खराब करके रिड्यूस यील्ड कर देती है। एक नई टेक्नोलॉजी है आरएनए इंटरफेरेंस टेक्नोलॉजी, ये ऑल यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स में है, उनके सेल के डिफेंस का एक तरीका है। इस मेथड में हम पर्टिकुलर एमआरएनए को चुप करा देंगे, साइलेंस करा देंगे, क्योंकि हम उसका कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना रहे हैं जो उससे जुड़ेगा और रोकेगा ट्रांसलेशन, यानी एमआरएनए की साइलेंसिंग हो जाएगी। ठीक है, नाउ यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए यानी वो जीन हम कैसे घुसा सकते हैं, या तो आप वायरस विथ आरएनए जीनोम या ट्रांसपोजोन या एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियन वेक्टर। पर इंट्रोडक्शन इस तरह से होना चाहिए कि both sense and anti sense strand host cell के अंदर बने। अब जो इंफेक्शन होगा और एमआरएनए बनेगा तो ये दोनों आरएनए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, इसीलिए डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाएँगे जो आरएनए इंटरफियरेंस करेगा, यानी एमआरएनए ऑफ द निमेटोड को साइलेंस करेगा, प्रोटीन नहीं बनेगा, उसकी ग्रोथ नहीं होगी और टोबैको को बीमारी नहीं होगी। Parasite could not survive in this host. Transgenic कौन है, जेनेटिकली मॉडिफाइड कौन है? टोबैको का पेड़ है, यानी इस पेड़ ने अपने आप को बचा लिया, तो हमें पेस्टिसाइड स्प्रे करने की जरूरत नहीं है। This is more than enough for NEET, more than enough, right. चलो, ये चार्ट की भी कोई जरूरत नहीं है, मैं इसे हटा देती हूँ, आप अननेसेसरी कंफ्यूज होंगे। देखिए क्या हुआ है, देखो निमेटोड है, ये रूट्स को इन्फेक्ट करता है, इसके जीन को मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया तंबाकू के अंदर और उससे सेंस एंड एंटी सेंस दोनों स्ट्रैंड्स बना लिए। अब जब एक्चुअली इंफेक्शन हुआ एक्चुअली, तो इसने अपना एमआरएनए बनाया, इधर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए था, पर ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री थे तो ये आपस में जुड़ गए और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए के कारण ये एमआरएनए साइलेंस हो गया, प्रोटीन नहीं बना और आगे कोई ग्रोथ नहीं हुई, इट कुड नॉट सर्वाइव और पेड़ बच गया। देखिए यहाँ पर ये डायग्राम क्या बताता है, ये डायग्राम का जो सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट जो है ये देखिएगा, यहाँ पे तो पहले इंफेक्शन, गांठें बन रही हैं, रूट्स खराब हो रही हैं, roots of a typical control plant. लेकिन अब हमने इसमें आरएनए इंटरफेरेंस टेक्नोलॉजी लगा दी, तो अब सेकंड वाले में ट्रांसजेनिक पेड़ की रूट्स दिखाई हैं। पाँच दिन हो गए हैं, हमने जानबूझ के डेलिबरेटली इंफेक्शन कराया है निमेटोड का, फिर भी वो प्रोटेक्टेड है इस नई टेक्नोलॉजी आरएनए इंटरफेरेंस से। मजे आ गए तो जल्दी से यस या थम्स अप भेज दो मुझे। तो हमने गोल्डन राइस और बीटी कॉटन में जीन इंट्रोड्यूस करके प्रोटीन बनवाया था, और यहाँ पर हमने एक ऐसा जीन इंट्रोड्यूस किया जिसका प्रोटीन हमें नहीं बनाना। आनंद आ गया, अच्छे से समझ में आ गई तीनों, golden rice, BT cotton and pest resistant tobacco, तीनों ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए, सो ये हो गया हमारा biotechnology in the field of agriculture. अब नेक्स्ट हेडिंग डालिए, biotechnology in the field of medicine. चलो नेक्स्ट हेडिंग डालो, बायोटेक्नोलॉजी इन मेडिसिन। मेडिसिन। चलिए अब यहाँ पे पहला पॉइंट मैंने आपको बताया था, मेडिसिन जैसे इंसुलिन हार्मोन बनाना है तो पहले पैनक्रियाज गाय के या सुअर के लेते थे, वो नॉन ह्यूमन सोर्स है, और उस केस में हो सकता है हमारा इम्यून सिस्टम उसे रिजेक्ट करे, यानी इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस वगैरह हो जाती है। लेकिन अब बायोटेक्नोलॉजी से, जेनेटिक इंजीनियरिंग से पूरी दुनिया में थर्टी, तीस दवाइयाँ बनाई गई हैं। सो थर्टी, प्लीज इसे मार्क करिए NCERT में, रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक्स मतलब मेडिसिन्स बनाई गई हैं इंसान के यूज के लिए, growth hormone, erythropoietin hormone, insulin hormone, ये सब बनाया है। इंडिया में इनमें से ट्वेल्व है मार्केट में अवेलेबल। तो ये दोनों डेटा आने चाहिए, पूरे वर्ल्ड में थर्टी, इंडिया में ट्वेल्व। ठीक है, चलिए तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, जो फर्स्ट दवाई थी या फर्स्ट हार्मोन था जो बनाया गया था। प्लीज हेडिंग लिखिएगा, genetically engineered insulin, engineered insulin. आप सबको पता है कि इंसुलिन एक हार्मोन होता है, इट्स अ हार्मोन।
ये कौन बनाता है हमारे बॉडी में? पैनक्रियाज के बीटा सेल। सबको आइडिया है? By beta cells of pancreas. Chemical coordination में मैंने भी पढ़ाया था, पैनक्रियाज के बीटा सेल से हार्मोन बनता है। It's a peptide hormone, यानी अमीनो एसिड्स के जुड़ने से बनता है। ये मैंने भी आपको पढ़ाया था। अब ये किन्हें देते हैं? गिवन टू जिन्हें डायबिटीज मेलाइटस, शक्कर की बीमारी होती है, डायबिटीज मेलाइटस पेशेंट्स। एक डायबिटीज इंसिपिडस भी पढ़ाई थी, बताओ वो किसकी कमी से होती है, जल्दी बताओ। Diabetes mellitus actually insulin, blood में ग्लूकोज कम करता है। इंसुलिन जो होता है ये रिड्यूस ब्लड ग्लूकोज, और क्योंकि इंसुलिन ठीक से नहीं बन रहा है इसीलिए ब्लड में ग्लूकोज बढ़ जाता है, इसीलिए डायबिटीज वालों को इंसुलिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। अब इसके ओनली इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, only injections, no oral treatment. Oral मतलब दवाई, गोली, पिल्स, टैबलेट्स, वो सब नहीं आती। क्यों नहीं आती? ये क्वेश्चन आता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। Yes, ADH, anti diuretic hormone, बिल्कुल सही है, उससे डायबिटीज इंसिपिडस होता है उसकी कमी से। सो, um, इंजेक्शन ही क्यों? एक्चुअली ये एक प्रोटीन है ना, पेप्टाइड, अगर अपन ने मुंह से खाया तो माउथ कैविटी में जाएगा, ईसोफेगस में जाएगा, स्टमक में जाएगा, और स्टमक में मैंने पढ़ाया है आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में पेप्सिन है, प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स हैं। स्मॉल इंटेस्टीन में गया बच के तो ट्रिप्सिन है, काइमोट्रिप्सिन है, और ये सब प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले, तो इंसुलिन को पहले ही डाइजेस्ट कर देंगे, तोड़ ही देंगे, तो ब्लड में एब्जॉर्ब होके सेल्स तक पहुंचने का तो सवाल ही नहीं उठता है। So why? Because it is degraded, टूट जाता है, degraded in alimentary canal, alimentary canal degraded. ठीक है। अब साइंटिस्ट ने जेनेटिकली इंजीनियर करने की कोशिश की इंसुलिन को, तो बहुत आसान है भाई, क्या किया होगा, बहुत इजी, आपको पता ही है। इंसुलिन बनाने वाला जीन ले लो, ठीक है, उसे ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर डाल दो, ये ट्रांसजेनिक हो जाएगा, होस्ट है, है ना, होस्ट है, इसके अंदर इंसुलिन बन जाएगा। प्लाज्मिड को यूज कर लो वेक्टर की तरह, कल सीखा था ना, प्लाज्मिड यूज करते हैं, ये डिजायर्ड जीन हो जाएगा। जब साइंटिस्ट ने ये कोशिश की तो इंसुलिन नहीं बना। जब साइंटिस्ट ने इंसुलिन का जीन ई कोलाई में डाला तो इंसुलिन नहीं बना। उनका दिमाग खटक गया, बोला ये क्या हो गया, ये क्यों नहीं बन रहा? आ जाओ समझो क्यों नहीं बन रहा। एक्चुअली इंसुलिन में क्या होता है, एक ए चेन होती है, ए चेन, इसके अंदर 21 अमीनो एसिड्स हैं। एक बी चेन होती है, इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चंस आए लास्ट टू इयर्स से, इसमें 30 अमीनो एसिड्स की चेन होती है, पेप्टाइड चेन्स हैं ये, ठीक है, पेप्टाइड चेन्स हैं, पेप्टाइड, ये भी पेप्टाइड है, अमीनो एसिड्स हैं, बीच बीच में पेप्टाइड बॉन्ड्स हैं, और ये दोनों आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड से ज्वाइन रहती हैं। इसके अंदर भी एक डाइसल्फाइड बॉन्ड होता है। लेकिन जब इंसान के अंदर जीन से इंसुलिन बनता है ना, एमआरएनए और ये इनसाइड ह्यूमन, वही बीटा सेल्स के अंदर, तो ऐसा नहीं बनता। फिर क्या बनता है, एक और चेन होती है जो ए और बी को ज्वाइन कर रही है, इसे बोलते हैं सी चेन। ये भी पेप्टाइड है, पेप्टाइड चेन। इसके अंदर 31 अमीनो एसिड्स होते हैं, हालाँकि NCERT में 31 वाला नंबर नहीं दिया। 21 रुपए का शगुन, 21 और 30 अमीनो एसिड्स आने चाहिए। ऐसा इंसुलिन बनता है जीन से, एमआरएनए के बाद ह्यूमन बॉडी के अंदर, और ये इनएक्टिव है, यानी ये प्रो इंसुलिन है, या हम कहें इमेच्योर इंसुलिन है, इमेच्योर इंसुलिन है, प्रो हार्मोन है, ये प्रो हार्मोन है, इनएक्टिव है। सी चेन क्या कर रही है, it links A and B chain, A and B chains को आपस में जोड़ती है। बाकी ए और बी चेन्स के बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड है। लेट मी राइट, अगर आपको नहीं आता, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि इंसुलिन की दोनों चेन्स किस बॉन्ड से जुड़ी हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड से। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फिर हमारे पैनक्रिया के बीटा सेल्स के अंदर ही उसी में, उसी में एक चेंज आता है। क्या चेंज आता है? ये जो सी चेन है इसे रिमूव कर दिया जाता है, तो सी चेन अलग हो गई, फ्री सी चेन, फ्री।
यानी सी चेन रिमूव्ड, रिमूव्ड, ये हटा दी जाती है, यानी ये तो अलग ही हो गई, अलग हो गई। अब क्या बचा? ए चेन और B chain, A chain B chain और बाउंडेड बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड, ये बचता है बस। ये होता है मैच्योर इंसुलिन, और ये फिर काम करके ब्लड में ग्लूकोज को कम करता है। ये सब हमारे बॉडी के अंदर ऐसे ही होता है, बीटा सेल्स पैनक्रियास के अंदर। इसे कहते हैं इमेच्योर इंसुलिन से मैच्योर इंसुलिन बनाना, यानी मैच्यूरेशन। मैच्यूरेशन, मैच्यूरेशन क्या होता है? मैच्यूरेशन में सी चेन को रिमूव किया जाता है। अब प्रॉब्लम क्या आती थी, ध्यान से सुनो। जब साइंटिस्ट उस जीन को डायरेक्ट ई कोलाई में डालते थे प्लाज्मिड की हेल्प से भले ही, तो प्रो इंसुलिन बन जाता था, पर ई कोलाई बैक्टीरिया को ये काम नहीं आता, मैच्योर करना नहीं आता। यानी सबसे बड़ा चैलेंज जो आया था इंसुलिन बनाने में, वो क्या आया था? मैच्योर करने का प्रोसेस। बैक्टीरिया के अंदर कैसे मैच्योर करवाएं? भाई जीन से तो ये बन जाएगा, पर ये कैसे बनेगा? सो बिगेस्ट चैलेंज क्या था? बिगेस्ट चैलेंज, प्लीज लिखिए, ग्रेटेस्ट चैलेंज, बिगेस्ट चैलेंज, सबसे बड़ी चुनौती, biggest challenge was getting insulin mature form में लाना, getting insulin assembled in mature form. ये साइंटिस्ट को समझ में नहीं आ रहा कि इंसुलिन को मैच्योर कैसे करें, इमेच्योर तक तो बन रही थी। That was the biggest challenge. और इस चैलेंज का तोड़ निकाला एली लिली नाम की कंपनी ने। एली लिली ये एक अमेरिकन कंपनी है, दवाई बनाने वाली अमेरिकन कंपनी। ये उस साल की बात है जिस साल इंडिया ने फर्स्ट क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था। कौन सा साल है ये तो झट से बता दोगे आप, 1983 में। तो 1983 में अमेरिकन, हर वर्ड पे क्वेश्चन आता है, एली लिली नाम की एक कंपनी थी। उसने कहा यार इतना टेंशन मत लो आप, आप क्या करो सुनो, आपको मालूम है ना कि ए चेन में कौन कौन से अमीनो एसिड है, यानी उसका एमआरएनए कैसा होगा, क्योंकि आपको पता है कोडॉन वाला अगर आपको फंडा पता हो तो थ्री थ्री न्यूक्लियोटाइड का वन कोडॉन होता है, उससे वन वन अमीनो एसिड बनता है, सब फिक्स होता है। यानी आपको मालूम है कि अगर यही अमीनो एसिड है तो ऐसा ऐसा एमआरएनए होगा और ऐसा ऐसा जीन होगा। तो उसने कहा आप तो एक काम करो, आप तो एक काम करो, आप तो gene for a chain lab में आर्टिफिशियली बना लो, आर्टिफिशियली, उसे ई कोलाई के अंदर डाल दो तो ई कोलाई के अंदर ए चेन्स बन जाएँगी, ये तो बन जाएगी ना, इसमें तो कोई पंगा नहीं है। ऐसे ही आप बी चेन बनाने वाला जो जीन है वो लैब में आर्टिफिशियली बना लो, आर्टिफिशियली, उसे भी आप ई कोलाई के अंदर डाल दो तो वो बी चेन्स बन जाएँगी। सेपरेटली ए और बी चेन सेपरेटली बन गई है, सेपरेटली सेपरेटली बना ली उन्होंने। प्लाज्मिड को यूज करा है वेक्टर की तरह, दोनों जगह पे प्लाज्मिड को यूज करा है, प्लाज्मिड को। ई कोलाई हो गया जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। तो उन्होंने कहा आप ए चेन अलग बना लेते हैं, बी चेन अलग बना लेते हैं, दोनों को बाहर निकालते हैं और लैब में डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़ दो। ये निकालो and joined by disulphide bond. उन्होंने कहा ये पंगा ही छोड़ो, ये लफड़ा ही छोड़ो, डाइसल्फाइड बॉन्ड्स लेबोरेटरी में बाहर बाहर। ऐसे बना था पहला जेनेटिकली इंजीनियर्ड हार्मोन या दवाई, वो इंसुलिन ही था। पहला हार्मोन जो बना वो इंसुलिन था, पहली मेडिसिन जो बनी वो इंसुलिन थी जेनेटिक इंजीनियरिंग से। बाद में फिर growth hormone, erythropoietin hormone, follicle stimulating hormone, बहुत कुछ बनाया है साइंटिस्ट ने। थर्टी दवाइयां इस तरह से जेनेटिक इंजीनियरिंग से बनाई गई हैं। तो मैं यहीं पर लिख देती हूं कि इंसुलिन जो होता है जेनेटिकली इंसुल, इंसुलिन, ये फर्स्ट जेनेटिकली इंजीनियर्ड हार्मोन या ड्रग, ड्रग मतलब मेडिसिन है, पहली यही बनी थी। ठीक है, मजे आ गए। चलिए आइए NCERT की लाइन, ये सब मैं पहले ही बता चुकी हूं कि पहले जो इंसुलिन था वो गाय, भैंस यानी मवेशी, पिग्स, उनसे लिया जाता था, लेकिन उसमें इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस का रोल था। इमेच्योर इंसुलिन तो बन जाता है जिसमें एक्स्ट्रा सी पेप्टाइड चेन होती है, बट मेन चैलेंज था उसे मैच्योर करना। उसके लिए दो डिफरेंट जीन्स लिए, ए और बी चेन वाले, और अलग-अलग चेन्स बनाई और फिर इन चेन्स को सेपरेटली बनाया है, फिर इन्हें बाहर निकाला और डाइसल्फाइड बॉन्ड से ज्वाइन कर दिया। हो गया, मजे आ गए। देखो NCERT का डायग्राम, समझो इस डायग्राम को। 12.3, यहां पर ये ए चेन है, ब्लू वाली, ग्रीन वाली बी चेन है और ये सी चेन है। लेकिन जब मैच्योरेशन हुआ तो ए और बी तो अभी भी देखो डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ी है, एक डाइसल्फाइड यहाँ ए चेन के अंदर भी होता है, ए और बी अभी भी जुड़े हैं, ये मैच्योर इंसुलिन है, प्लस यानी ये अलग हो गई है pre C peptide, pro insulin से इंसुलिन बनाना।
अच्छे से समझ में आया सबको एक एक वर्ड? बताओ मुझे यहाँ पे जीन ऑफ इंटरेस्ट क्या है? Gene of interest, foreign gene, desired gene, ये वाले जीन्स हैं। वेक्टर क्या लिया है? प्लाज्मिड लिया है। और ट्रांसजेनिक या ट्रांस, अ, जेनेटिकली मॉडिफाइड कौन हो रहा है? ई कोलाई हो रहा है, ई कोलाई। ठीक है, एवरीथिंग क्रिस्टल क्लियर? तो जल्दी से मुझे यस या थम्स अप दे दो एक। अब आइए स्टूडेंट्स, अपन 10 मिनट्स का ब्रेक ले लेते हैं। हमने बीटी कॉटन पढ़ लिया, पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको पढ़ लिया, हमने, अ, गोल्डन राइस पढ़ लिया और हमने इंसुलिन, जेनेटिक इंजीनियर्ड इंसुलिन पढ़ ली। अब हम पढ़ेंगे जीन थेरेपी, पीसीआर, अलाइजा, ऑटोरेडियोग्राफी, जहां से बहुत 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 क्वेश्चंस आते हैं। सो आइए हम फटाफट से पहले let's take a break for 10। हम वापस मिलेंगे, अभी 5:40 हो रहा है, सो 5:50 पीएम पर वापस मिलते हैं।
All right students, all right students, so audio video clear है? ऑडियो वीडियो ओके? मुझे जल्दी से येस या थम्स अप दे दो। अब Zoology का डर रहा ही नहीं आपकी वजह से। ऑस्कर श्री श्री Shirsat, thank you, God bless you, बहुत बढ़िया। ऑडियो वीडियो ओके तो जल्दी से येस या थम्स अप दो, फिर कहानी शुरू करते हैं। पलक, अन्वेषा, ऑस्कर, रिपकित, जुबेर, सुलेखा, अनीशा, कैफ, रश्मि, मजे आ रहे हैं? महिमा, चलिए तो ब्रेक वाली स्लाइड तो हटा देते हैं और अब हम पढ़ेंगे जीन थेरेपी। हेडिंग लिखिएगा जीन थेरेपी। देखो समझो, आ, ये रखें पुराने पुराने सेल। चलिए जीन थेरेपी का मतलब समझो। मान लो कि कोई इंसान पैदा हुआ, उसे कोई जेनेटिक डिजीज है, मतलब उसका कोई जीन फॉल्टी है, नॉन फंक्शनल ऐसा समझ लो, तो वो वाला प्रोटीन भी नहीं बन रहा होगा और जब वो प्रोटीन नहीं बनेगा तो उसके कारण जो बेनिफिट होना है वो भी काम भी नहीं होगा। अगर मैं उस जीन को जो फॉल्टी है एक नॉर्मल जीन से रिप्लेस कर दूं तो उसे बोलते हैं जीन थेरेपी। तो आइए पहले हम इतना NCERT में एक बार मार्क करते हैं। हम ये कह रहे हैं कि एक इंसान है जिसे हेरिडिटी डिजीज है, हेरिडिटी, तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं? जीन थेरेपी, जन्मजात। इसमें हम क्या करेंगे? जीन डिफेक्ट को करेक्ट करेंगे, करेक्ट करेंगे। या तो बचपन में या एम्ब्रियो लेवल पर ही कर सकते हो, अगर एम्ब्रियो में ही डायग्नोसिस बन जाए इस डिफेक्ट का। यानी हम क्या करेंगे, हम डिलीवर करेंगे नॉर्मल जीन को उस इंसान के अंदर।
या एम्ब्रियो के अंदर, और वो जो नॉन फंक्शनल जीन है, नॉन फंक्शनल जीन, उसका काम करेगा, उसका फंक्शन टेक ओवर करेगा, उसको कॉम्पनसेट करेगा। यानी नॉन फंक्शनल जीन को हम रिप्लेस कर देंगे फंक्शनल जीन से। इतना समझ आया? अब ये कैसे करेंगे, आइए लिखते हैं, प्लीज लिखिए मेरे साथ। एक लड़की थी चार साल की, four year old girl. NCERT में इसका नाम नहीं दिया, बट एक्चुअली इसका नाम था शांति डिसिल्वा। चार साल की बच्ची, गर्ल। इसे एक बीमारी थी, इसे एक बीमारी थी, ठीक है, नाइनटीन नाइंटी की बात है, उन्नीस सौ नब्बे में फर्स्ट जीन थेरेपी इसे ही दी गई थी। इस बच्चे को एक बीमारी थी जिसका नाम था स्किड ए डी ए। ये डिजीज है SCID A D A. So she was suffering from SCID A D A. SCID का क्या मतलब है समझो, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी। क्या बोला मैंने? मैंने कहा severe combined immuno deficiency. One second students, एक चीज, एक सेकेंड देना मुझे, अभी दिखाती हूं ये बच्ची आपको मैं, चलो कोई नहीं। So this is severe combined immunodeficiency. Immune system ठप हो गया है, इम्यूनो डेफिशिएंसी, जैसे एड्स में भी तो होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी, वहां पर भी सेल मीडिएटेड एंटीबॉडी मीडिएटेड पूरी इम्यूनिटी ठप हो जाती है। पर एड्स एक्वायर्ड है, जन्म के बाद वायरल इन्फेक्शन, हालांकि एड्स मदर से फीटस में भी आ सकता है बट मोस्टली एक्वायर्ड होता है, पर ये जन्म जात है, हेरिडिटी डिजीज है, कंजीनाइटल डिजीज है, यानी जेनेटिक डिजीज है, जन्म जात है। अब ये क्यों है? क्योंकि एक जीन होता है जो एक एंजाइम बनाता है, एंजाइम मतलब प्रोटीन बनाता है, जिस प्रोटीन का नाम है, जिस एंजाइम का नाम है एडिनोसिन डीएमिनेज। क्या बोला मैंने? मैंने बोला उस एंजाइम का नाम है एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम। एंजाइम कोई एक जीन होगा, वो एमआरएनए बना रहा होगा और वो ये प्रोटीन बना रहा होगा, इसे प्यार से बुलाते हैं एडीए एंजाइम, एडीए एंजाइम, ठीक है। ये एंजाइम बहुत जरूरी है, इंपॉर्टेंट है इम्यून सिस्टम के काम करने के लिए, important for functioning of immune system, immune system. अब ध्यान से समझो, ये एंजाइम इस बच्ची के अंदर जन्मजात एडीए बनाने वाला जीन फॉल्टी था। जो एडीए जीन था ये फॉल्टी था, नॉन फंक्शनल था, गड़बड़ था, इसीलिए ये एंजाइम भी ठीक से नहीं बन रहा था और इसीलिए इम्यून सिस्टम काम नहीं कर रहा था। यानी उसे बीमारी हुई severe combined immunodeficiency due to non functional ADA gene. ADA gene ठीक से काम नहीं कर रहा था तो एडेनोसिन डीएमिनेज एंजाइम नहीं बन रहा था और इस कारण इम्यून सिस्टम काम नहीं कर रहा था। ठीक है, अभी मैं इसे हटा देती हूँ, आप कंफ्यूज मत हो जाना। यानी इन बच्चों का इम्यून सिस्टम पूरा ठप रहता है, इन्हें बबल बेबीज बोलते हैं। ये फोटो देखो, ऐसे इन बच्चों को रखा जाता है, बबल बेबीज, बबल के अंदर स्पेस सूट पहना के रखा जाता है, स्कूल नहीं जा सकते, कहीं खेलने नहीं जा सकते, यहीं पर इनके टॉयज वॉयज पूरी दुनिया यही होती है। छोटा सा भी इंफेक्शन इनके लिए जानलेवा हो सकता है। इस बच्ची की मदद कैसे की जाए? इसे ही पहली फर्स्ट जीन थेरेपी दी गई थी। तो फर्स्ट जीन थेरेपी किसे दी गई थी? एक चार साल की बच्ची को first gene therapy was given to a four year old girl. उस गर्ल का नाम था शांति डिसिल्वा। आपसे नहीं पूछेंगे कब दी गई, इन 1990। एक फोर इयर्स की बच्ची को जिसे बीमारी थी स्किड एडीए की, यानी एडेनोसिन डीएमिनेज एंजाइम नहीं बन रहा था। ये इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। आ जाओ कैसे दी सीखते हैं। सो, ये सारा मैंने आपको बता दिया। अब हम इसे कैसे कैसे ठीक कर सकते हैं इस बच्ची को, वो दिखाती हूं आपको। इस स्किड का ट्रीटमेंट क्या क्या है। ट्रीटमेंट फॉर स्किड, वही स्किड एडीए, इस बीमारी का इलाज क्या है। देखो पहला इलाज तो बहुत आसान है, क्या है भाई? एंजाइम नहीं बन रहा ना, तो हम एंजाइम को आर्टिफिशियली लैब में बना लें और उसके इंजेक्शंस हम उस बच्ची को लगाते रहें, तो एंजाइम बॉडी को मिलता रहेगा, पर उसकी बॉडी एंजाइम नहीं बनाएगी, हम आर्टिफिशियली बाहर से दे रहे हैं। जैसे बॉडी इंसुलिन नहीं बनाए और अपन इंसुलिन का इंजेक्शन लगा दें, वैसा समझो। इसे बोलते हैं एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी। अपन एंजाइम को रिप्लेस कर रहे हैं, पूरा का पूरा एंजाइम दे रहे हैं, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, ये पहला तरीका है, ईआरटी।
इसमें अपन क्या करेंगे, इसमें अपन इंजेक्शंस देते हैं, injections of ADA. Actually IV injections देते हैं वी वेन्स में, intravenous, so injections of ADA, पर ये जिंदगी भर देते रहना पड़ेगा। दूसरा, ये जो एडीए एंजाइम है ये लिम्फोसाइट के अंदर बनता है। लिम्फोसाइट एक तरह का डब्ल्यूबीसी है और डब्ल्यूबीसी आरबीसी ये सब बोन मैरो के अंदर बनते हैं। तो अगर हम बोन मैरो ही चेंज कर दें तो पूरा का पूरा लिम्फोसाइट चेंज हो जाएगा, जीन चेंज हो जाएगा, सब कुछ चेंज हो जाएगा, यानी बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन। एक्चुअली अगर आपने बोन मैरो बदल दी ना तो परमानेंट क्योर हो जाएगा, इलाज हो जाएगा, क्योंकि बोन मैरो बदल दोगे तो लिम्फोसाइट्स बदल गए, लिम्फोसाइट्स नॉर्मल हो गए। अगर नॉर्मल बोन मैरो है, नॉर्मल स्टेम सेल्स होंगे, नॉर्मल लिम्फोसाइट्स बनेंगे, उनमें नॉर्मल जीन होगा, नॉर्मल एडीए बनेगा, बीमारी नहीं होगी। बट भगवान जाने क्यों NCERT ने लिखा है कि both are not curative, permanent इलाज नहीं है। वैसे है पर लिखा है। तो तीसरा इलाज क्या है? Gene therapy. जीन थेरेपी कैसे देते हैं जीन थेरेपी, आइए अब समझते हैं। हालाँकि ये भी परमानेंट नहीं होगी, बताती हूं आपको क्यों। तो ये एंजाइम, ये जीन कहां पर होता है? इन लिम्फोसाइट्स। डब्ल्यूबीसी एक तरह का, बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट, याद है ना, लिम्फोसाइट्स, उसमें ये जीन है जो गड़बड़ है। आ जाओ जीन थेरेपी सीखते हैं कैसे देते हैं, बहुत इजी है जीन थेरेपी। देखो क्या करेंगे, ध्यान से समझना। सबसे पहले मैंने क्या किया, पेशेंट का ब्लड लिया, पेशेंट का ब्लड, उस ब्लड में प्लाज्मा भी है, आरबीसी भी है, डब्ल्यूबीसी भी है, प्लेटलेट भी है। डब्ल्यूबीसी में वही neutrophil, acidophil, basophil, lymphocytes, monocytes सब है, यानी लिम्फोसाइट्स भी हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले, सबसे पहले मैंने पेशेंट के लिम्फोसाइट को बाहर निकाल दिया, टेकन आउट। मैंने ब्लड ले लिया, बेसिकली पेशेंट के लिम्फोसाइट्स बाहर निकाल लिए। मान लो मैंने पांच एम एल ब्लड लिया, मान लो उसमें मुझे 500 लिम्फोसाइट्स मिले। अब मैंने उन लिम्फोसाइट्स का कल्चर कर दिया, इनको मैंने कल्चर कर दिया, कल्चर आउटसाइड बॉडी। कल्चर करने से क्या होगा, 500 लिम्फोसाइट्स के पता पड़ा मुझे 5 लाख लिम्फोसाइट्स बन गए, मल्टीप्लाई हो गए। ठीक है, अब ये सपोज करो लिम्फोसाइट है, ये सपोज करो लिम्फोसाइट है। लिम्फोसाइट एक एनिमल सेल है, तो ये उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, इधर साइटोप्लाज्म होगा, इधर न्यूक्लियस होगा, और न्यूक्लियस के अंदर <clears throat> इसका जेनेटिक मटेरियल डीएनए होगा, ये साइटोप्लाज्म होगा।
ठीक है। अब मैंने क्या किया, मुझे मालूम है कि वो जो जीन है एडीए वाला उसका सीक्वेंस क्या होता है न्यूक्लियोटाइड का, वो मुझे मालूम है, वो साइंटिस्ट को मालूम है। तो उन्होंने क्या किया, इस स्टेप के बाद में <clears throat> इस स्टेप के बाद में आर्टिफिशियली एडीए जीन बनाया, एडीए जीन, ठीक है, और इसे लिम्फोसाइट के अंदर डाल दिया। एडीए जीन डिजायर्ड जीन है मेरा, डिजायर्ड जीन, क्योंकि मैं यही वाला एंजाइम चाहती हूं, और मैंने इसे लिम्फोसाइट के अंदर डाल दिया, यानी लिम्फोसाइट क्या हो गए, जेनेटिकली मॉडिफाइड, या कहो ट्रांसजेनिक हो गए हैं, या कहो यही हो <coughs> होस्ट है, होस्ट। जैसे मैं इंसुलिन का जीन ई कोलाई में डालती, ऐसे ही मैंने एडीए का जीन पेशेंट के लिम्फोसाइट में डाल दिया। बताओ मैं वेक्टर क्या यूज करूंगी, वेक्टर बताओ, सोचो। ये एनिमल सेल है, और अगर एनिमल सेल होस्ट था तो रेट्रोवायरस यूज करते थे, याद है, retrovirus, retrovirus, disarmed modified retrovirus. अभी तक खेती एग्रीकल्चर पढ़ रहे थे, <clears throat> प्लांट सेल होस्ट था तो एग्रोबैक्टीरियम यूज कर रहे थे, और अब मैं इनको वापस से पेशेंट की बॉडी में डाल दूंगी, ट्रांसफर्ड बैक इनटू पेशेंट, पेशेंट के अंदर। तो अब पेशेंट के पास में एक ऐसा लिम्फोसाइट्स आ गए हैं, पांच लाख ऐसे लिम्फोसाइट्स आ गए हैं फॉर एग्जाम्पल, जिनके पास एडीए नॉर्मल वाला जीन है और उससे एमआरएनए और प्रोटीन यानी वो एंजाइम बनेगा और उनका इम्यून सिस्टम काम करेगा, ठीक है। लेकिन यहां एक पंगा है। क्या पंगा है? यहां प्रॉब्लम यह है कि आप जानते हो कि लिम्फोसाइट डब्ल्यूबीसी जो उनकी लिमिटेड लाइफ होती है, वो अमर नहीं है, इमॉर्टल नहीं है। यानी मान लो 28 डेज लाइफ है, तो पांच लाख लिम्फोसाइट्स 28 डेज के बाद में मर जाएंगे। बॉडी तो नॉर्मली गड़बड़ वाले लिम्फोसाइट्स ही बना रही है, यानी मुझे 28 डेज बाद दोबारा जेनेटिक जीन थेरेपी देनी पड़ेगी। यानी जीन थेरेपी जो है इसका बार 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 करनी पड़ेगी, पीरियोडिक इन्फ्यूजन्स गिवन, बार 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 देनी पड़ेगी पीरियोडिकली। और ऐसा क्यों है? Because लिम्फोसाइट्स अमर नहीं है, लिमिटेड लाइफ है। जिस दिन वो सारे लिम्फोसाइट्स खत्म हुए जो आपने जेनेटिकली इंजीनियर करके डाले हैं, उस दिन इम्यूनिटी ठप, because lymphocytes are not immortal. Mortal का मतलब होता है जो मरता है, इमॉर्टल का मतलब अमर। लिम्फोसाइट्स अमर नहीं है, इसलिए बार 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 देना पड़ेगा। तो क्या कोई परमानेंट क्योर नहीं है कि एक बार में कर दो और खेल खत्म हो जाए? है। परमानेंट क्योर कब होगा? परमानेंट क्योर वो तो परमानेंट नहीं है, वो तो बार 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 देना पड़ रहा है, ये तो परमानेंट क्योर कब होगा? मान लो अगर ये बच्ची शांति डिसिल्वा पैदा अभी नहीं हुई है, अभी ये एम्ब्रियो है, और कैसे भी करके उसी समय डॉक्टर्स ने बता दिया कि इसमें ये जीन डिफेक्ट है, और अभी अर्ली एम्ब्रियो है, अर्ली एम्ब्रियो 8 सेल 16 सेल तक का, जब तक टोटीपोटेंट सेल्स होते हैं, अगर मैंने उन सेल के अंदर जीन थेरेपी दे दी, मान लो माइक्रो इंजेक्शन से मैंने इस जीन को पहुंचा दिया, तो वो टोटीपोटेंट सेल्स हैं, यानी वो जिंदगी भर जो भी अब सेल्स बनाएंगे उन सब में ये जीन होगा और ये एंजाइम बनेगा। अब आपको बार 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 नहीं देना पड़ेगा। तो परमानेंट क्योर है if given to early embryo. Early embryonic stage में अगर आपने जीन थेरेपी दे दी, क्योंकि ये टोटीपोटेंट सेल्स होते हैं, तो फिर जितने सेल्स बनेंगे जिंदगी भर, क्योंकि स्टेम सेल में ही आ गया है करेक्ट जीन, तो अब जि-, जिंदगी भर जितने लिम्फोसाइट्स बनेंगे उन सब में प्रॉपर जीन आता रहेगा, ट्रू जीन, अ, करेक्ट जीन आता रहेगा। लेकिन इसके लिए डायग्नोसिस बनना चाहिए एम्ब्रियोनिक स्टेज में, वो भी अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में, which is very very rarest. मजे आ गए? जल्दी से यस या थम्स अप बोलो जितने लोगों को समझ में आ गया। और उसके बाद मैं आपको एक और शानदार चीज पढ़ाऊंगी, शानदार, आपको मजे आ जाएंगे। सो, यहां पे डिजायर्ड जीन है एडीए जीन, वेक्टर है रेट्रोवायरस, और पेशेंट के लिम्फोसाइट जेनेटिकली मॉडिफाई है। लार्जेस्ट से याद रख सकते हो, लिम्फोसाइट्स के अंदर एडीए जीन डालते हैं, रेट्रोवायरस वेक्टर होता है इन जीन थेरेपी। वैसे कोई जरूरत नहीं है स्ट्रिक की, आपको वैसे ही याद हो जाएगा। अब आपको एक बहुत शानदार चीज पढ़ाने वाली हूं मैं, लिखा इतना सुनो, NCERT में क्या लिखा है ध्यान से सुनो मुझे। ये तो सब ठीक है, मैंने बता दिया आपको। NCERT में लिखा है कि हम रेट्रोवायरस को यूज करते हैं वेक्टर की तरह, नो प्रॉब्लम। हम लिम्फोसाइट्स के अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं, नो प्रॉब्लम, वो जेनेटिकली इंजीनियर्ड हो जाएंगे। और हम अंदर डालते हैं एडीए सीडीएनए।
ये क्या पंगा है? एडीए जीन तो मुझे पता है, एडीए सी डीएनए क्या है आइए बताती हूँ। Aman, because of you ma'am my botany is very good now, one of your नादान परिंदे। हाँ, God bless you Aman, God bless you. I hope zoology में भी हेल्प हो रही है। मैम समझ में नहीं आया, अब फिर से समझा दो। बेटा समझाया ना अभी आपको, पेशेंट के लिम्फोसाइट बाहर निकाले, कल्चर करके नंबर बढ़ा दिया, उनके अंदर एडीए जीन डाल दिया, उन्हें वापस पेशेंट की बॉडी में डाल दिया, तो अब उन लिम्फोसाइट्स में वो एंजाइम बनता रहेगा और पेशेंट तब तक काम करेगा जब तक सारे लिम्फोसाइट्स मर नहीं जाएं, उसके बाद दोबारा ये करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आ गया समझ में नीट गुरु। ये सीडीएनए का क्या पंगा है, आ जाओ। अब मैं यहां एग्जैक्ट लिखती हूं, अब मैं इसे लिखती हूं एडीए सीडीएनए डालते हैं। भाई जीन भी डीएनए ही होता है, पर ये सीडीएनए का क्या मतलब है और क्यों डालते हैं, आपको बेसिक समझाती हूँ, समझो। एक्चुअली पता है होता क्या है, आप लोगों को मालूम है कि डीएनए से आरएनए और आरएनए से प्रोटीन बनता है, लेकिन यहां पर मैं रेट्रोवायरस यूज कर रही हूं। रेट्रोवायरस, इसके पास तो आरएनए है, तो मैं आरएनए के साथ नॉर्मल डीएनए थोड़ी जोड़ सकती हूँ। जीन तो डीएनए होता है, डबल स्ट्रैंडेड होता है, डबल स्ट्रैंडेड, तो मैं डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, इसके साथ थोड़ी ना अटैच कर सकती हूँ। तो करते क्या है, ये जीन लैब में बनाते हैं, लैब में, ठीक है, एडीए जीन बनाया, जीन मतलब डबल स्ट्रैंडेड डीएनए बनाया, लैबोरेटरी के अंदर बना लिया, ठीक है, इससे आरएनए बनाएंगे, एडीए का आरएनए, ये सब लैब में करते हैं आर्टिफिशियली। जब आरएनए से डीएनए बनता है, सॉरी जब डीएनए से आरएनए बनता है तो उसे कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन। लेकिन आरएनए बॉडी के अंदर नहीं डाल सकती, सेल के अंदर नहीं डाल सकती, डालना तो डीएनए है, तो इस आरएनए से वापस डीएनए बनाते हैं। आरएनए से जो डीएनए बनता है उसे सीडीएनए कहते हैं। आरएनए से जो डीएनए बनता है उसे सीडीएनए बोलते हैं। जब डीएनए से आरएनए बना तो ट्रांसक्रिप्शन, और जब आरएनए से डीएनए बना उल्टा तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। ये सब हम लैबोरेटरी के अंदर कर रहे हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की हेल्प से। ये हमने क्यों किया? ये हमने इसलिए किया क्योंकि ये डीएनए सिंगल स्ट्रैंडेड होगा और ये बहुत आसानी से रेट्रोवायरस के थ्रू फिर अंदर चला जाएगा, क्योंकि रेट्रोवायरस में सिंगल स्ट्रैंडेड जेनेटिक मटेरियल है, तो मुझे उसके साथ सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जोड़ना है, पर डीएनए डबल स्ट्रैंडेड ही होता है। तो क्या करें, हमें अल्टीमेटली सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए बनाना है। तो my dear students याद रखो, जब भी रेट्रोवायरस को यूज करोगे तो हमेशा सी डीएनए डाला जाता है उस जीन का, और सी डीएनए वो डीएनए होता है जो आरएनए से बनता है, तब उसे सी डीएनए बोलते हैं। फिर वो अंदर जाके फिर डबल स्ट्रैंडेड बन के फिर एमआरएनए प्रोटीन वगैरह बनाता है। जिसको कुछ भी याद नहीं रहे वो इतना याद रख लेना कि एडीए अकेला नहीं डालते हैं, एडीए सी डीएनए डाला जाता है। ठीक है, ये याद रख लेना, एडीए का सी डीएनए डालते हैं, ये NCERT में दिया हो। हो गया, मजे आ गए? जल्दी से यस या थम्स अप बोलो, फिर स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। चलिए डन, आ गए मजे? आ जाओ, NCERT की लाइंस एक बार दिखा देती हूं। देखिए, first clinical gene therapy 1990, 4 year old girl जिसे एडिनोसिन डी एमिनेज की डेफिशिएंसी थी। ये एंजाइम क्रूशियल है इम्यून सिस्टम की फंक्शनिंग के लिए। ये डिसऑर्डर होता है क्योंकि इसका जीन डिलीट हो जाता है। इसे क्योर कर सकते हैं number one bone marrow transplantation से, number two enzyme replacement therapy से, जिसमें हम पेशेंट को एडीए के इंजेक्शंस देते हैं, पर ये दोनों ही कंप्लीटली क्योर नहीं करती हैं। तो अगला आता है जीन थेरेपी। जीन थेरेपी में लिम्फोसाइट पेशेंट के ब्लड से बाहर निकाल के कल्चर करते हैं और फिर उसमें एडीए का सीडीएनए डालते हैं, वेक्टर रेट्रोवायरस को यूज करते हैं और अब ये लिम्फोसाइट्स जो हैं इन्हें वापस पेशेंट की बॉडी में रिटर्न कर देते हैं। क्योंकि लिम्फोसाइट्स अमर नहीं है, पीरियोडिक बार-बार ये करना पड़ता है। पर अगर हमने जीन को अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में ही डाल दिया तो परमानेंट क्योर हो जाएगा। डन, एक एक वर्ड समझा दिया आपको। चलिए, सो यहां पर आकर हमारा in the field of medicine भी कंप्लीट होता है। तो हमने एग्रीकल्चर, खेती में गोल्डन राइस देख लिया, बीटी कॉटन देख लिया, पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको देख लिया, और हमने मेडिसिन की फील्ड में जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन देख ली और जीन थेरेपी देख ली। अब आइए हम बात करते हैं मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का क्या मतलब होता है? प्लीज NCERT ओपन करिए। डायग्नोसिस का मतलब होता है बीमारी का पता लगाना। भाई नॉर्मली किसी को बुखार आता है तो डॉक्टर क्या करते हैं? ब्लड टेस्ट, या यूरिन में इंफेक्शन है तो यूरिन टेस्ट, या मोशंस फीसेस में कोई प्रॉब्लम है तो उसका टेस्ट, है ना, या गले में खराश है तो स्पूटम बलगम का टेस्ट।
या ब्लड को एक्चुअली सीरम में कन्वर्ट करते हैं, बॉडी फ्लूइड्स में पढ़ाया था, सीरम क्लॉट नहीं करता, तो कुछ कुछ टेस्ट ब्लड में करते हैं, कुछ सीरम में करते हैं। तो नॉर्मली पुराने ढर्रे की हम बात करें नॉर्मली तो urine analysis, serum analysis, blood test ये सब कराए जाते हैं। बट इनमें पैथोजन, बीमारी करने वाला ऑर्गेनिज्म तब आएगा जब वो बॉडी में बहुत बढ़ गया है, बॉडी में बहुत बैक्टीरिया हो गया या वायरस हो गया या फंजाई हो गया, हमें लक्षण सिम्टम्स आने लगे हैं, तब हम डॉक्टर के पास गए, तब हमने ब्लड टेस्ट कराया और फिर उसमें जाकर वो पैरासाइट पैथोजन आया। पर मैं पहले ही पता करना चाहती हूं, जब अभी सिम्टम नहीं आया, मुझे शक है शायद इसको एचआईवी इंफेक्शन हुआ है, मैं वेट नहीं कर सकती उसको सिम्टम आ जाए, एड्स हो जाए, नहीं, मुझे शक है शायद इसे टीबी हुआ है, अभी हुआ भी उसको खांसी वांसी आना वो सब शुरू नहीं हुआ है, तो मैं जब वो पैथोजन वेरी लो कॉन्सेंट्रेशन में है, जब सिम्टम्स भी नहीं आए हैं, तो मैं जेनेटिक इंजीनियरिंग से पता लगा सकती हूं। पीसीआर से, अलाइजा से एंड ऑटो रेडियोग्राफी, तीनों के बारे में पढ़ेंगे। तो ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं कि अगर आपको इफेक्टिव ट्रीटमेंट करना है किसी बीमारी का, तो आपको जल्दी से जल्दी उसका डायग्नोसिस बनाना बहुत जरूरी है। जो पुराने तरीके हैं कन्वेंशनल टिपिकल मेथड्स, उसमें अर्ली डिटेक्शन पॉसिबल नहीं है, चाहे यूरिन एनालिसिस हो, ब्लड टेस्ट हो, सीरम टेस्ट हो, स्टूल टेस्ट हो, कुछ भी हो। लेकिन आर डीएनए टेक्नोलॉजी से जो पीसीआर, अभी मैं सिखाऊंगी एलाइजा, इनसे हम अर्ली डायग्नोसिस बना सकते हैं। कैसे, अभी मैं सब सिखाऊंगी, डोंट वरी। चलिए, यानी यहां पर हम पैथोजन की प्रेजेंस तब पता कर सकते हैं जब डिजीज हुई भी नहीं है, हुई भी नहीं है। नॉर्मली तो तब पता चलती है, नॉर्मली नॉर्मली जब सिम्टम्स आ जाते हैं, लक्षण आ जाते हैं, और तब तक pathogen already very high in the body है। लेकिन वेरी लो कॉन्सेंट्रेशन में जब सिम्टम्स अभी आए भी नहीं हैं, तब भी हम पीसीआर से पता कर सकते हैं। देखो, समझो, सुनो, मुझे ध्यान से सुनो। मान लो मेरे पास एक पेशेंट आई, सुनना ध्यान से, मुझे लगता है इसकी बॉडी के अंदर, जैसे मैं अपनी बात करूं, हम लोग आईवीएफ, आपको पता है मैं गायनेक हूँ, आईवीएफ सुपर स्पेशलिस्ट हूँ, तो मान लो मेरे पास एक लेडी आई और मुझे लग रहा है इसके ट्यूब्स, फैलोपियन ट्यूब्स ब्लॉक्ड है, जरूर इसके ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस का। तो मैं क्या करती हूँ, मैंने उसकी सैंपल लिया या ब्लड सैंपल लिया और मैंने लेबोरेटरी वालों को लिखकर भेज दिया टीबी पीसीआर। मुझे कौन सा टेस्ट कराना है, टीबी पीसीआर। थोड़े दिन में रिपोर्ट आ जाएगी कि पॉजिटिव है या नेगेटिव है। उस पेशेंट को कोई सिम्टम नहीं है, लो कॉन्सेंट्रेशन में उसकी बॉडी के अंदर टीबी का बैक्टीरिया है और मैंने तो भी पता लगा। कैसे समझो, बहुत इजी है।
पीसीआर कल पढ़ाया था। पीसीआर में डीएनए की मल्टीपल कॉपीज बना लेते हैं आर्टिफिशियली, यानी बड़ा चढ़ा देते हैं नंबर ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल्स को। मुझे मालूम है कि अगर टीबी का बैक्टीरिया है तो लैब वालों को मालूम है कि टीबी के बैक्टीरिया में कौन सा जीन है जो बीमारी करता है, यानी ऐसा प्रोटीन बनाता है जिससे बीमारी होती है। उन्हें उस जीन के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस की भी पूरी नॉलेज है, फुल नॉलेज है। तो वो क्या करेंगे, वो जो ब्लड मैंने भेजा है उसको पीसीआर मशीन में डालेंगे। सबसे पहले डीनेचुरेशन होगा, यानी पूरा डीएनए दो पार्ट्स में ब्रेक हो जाएगा, दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएँगे। फिर वो जो प्राइमर लगाएँगे ना, वो वही वाला आर्टिफिशियली लैब में बनाएँगे जो टीबी के बैक्टीरिया में होता है, उसका कॉम्प्लीमेंट्री लगाएँगे। अगर बैक्टीरिया होगा तो ये प्राइमर जुड़ेगा, फिर पॉलीमराइजेशन होगा और फिर डीएनए मल्टीप्लाई कर जाएगा। अगर डीएनए की मल्टीपल कॉपीज बन गई यानी टीबी का बैक्टीरिया प्रेजेंट है सैंपल के अंदर, और अगर नहीं बनी मतलब एब्सेंट है। तो अगर एक बैक्टीरिया भी है, इतना सा भी डीएनए है, तो बड़ा चढ़ाकर पीसीआर से मैंने चेक कर लिया, यानी यहाँ पर हम डिटेक्ट कर सकते हैं very low amount of DNA also. जब बीमारी के सिम्टम्स भी नहीं आए हैं, बहुत लो कॉन्सेंट्रेशन में बैक्टीरिया वायरस है, तो भी हम पीसीआर से पता कर सकते हैं। तो पीसीआर को यूज करते हैं तीन जगह पर, तीन जगह NCERT में लिखा है। नंबर वन, अगर आपको लग रहा है एड्स है तो एचआईवी के लिए पीसीआर लगा दो, प्लीज मार्क करिए, detect HIV in suspected AIDS patient. फिर हम प्राइमर वो वाला डालेंगे जो एचआईवी के कॉम्प्लीमेंट्री होगा, वो सब मालूम है, साइंटिस्ट को सब मालूम है। नंबर टू, नंबर टू, अगर कोई कैंसर पेशेंट है, मुझे लग रहा है इसे कैंसर है, कैंसर मतलब इसके जीन्स में कोई बदलाव, म्यूटेशन आया होगा, उसे भी डिटेक्ट कर सकते हैं। तो सेकंड है सस्पेक्टेड कैंसर पेशेंट्स में म्यूटेशंस को पता करने के लिए वही पीसीआर लगा देते हैं। और तीसरा, बहुत सारे जेनेटिक डिसऑर्डर्स हैं, उनका भी पता चल जाता है पीसीआर से। तरीका वही है, आपको पता होना, ऐस, मैं सैंपल भेजूँगी तो ऐसा नहीं मैं बस भेज दूँ, मुझे लिखना पड़ेगा टीबी पीसीआर, तो वो टीबी वाला ही प्राइमर जोड़ेगा। तो जेनेटिक्स डिसऑर्डर्स, कैंसर पेशेंट्स में mutations in genes and AIDS जहाँ आप शक है सस्पेक्टेड, वहाँ एचआईवी का डिटेक्शन। ये तीन है पीसीआर की Applications. मार्क कर ली सबने? ये एज इट इज रटी होनी चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलो अब आ जाओ सेकंड समझते हैं एलाइजा। एलाइजा, एलाइजा का मैं पहले फुल फॉर्म लिखती हूं, लिखो एक बार, enzyme linked immuno sorbent assay Enzyme linked immunosorbent assay, ELISA. समझो, ध्यान से समझो। सपोज करो मुझे लग रहा है कि एक इंसान को एचआईवी इंफेक्शन है, मतलब उसके ब्लड में एचआईवी है। मैंने क्या किया, उसका सैंपल डाल दिया, ब्लड सैंपल, पेशेंट का ब्लड सैंपल। मुझे नहीं मालूम एचआईवी है या नहीं। मान लो अगर एचआईवी हुआ तो वो एंटीजन यहां लग गया, अगर है, मुझे नहीं पता, I don't know, I don't know, अगर है तो ये हो गया एचआईवी का एंटीजन। अगर मैं एचआईवी के लिए टेस्ट लगा रही हूं तो मैंने ऑलरेडी मार्केट में एंटीबॉडी बनाई हुई है, एंटीबॉडी, ये एचआईवी के एंटीजन के खिलाफ एंटीबॉडी है, ये मार्केट में लैब में बना रखी है, और इसके साथ मैंने एक एंजाइम जोड़ दिया, एंजाइम, तो ये है enzyme linked antibody, enzyme linked antibody, ये मैंने इसके अंदर डाल दी। ये फर्स्ट स्टेप किया, फिर ये सेकंड स्टेप किया। अगर ब्लड के अंदर एचआईवी है तो ही एंटीजन होगा, और अगर एंटीजन होगा तो ही ये एंटीबॉडी इसके साथ अटैच करेगी, और इस एंटीबॉडी पे एंजाइम लगा हुआ है, एंजाइम। ये एंजाइम ऐसा है जो एक पर्टिकुलर सबस्ट्रेट डालने पर कलर देता है, ब्लू कलर। यानी ये सबस्ट्रेट कैसा कहलाएगा, क्रोमोजेनिक। जैसा याद है हमने ब्लू व्हाइट सिलेक्शन में भी पढ़ा था कल के चैप्टर में। ये एंजाइम ऐसा है जैसे बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम लैक्टोज डालने पे ब्लू कलर देता है, कुछ वैसे ही समझो। तो मैं क्या करूंगी, थर्ड स्टेप में मैं यहां पर क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट डालूंगी, क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। मुझे अभी नहीं पता कि एचआईवी है या नहीं। अब सुनो ध्यान से, अगर ब्लड में एचआईवी है तो एंटीजन यहां लगा होगा, चिपका होगा। फिर जब मैंने एंटीबॉडी डाली होगी तो वो एंटीजन के साथ चिपकी होगी, यानी एंजाइम अटैच हो गया होगा। फिर जब मैंने ये सबस्ट्रेट डाला तो एंजाइम ने कलर दे दिया होगा, यानी अगर कलर आ गया, इफ ब्लू कलर कम्स, तो पॉजिटिव टेस्ट है, पॉजिटिव। अगर मान लो ब्लड सैंपल में एचआईवी होता ही नहीं, एंटीजन लगता ही नहीं, एंटीबॉडी डालने पे चिपकती ही नहीं, हर स्टेप के बाद ना वॉश भी करते हैं तो चिपकती नहीं, तो वॉश करने पे धुल जाती, तो जब आप सबस्ट्रेट डालते तो एंटीबॉडी तो है ही नहीं, एंजाइम तो है ही नहीं, क्योंकि एंटीजन तो है ही नहीं, तो कोई कलर नहीं आता। इफ नो कलर मतलब नेगेटिव टेस्ट है।
अगर कलर आया तो पॉजिटिव, क्योंकि एंटीजन था यानी एंटीबॉडी चिपकी यानी एंजाइम प्रेजेंट है यानी कलर आएगा। और मान लो अगर 10 एचआईवी वायरस है, 10 एंटीजन है, तो 10 बॉडी चिपकेगी, तो 10 एंजाइम्स है, तो मान लो इतना डार्क ब्लू आया। पर अगर 100 एचआईवी होते, 100 एंटीजन, 100 एंटीबॉडी चिपकती, 100 एंजाइम होते, और गहरा कलर आता। यानी इंटेंसिटी ऑफ कलर जितनी ज्यादा है, जितना डार्क ब्लू होगा इंटेंसिटी ऑफ कलर, उतना ज्यादा टाइटर यानी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पैथोजन है। तो कितना पैथोजन है या नहीं वो तो कलर से पता चल गया। कलर आया तो pathogen present, positive test, colour नहीं आया नहीं प्रेजेंट, नेगेटिव टेस्ट। और कितना कलर आया, इंटेंसिटी ऑफ कलर, वो उसका टाइटर बताता है। यानी यहां पर इसका आधार क्या है, प्रिंसिपल क्या है, एंटीजन और एंटीबॉडी का रिएक्शन इंटरैक्शन। देखो इसका नाम एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडी है, एंटीबॉडी को इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं, इसीलिए एंजाइम लिंक्ड इम्यूनो। सॉर्ब मतलब एब्जॉर्ब हुई है एंटीजन पर, और ऐसे मतलब उसका टाइटर देख रहे हैं कितना एब्जॉर्ब हुआ भी है, नहीं हुआ, हुआ है तो कितना हुआ है। सो एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट ऐसे टेस्ट जो है ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरैक्शन के प्रिंसिपल पर आधारित है। यहां पर हम पैथोजन को पता कर रहे हैं एंटीजन या एंटीबॉडी डिटेक्ट करके। एंटीजन पैथोजन का है और एंटीबॉडी पैथोजन के खिलाफ वाली है, उसके थ्रू हम पता कर रहे हैं। जल्दी से एक बार देखो, समझ आ गया? जल्दी से थम्स अप भेज दो मुझे। Come on everybody, ELISA, Gaurisha, Shubhang, Shubhankar, Rajesh, Habiba, Mahima, MD Asif, हो गया? समझ में आ गया एलाइजा? एड्स का स्क्रीनिंग टेस्ट पढ़ाया था एलाइजा, अगर याद हो। और एड्स का कंफर्मेटरी टेस्ट वेस्टर्न ब्लॉटिंग होता है, जो आपको मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में पढ़ाएंगे। चलो इसको मैं हटा देती हूँ, NCERT में दिया भी नहीं, आप अननेसेसरी कंफ्यूज होंगे।
चलिए अब आ जाओ थर्ड टेक्निक पर आते हैं जिसे बोलते हैं auto radiography. Auto radiography molecular basis, molecular diagnosis की बात करें, ऑटो रेडियोग्राफी। इसमें भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है। NCERT में पहले पीसीआर दिया है, फिर ऑटो रेडियोग्राफी का पैराग्राफ दिया और फिर एलाइजा दिया है। प्लीज पहले यहां ध्यान से समझिएगा। सपोज करो कि मुझे ये पता है कि एक इंसान है जिसको टीबी का इंफेक्शन है, टीबी मतलब माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया का इंफेक्शन है, मुझे मालूम है इंफेक्शन है। मैं ये चेक करना चाहती हूं कि उस बैक्टीरिया का वो जीन जो टीबी करता है वो एक नॉर्मल जीन है जैसा होता है या उसमें कोई म्यूटेशन चेंज हुआ है, म्यूटेटेड जीन है। मैं ये चेक करना चाहती हूं, दिस और दिस, मैं ये चेक करना चाहती हूं। ये तो मुझे पता है इंफेक्शन है। देखो नॉर्मल जीन साइंटिस्ट को मालूम है कि ट्यूबरकुलोसिस के बैक्टीरिया का normal gene double stranded DNA जो है उसमें न्यूक्लियोटाइड का क्या-क्या सीक्वेंस है जो बीमारी करता है। म्यूटेटेड जीन थोड़ी ना पता है, म्यूटेशन तो कुछ भी हो सकता है, कहीं पे भी चेंज हो सकता है, आई डोंट नो। लेकिन नॉर्मल जीन साइंटिस्ट जानते हैं। साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने लैब में आर्टिफिशियली इस नॉर्मल जीन का कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए या आरएनए बनाया, वो भी सिंगल स्ट्रैंडेड। क्या किया, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए बनाया, complementary, complementary single stranded DNA या आरएनए बनाया, complementary, very very important, complementary single stranded DNA या आरएनए बनाया। सपोज करो ये है और यहां पर एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल लगा दिया, रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल, जैसे मान लो पी थर्टी टू लगा दिया, मान लो। ये ऐसा नहीं लग रहा जैसे शर्ट में एक टैग लगा देते हैं, किसी भी सामान में एक टैग लगा देते हैं उसकी डिटेल लिख के। यहां पर इस डीएनए में या आरएनए में जो सिंगल स्ट्रैंडेड है मैंने एक टैग लगा दिया, so tagged with radioactive molecule, radioactive molecule. Radioactive क्या होता है? हम्म, जो एक्सरेज डालने पे चमकता है, जो एक्सरेज डालने पे अलग से दिखता है उसे रेडियो एक्टिव बोलते हैं, रेडिएशंस के लिए सेंसिटिव। अलाइजा में जो एंजाइम है वो सबस्ट्रेट डालने पे कलर देता है, ये एक्सरेज डालने पे चमकेगा।
इससे मैं पता करूंगी कि नॉर्मल जीन है या म्यूटेटेड जीन है उस इंसान की ब्लड के अंदर। यानी मैं पता करूंगी, जांच पड़ताल, और इंग्लिश में जांच पड़ताल करने को बोलते हैं प्रोब। यानी ये मैंने क्या बनाया है, प्रोब। प्रोब एक इंग्लिश वर्ड है, इट्स अ इंग्लिश वर्ड, जांच पड़ताल करना। जैसे कहते हैं police is probing into the case, जांच पड़ताल कर रही है। तो प्रोब क्या होता है? प्रोब एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए होता है जिसके साथ एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल को जोड़ देते हैं जो एक्सरे डालने पे चमकता है। ये साइंटिस्ट को मालूम है और उन्होंने टीबी का जो बैक्टीरिया है उसका जो नॉर्मल वाला जीन है उसके प्रोब्स बनाकर रेडी रख लिए। अब इस प्रोब को हमने सैंपल के अंदर डाल दिया और जो ब्लड है जिसके अंदर इंफेक्शन है उसे भी हमने यहां डाल दिया। मुझे नहीं पता नॉर्मल जीन है या नहीं। सपोज करो कि ये प्रोब है, सपोज करो ये प्रोब है। अगर नॉर्मल जीन हुआ, सपोज फर्स्ट सिचुएशन, अगर नॉर्मल जीन है तो नॉर्मल जीन के दोनों स्ट्रैंड्स हमने अलग करके डाले हैं, तो एक स्ट्रैंड जो है वो इसके कॉम्प्लीमेंट्री होगा। मतलब अगर यहाँ पे A T C G A T है तो इस पर T A G C T A होगा, क्योंकि मैंने इसी जीन का कॉम्प्लीमेंट्री बनाया है ये। और अगर ये कॉम्प्लीमेंट्री होगा तो फटाफट से ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेगा, बना लेगा, ये हाइड्रोजन बॉन्ड बन गए और इस पे रेडियो एक्टिव मटेरियल है, तो मैं जैसे ही एक्सरेज डालूंगी ये चमकेगा। तो अगर नॉर्मल जीन हुआ तो विजिबल होगा ऑन एक्सरेज, एक्सरेज पे मुझे दिखाई देगा। क्यों दिखाई देगा? क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है, उसी के कॉम्प्लीमेंट्री ही तो मैंने प्रोब बनाया है और प्रोब के साथ रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल मैंने अटैच किया है। लेकिन अगर ये म्यूटेटेड जीन है, सिचुएशन नंबर टू, तो कुछ ना कुछ तो म्यूटेशन हुआ है ना, तो अब वो इसका कॉम्प्लीमेंट्री तो नहीं रहेगा ना। भाई मान लो म्यूटेशन के टाइम यहाँ पे जी आ गया, पर मैंने तो ये सी के हिसाब से ही बनाया है, यानी ये म्यूटेटेड जीन इसके साथ अटैच नहीं होगा, यानी एक्सरे डालने पर नहीं दिखेगा। So this is not appear on, not appear on photographic film, X-rays डालने पे नहीं दिखेगा। और क्यों नहीं दिख रहा?
क्योंकि प्रोब की म्यूटेटेड जीन के साथ कोई कॉम्प्लीमेंटैरिटी नहीं है। वाई वाई यहां लिख दूं, थोड़ा सा इधर लिख दूं, because because probe do not have complementarity complementarity with mutated gene, क्योंकि म्यूटेशन तो कुछ भी हो सकता है ना, हमने तो नॉर्मल जीन का कॉम्प्लीमेंट्री बनाया है, प्रोब और म्यूटेटेड जीन की कोई कॉम्प्लीमेंटैरिटी नहीं है, इसलिए दिखाई नहीं देगा। मजे आ गए? बिल्कुल इजी वे में समझा रही हूं, बिल्कुल इजी, रटना नहीं है। वो पूछेंगे बताओ म्यूटेटेड जीन है या नॉर्मल जीन, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे प्रोब बनाओ, वो तो नॉर्मल जीन के कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा, उसे डाल दो, पेशेंट का सैंपल डाल दो, एक्सरेज डालो, अगर चमका दिखाई दिया तो नॉर्मल जीन, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है, ज्वाइन होंगे तो एक्सरेज डालने पे दिखेगा। लेकिन अगर म्यूटेटेड जीन है तो कॉम्प्लीमेंट्री तो हमने बनाया नहीं ना, हमने तो नॉर्मल जीन के कॉम्प्लीमेंट्री बनाया, तो कुछ ना कुछ चेंज होगा, तो ज्वाइन नहीं हो पाएंगे, तो एक्सरेज डालने पे दिखेंगे नहीं। तो कितना इजी, अगर म्यूटेटेड जीन है तो नहीं दिखेगा, नॉर्मल जीन है तो दिखेगा फोटोग्राफिक फिल्म यानी एक्सरे पर। और इसीलिए इसे ऑटो रेडियोग्राफी बोलते हैं। रेडियोग्राफी क्योंकि एक्सरेज यूज कर रहे हो। एक्सरेज क्यों यूज कर रहे हो? क्योंकि रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल के साथ इसकी टैगिंग करी है। सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, इस पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है कि म्यूटेटेड वाला जो जीन है वो नहीं दिखाई देगा। ठीक है, जल्दी से देखो एक एक वर्ड अच्छे से समझ आया या नहीं। मेजर चीजें हमने पढ़ ली है, मेजर इंपॉर्टेंट चीजें।
हो गया स्टूडेंट्स? हो गया? अवेज हो गया अच्छे से? ठीक है, खुशनुमा, अब्बास, उज्जवल, जुबेर, राजेश, सबको समझ में आ गया? तो हमने एग्रीकल्चर के फील्ड में देख लिया, मेडिसिन के फील्ड में देख लिया, डायग्नोसिस बनाने के फील्ड में देख लिया, और हमने बात कर ली tissue culture, micro propagation, soma clone, somatic hybrids, explant सब की। आइए अब NCERT ओपन करिए। Very very important, transgenic animals. Transgenic animal क्या होगा? जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल, यानी एक ऐसा एनिमल जिसके अंदर कोई दूसरा फॉरेन डीएनए डाला हुआ है। तो वो एनिमल जिनके पास डीएनए मैनिपुलेटेड है, यानी जो एक्स्ट्रा फॉरेन जीन जिनके अंदर डाला हुआ है, और ना सिर्फ उनके अंदर डाला है, वो एक्सप्रेस भी कर रहा है, फॉरेन प्रोटीन भी बना रहा है, डिजायर्ड प्रोटीन, उन्हें हम ट्रांसजेनिक या genetically modified plant, animal, microbes ऐसे नाम दे देते हैं। किन किन को बनाए? जैसे बंदर के अंदर अगर मैंने रात में चमकने वाला जीन डाल दिया तो बंदर बन जाएगा ट्रांसजेनिक। अभी तक चूहे बनाए हैं, खरगोश बनाए हैं, यानी rat, rabbit, pig, sheep, cow, fish, ये सब बनी है, बट 95% से ज्यादा चूहे बनाए गए हैं। ये क्वेश्चन आता है। 95% से ज्यादा, मोर देन 95%, अगर 100 जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल साइंटिस्ट ने बनाए हैं तो 95 से ज्यादा चूहे हैं। अब ट्रांसजेनिक एनिमल क्यों बनाना है समझो, बहुत इजी है, समझो पहले। सपोज करो कि कोई एक जीन है इंसान के अंदर, मैं उसकी फंक्शनिंग को अंडरस्टैंड करना चाहती हूँ, तो मैं उस जीन को किसी चूहे में डाल दूं। चूहे के अंदर मैं जल्दी जल्दी स्टडी कर सकती हूँ, लाइफ स्पैन भी छोटा होता है, जल्दी जल्दी रिप्रोडक्शन भी होता है, इनकेस अगर कोई बीमारी वगैरह हो रही है तो भी मैं चूहे में स्टडी कर सकती हूँ, यानी मैं नॉर्मल फंक्शनिंग स्टडी कर सकती हूँ। इसी तरह अगर मान लो इंसान में कोई बीमारी करने वाला जीन है, ब्रेस्ट कैंसर का जीन है फॉर एग्जाम्पल, मैं उस जीन को चूहे में डाल दूं और फिर मैं उसमें स्टडी कर सकती हूँ कि वो कैसे प्रोटीन बनाता है, प्रोडक्ट बनाता है, कितने दिन में बीमार करता है, कोई ट्रीटमेंट वगैरह ट्राई करना है तो वो कर सकती हूँ। यानी मैं नॉर्मल फंक्शनिंग भी स्टडी कर सकती हूँ और मैं बीमारी डिजीज स्टडी करने के लिए भी ट्रांसजेनिक एनिमल बना सकती हूँ। इसी तरह कोई केमिकल बनाना है, साइंटिस्ट ने बनाया, या वैक्सीन बनाई, तो वैक्सीन भी पहले जानवरों पे टेस्ट करी जाती है फिर इंसानों पे टेस्ट की जाती है। तो वैक्सीन टॉक्सिसिटी यानी केमिकल टॉक्सिसिटी टेस्ट करना है, वैक्सीन टेस्ट करना है, नॉर्मल फंक्शनिंग पढ़ना है, अम, अ, उसकी स्टडी करनी है, बीमारी की स्टडी करनी है, तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स बनाते हैं। और पांचवा, अगर मैं मान लो किसी मछली के अंदर प्रोटीन बनाने वाला जीन डाल दूं तो उस मछली में प्रोटीन बनेगा, यानी कोई प्रोडक्ट भी मुझे मिल सकता है।
सो फाइव रीजंस मैंने बताए। Number one, normal physiology and development study करने के लिए, स्टडी करने के लिए नॉर्मल, जैसे इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर एक एग्जांपल दिया हुआ है, यहाँ पर हम normal functioning of the gene को स्टडी करने के लिए एनिमल में डालकर देखते हैं। नंबर टू, बीमारी की स्टडी करने के लिए कौन कौन सी ह्यूमन डिजीजेस हैं जिनकी स्टडी के लिए एनिमल्स को जेनेटिकली मॉडिफाई किया है। चार बीमारियाँ हैं, टिप्स पर होनी चाहिए, दो कार, बेकार नहीं, दो car, cancer, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis and Alzheimer's. Please इन चारों को अपनी कॉपी में लिखिए, दो कार। स्टडी ऑफ डिजीज, हेडिंग डालो transgenic animals, study of disease, बीमारी, ये चार बीमारियाँ हैं जिनकी स्टडी के लिए ट्रांसजेनिक एनिमल्स बनाए गए हैं, यानी ट्रांसजेनिक मॉडल्स हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज लिख लीजिए चारों के नाम फटाफट से, चारों के नाम लिख लीजिए। बताऊँगी अभी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, डोंट वरी, इसको छोड़ दो अभी। तीसरा, वैक्सीन सेफ्टी टेस्टिंग के लिए, इसके लिए ट्रांसजेनिक माइस बनाए गए हैं, चूहे। पर्टिकुलरली पोलियो वैक्सीन की सेफ्टी की टेस्टिंग के लिए चूहे बनाए गए थे। मतलब पहले पोलियो वैक्सीन चूहे के अंदर डालकर टेस्ट करा गया था, फिर इंसानों पे यूज करी गई है। एक्चुअली पहले मंकीज को यूज करते थे, मंकीज। तो ये कह रहे हैं कि चूहों, चूहे जो है वो मंकीज को रिप्लेस कर सकते हैं। देन कोई भी केमिकल की सेफ्टी की टेस्टिंग करनी है तो केमिकल कोई भी हो, वैक्सीन की करनी है, नॉर्मल फंक्शनिंग पढ़नी है या बीमारी पढ़नी है। बीमारी में चार बीमारियाँ टिप्स पर होनी चाहिए, cancer, cystic fibrosis, Alzheimer's and rheumatoid arthritis. और वैक्सीन में ट्रांसजेनिक चूहे बनाए गए हैं, पर्टिकुलरली पोलियो वैक्सीन में पहले मंकीज यूज करते थे, उन्हें रिप्लेस कर सकते हैं। अब आ जाओ फिफ्थ पढ़ते हैं इसका पॉइंट, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स। पहले सुनिए मुझे ध्यान से, ध्यान से सुनो, सुनो ध्यान से, रजिस्टर ओपन कर लो, लिखो ट्रांसजेनिक एनिमल्स के अंदर बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स, समझिए, सुनना ध्यान से, ठीक है। पहला ए, ह्यूमन का जो मिल्क है, इंसान का मिल्क मतलब जो ब्रेस्ट मिल्क है, उसमें एक प्रोटीन मिलता है जिसका नाम होता है अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन। आपको पता है एल्ब्यूमिन एक प्रोटीन है, इसका नाम है अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन प्रोटीन।
ये काउ मिल्क में नहीं मिलता है। लेकिन मान लीजिए कोई लेडी है, वो अपने बच्चे को दूध नहीं पिला पा रही है, ब्रेस्ट फीड नहीं कर पा रही है, लैक्टेशन नहीं कर पा रही है, उसे गाय का दूध दे रहे हैं, तो नॉर्मल गाय के मिल्क में ये नहीं होता, यानी इस प्रोटीन की कमी हो जाएगी, प्रोटीन है ये उस बच्चे के अंदर। साइंटिस्ट ने क्या किया, इस प्रोटीन को बनाने वाला जीन पता कर लिया, उस जीन को एक गाय के अंदर डाल दिया और अब उस गाय के दूध में ये प्रोटीन बनने लगा। जी हाँ, इस गाय का नाम रखा रोजी। ये पहली ट्रांसजेनिक काउ है, पहली गाय जो जेनेटिक इंजीनियरिंग से बनाई गई 1997 में। इसका नाम भी रखा रोजी, रोजी 1997, enriched with alpha lactalbumin. कितना इस रोजी गाय के अंदर, दूध के अंदर ये प्रोटीन कितना था? 2.4 ग्राम्स पर लीटर, पर लीटर ये तक आता है 2.4 ग्राम्स पर लीटर। तो एक गाय बनाई गई रोजी नाम की, उसको नाम दिया गया रोजी। इसके मिल्क में ह्यूमन वाला अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन प्रोटीन मिलता था भारी मात्रा में 2.4 ग्राम पर लीटर में, यानी ये न्यूट्रिशनली मोर रिच है, नॉर्मल नेचुरल गाय की तुलना में ये मोर रिच है नेचुरल गाय की तुलना में। तो हमें एक प्रोडक्ट मिल रहा है अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन का। चलिए अब दूसरा, दूसरा बी, एक भेड़ बनाई गई शीप, उसके, उसके अंदर अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन, ये इंसान का एक प्रोटीन है अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन, उसका जीन डाला गया। मैंने क्या बोला आपसे? मैंने बोला कि एक भेड़ बनाई गई ट्रांसजेनिक शीप, उसके अंदर ह्यूमन का एक प्रोटीन का जीन डाला गया, उस प्रोटीन का नाम है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन। NCERT में नहीं दिया, इस भेड़ का नाम ट्रेसी था, NCERT में नहीं दिया। ये काम आता है टू ट्रीट एम्फाइसीमा, यानी हमें एक प्रोडक्ट मिल रहा है, एक दवाई भी मिल रही है एम्फिसीमा को ट्रीट करने के लिए। एम्फिसीमा किसी को याद है कहाँ पढ़ा था? जब ब्रीदिंग पढ़ाया था, ब्रीदिंग वाला चैप्टर, एम्फाइसीमा में मैंने क्या पढ़ाया था, याद है किसी को? कि जो एल्वियोलाई है इसकी वॉल डिस्ट्रॉय हो जाती है। वॉल क्यों डिस्ट्रॉय होगी? वॉल प्रोटीन की बनी है, ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीन तोड़ देता है। तो इसका इलाज क्या है? ट्रिप्सिन का उल्टा एंटी ट्रिप्सिन। तो एम्फाइसीमा को ट्रीट करने के लिए क्या लगता है? Anti trypsin, alpha one anti trypsin. तो शीप के अंदर से ये प्रोडक्ट, इसका जीन डालकर ये प्रोडक्ट निकाला गया, ठीक है। Human protein alpha one anti trypsin to treat emphysema. इसी तरीके से और भी जानवर बनाए गए हैं for treatment of phenylketonuria and cystic fibrosis. अब प्लीज थोड़ा सा आपका फुल अटेंशन मुझे चाहिए। सिस्टिक फाइब्रोसिस बीमारी की स्टडी करने के लिए भी ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं। Two car, cancer, rheumatoid arthritis, Alzheimer's and cystic fibrosis. Cystic fibrosis दोनों जगह आती है। सिस्टिक फाइब्रोसिस की ट्रीटमेंट का प्रोटीन भी एक एनिमल के अंदर बनाया गया जीन डाल के, और उसकी स्टडी करने के लिए भी जीन को एनिमल के अंदर डाला है। तो ये प्लीज ध्यान रख लेना कि सिस्टिक फाइब्रोसिस दोनों जगह आ रहा है, ट्रीटमेंट भी और डिजीज की स्टडी भी। फिनाइल कीटोन्यूरिया आपको बताएँगे, एक जेनेटिक डिसऑर्डर्स है, आपको, अ, प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस में पढ़ाया होगा। तो ये तीन आना चाहिए, ठीक है। ईयर वगैरह सब कुछ इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, इसका नाम भी इंपॉर्टेंट है। तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स फाइव रीजन से बनाए। Number one, normal physiology study करने के लिए। नंबर टू, डिजीजेस स्टडी करने के लिए। नंबर थ्री, वैक्सीन टेस्टिंग के लिए। नंबर फोर, केमिकल की सेफ्टी की टेस्टिंग के लिए। और नंबर फाइव, कोई प्रोडक्ट बनाने के लिए। डिजीजेस में फोर डिजीजेस यानी two car, cancer, cystic fibrosis, Alzheimer's and rheumatoid arthritis. और बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स में रोजी गाय नाइनटीन नाइंटी सेवन में बनाई गई अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन प्रोटीन मिलता है इसके दूध में। शीप बनाई गई ट्रांसजेनिक ट्रेसी नाम की, जिससे अल्फा वन एंटी ट्रिप्सिन, जिससे एम्फाइसीमा ट्रीट होता है, वो मिलता है। और phenylketonuria and cystic fibrosis के ट्रीटमेंट के लिए भी ट्रांसजेनिक एनिमल्स बनाए गए प्रोडक्ट्स निकालने के लिए। जितनों को ये समझ में आ गया जल्दी से मुझे थम्स अप दे दो फटाफट से। ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बट वैसे मैंने आपसे कहा था इसे अपने रजिस्टर में लिखो मेरे साथ साथ, इसे लिखना है मेरे साथ में।
हो गया? डॉली क्लोन है, डॉली नहीं पढ़ा रही हूं मैं। डॉली तो अपनी मम्मी की कार्बन कॉपी थी, ये ट्रांसजेनिक है, कंफ्यूज मत होइए। डॉली शीप क्लोन थी अपनी मां की कार्बन कॉपी, ये ट्रेसी कार्बन कॉपी नहीं है, ट्रेसी के अंदर तो कोई दूसरा जीन डाला है, ट्रांसजेनिक है। चल स्टोरी को आगे बढ़ाएं। आइए इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर आते हैं, एथिकल इश्यूज। लास्ट है पर लेस इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। देखो जेनेटिक इंजीनियरिंग से ना हम कुछ भी कर सकते हैं, मतलब हम ऐसा भी कर सकते हैं कि ऐश्वर्या राय की नीली आंखों के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है उसे किसी एम्ब्रियो में डाल दे तो वो लड़की की भी नीली आंखें बन जाएंगी। हम लता मंगेशकर का सुरीली आवाज वाला जीन किसी के अंदर डाल दें तो वो भी लता मंगेशकर की तरह गाना गाने लग जाएगा। हम विराट कोहली के क्रिकेट स्किल्स के लिए अगर कोई जीन रिस्पॉन्सिबल है तो उसे किसी के अंदर डाल दे तो वो विराट कोहली की तरह बैट्समैन बन जाएगा या धोनी की तरह विकेट कीपर कीपिंग करने लग जाएगा। तो ऐसा थोड़ी ना कुछ भी करते फिरेंगे अपन। जैसे वो बेचारा बंदर जो है उसका नाम एंडी था, उसके अंदर रात में चमकने वाला जीन डाल दिया, वो बेचारा रात में चमकता था, उसको उठाकर जू में बंद कर दिया, वो पड़ा है बेचारा जू में। तो कुछ तो नैतिकता होनी चाहिए, कुछ एथिकल इश्यूज होने चाहिए, ऐसे थोड़ी ना कर सकते कुछ भी करते फिरे हम, राइट। सो ये यही कह रहे हैं कि ये जो हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स का मैनिपुलेशन कर रहे हैं, छेड़छाड़ कर रहे हैं उसके साथ, इसे हम बिना कंट्रोल करे यूं ही नहीं होने दे सकते। इंग्लिश हॉलीवुड मूवीज में देखते हो ना आप, कोई कोई वायरस है वो किसी के अंदर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और फिर वो सबके अंदर फैल गया, वो काटने लग गया और फिर वो विलेन बन गया, वो बड़ा खतरनाक हो गया। यानी कुछ ना कुछ स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, कुछ ना कुछ स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, क्योंकि ये जो आप जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स बना रहे हो इसके अनप्रिडिक्टेबल रिजल्ट्स हो सकते हैं हमारे इकोसिस्टम के अंदर। जैसे मूवीज में दिखाते हैं, हल्क, हल्क भी तो ऐसे ही बना है, हल्क, राइट। चलिए, no no it is not out of NCERT syllabus, बिल्कुल आउट ऑफ NCERT नहीं है और ना एनएमसी सिलेबस है, पढ़ लो पढ़ लो, एनएमसी ने दिया है ये। तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने एक बॉडी बनाई है, एक कमेटी बनाई है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग को अप्रूव करने वाली है। मतलब अगर मान लो कि मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि मैं एक बंदर बनाऊंगी रात में चमकने वाला, तो मैं डायरेक्ट काम शुरू नहीं कर सकती, मैं अपना एक पूरा प्रपोजल बनाऊंगी, मैं इस कमेटी के पास जाऊंगी। ये कमेटी दो चीजें देखेगी। सबसे पहले ये देखेगी, ध्यान से सुनना, ये वो लाइंस है जो बच्चों को बोरिंग लगती है और यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पहले वो ये पूछे, वो ये देखेगी कि क्या ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन की रिसर्च जो है वो वैलिड भी है या नहीं, फ्री फोकट तो नहीं बना रहे हैं।
दूसरा, मान लो उसको लगा हाँ अच्छे काम किए, उसने मुझे ओके कर दिया, मैंने सब बना बना लिया, फिर मैं मार्केट में डायरेक्ट नहीं उतार सकती, मैं फिर उसके पास आऊँगी, फिर वो चेक करेगी कि ये जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाया है ये पब्लिक के लिए इंट्रोड्यूस करना सेफ है या नहीं। इस कमेटी को बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। इस पे दो तीन बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया है। सो इंडियन गवर्नमेंट ने बनाई है जीईएसी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया है, यानी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। ये दो काम करती है। नंबर वन, ये किसके लिए डिसीजन लेगी कि वो जो रिसर्च है वो वैलिड भी है या नहीं, और दूसरा जो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है उसे पब्लिक के लिए इंट्रोड्यूस करना सेफ है या नहीं, सेफ है या नहीं। चलिए अब एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हुई है, समझना। देखो होता क्या है कि, अम, जैसे चावल की बात करें, चावल की इंडिया में दो लाख वैरायटीज है, टू लाख, जिसमें से सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन बासमती है। बासमती अपने अरोमा और फ्लेवर, खुशबू और फ्लेवर के लिए जाना जाता है। पहले जमाने में जब दीदी को रिश-, उसके ससुराल वाले देखने आते थे तो बासमती चावल बनता था, बहुत बड़ी बात होती थी। एक अमेरिकन कंपनी आई, उसने क्या किया, उसने बासमती का जीन लिया और एक सेमी डॉर्फ वेराइटी थी कोई, सेमी डॉर्फ मतलब बहुत लंबा भी नहीं बहुत छोटा भी नहीं, बीच का, उसके अंदर वो जीन डाल दिया, ठीक है, और उसने बोला कि ये एक नया बासमती है जो हमने बनाया है, और हमने, उसने यूएस का जो पेटेंट वाला ऑफिस है, पेटेंट देता है जो, उससे साइन ले लिए और बोला अब ये बासमती पे हमारा हक है, राइट्स है, हमारा पेटेंट हो गया है ये। जैसे pw का लोगो, pw का पेटेंट है, कोई दूसरी कंपनी यूज नहीं कर सकती वरना फ्रॉड माना जाएगा, चार्जेस देने पड़ेंगे। तो उन्होंने कहा भी हमारा पेटेंट है, इसका मतलब अब हिंदुस्तान में, इंडिया में, पूरी दुनिया में जहां जहां फार्मर्स, किसान बासमती उगाएँगे उन्हें उसे पैसे देने पड़ेंगे, कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा, वरना चोरी मानी जाएगी। तो ये कोई बात थोड़ी होती है, बासमती तो हम सालों से उगा रहे हैं, ऐसे थोड़ी छोटा मोटा काट छाट करके आप बोल सकते हो पेटेंट ले लिया। इंडियन गवर्नमेंट कूदी बीच में और उस पेटेंट को कैंसिल करवाया। इसी तरह के पेटेंट नीम, टर्मरिक यानी हल्दी, नीम, उनके लिए भी लिए गए हैं। आइए देखते हैं, प्लीज नोट करिए, दो लाख वेराइटीज हैं चावल की, टू लाख, जिनमें से ट्वेंटी सेवन बासमती की वेराइटीज हैं। बासमती अपने यूनिक अरोमा और फ्लेवर के लिए जाना जाता है और थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से इंडियन फार्मर्स अपने खेतों में इन्हें उगा रहे हैं। नाउ नाइनटीन नाइंटी सेवन में एक अमेरिकन कंपनी ने इस बासमती पर पेटेंट ले लिया, पेटेंट।
कहां से? अमेरिका यानी US patent and trademark office से। इन्होंने बासमती की वैरायटी जो है उसे एक्चुअली क्या किया था, क्रॉस किया था एक सेमी डॉर्फ वैरायटी से, और क्लेम करा कि ये तो हमारा इन्वेंशन है, ये तो हमने आविष्कार किया है। इसका मतलब है कि दूसरे लोग जब बासमती बेचेंगे तो इस पेटेंट से उन्हें रोका जा सकता है, उनके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जा सकता है। सो 1997, 1997 में रोजी गाय भी बनाई थी। एली लिली कंपनी जिसने इंसुलिन बनाई थी वो भी अमेरिकन कंपनी थी। ये चोरी करने वाली कंपनी भी अमेरिकन कंपनी है, US patent and trademark office से। अब इसी तरह के अटेम्प्ट्स जो हैं वो बहुत सारी ट्रेडिशनल हर्बल इंडियन मेडिसिन के लिए किए गए हैं, जैसे कि नीम एंड टर्मरिक, हल्दी एंड नीम। हल्दी में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज हैं, नीम एंटी फंगल होता है। यानी अगर हम, अगर हम विजिलेंट ना रहें, अगर हम सतर्क ना रहें और इमीडिएटली स्टेप्स ना लें, तो दूसरे हमारी रिच लेगेसी पर एनकैश कर सकते हैं, पैसा बना सकते हैं। बायोपेटेंसी मतलब पेटेंट ले लेना। पेटेंट कब लिया जाता है? जब कोई चीज आपने नई बनाई है, यूनिक बनाई है। ये यूनिक थोड़ी ना है। अब आइए एक टर्म पढ़ते हैं, बायोपायरेसी। पायरेसी आपको मालूम है ना, जैसे मूवीज की सीडी की पायरेसी हो जाती है, चोरी। अगर कोई भी मल्टीनेशनल कंट्री का कंपनी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कोई बायो रिसोर्स को यूज कर रही है बिना वहां के लोगों की परमिशन लिए या उन्हें कॉम्पनसेशन दिए, तो हम कहेंगे वो चोरी कर रहे हैं। pw का लोगो अगर कोई दूसरी कंपनी बिना pw की इजाजत के यूज करेगा तो वो चोरी होगी। जैसे इन्होंने चोरी की थी, पायरेसी कर दी थी वो बासमती का उल्टा सीधा करके। So it is use of bio resources by multinational companies and other organisation without proper authorization from country या पीपल कंसर्न। जो देश है, जो लोग हैं, उनसे अथॉरिटी नहीं ली, उन्हें कॉम्पनसेटरी पेमेंट नहीं दिया, उसके बिना ही उसे यूज कर रहे हैं, ये चोरी है, बायोपायरेसी है। डिफरेंस समझ में आया? बायो पेटेंट और बायोपायरेसी। बायोपायरेसी मतलब चोरी करना, बिना परमिशन लिए, बिना पेमेंट करे, कॉम्पनसेशन दिए। और बायो पेटेंट मतलब पेटेंट लेना, उसके राइट्स लेना, अधिकार लेना। गलत तरीके से अधिकार लिए थे बासमती के।
अब ये कहते हैं कि ज्यादातर जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है यानी डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो फाइनेंशियली तो बहुत रिच है, पर वहाँ पे ज्यादा पेड़ जानवर यानी बायोडाइवर्सिटी पुअर है, ज्यादा पुरानी सभ्यता नहीं है, ज्यादा ट्रेडिशनल नॉलेज नहीं है। लेकिन जो डेवलपिंग या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज हैं उन पे पैसा ज्यादा नहीं है, लेकिन plant, animal, species, traditional knowledge ये सब कुछ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। ठीक है, तो बैलेंस बनाना पड़ता है क्योंकि डेवलप्ड कंट्रीज पीछे पड़ी हुई हैं कि कैसे भी करके बायोपायरेसी कर ले। ऐसे ना अफ्रीका में भी हुआ था, अफ्रीका में एक बेरी आती है, very very rich source of protein और बहुत स्वीट होती है, तो जिन्हें मीठा खाना है वो बेरी खा लो ना, तो शुगर बढ़ेगी और प्रोटीन भी मिल जाएगा। ऐसे एक अमेरिकन कंपनी ने क्या किया, उसके बायो पेटेंट ले लिया बिना पेमेंट लिए या कोई अथॉरिटी, उन्होंने तो वही छोटा मोटा क्रॉस कराया और बोला कि ये तो हमने बनाई है। यानी अब वहाँ के लोगों को, वहाँ के किसानों को इनको पैसे देने पड़ेंगे उगाने पे, नहीं तो ये चोरी का नाम लगा देंगे। तो अफ्रीकन गवर्नमेंट बीच में कूदी और फिर उन्होंने खैर एनीवेज उसको कैंसिल कराया। चलो, तो इंडियन पार्लियामेंट ने क्या किया, इंडियन पार्लियामेंट, हमारी सरकार ने एक बिल पास किया, इंडियन पेटेंट बिल। क्या नाम है? Indian patent bill. Indian patent bill. Indian government ने जीईएसी भी बनाई है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। वो तो हमें डिसीजन देती है कि आप ये रिसर्च कर सकते हो कि नहीं, और कर लिया तो सेफ्टी है या नहीं इंट्रोड्यूस करने की पब्लिक के लिए, वो सारे डिसीजन देती है। पर ये पेटेंट बिल है, यानी कभी भी अगर इस तरह का, जैसे बासमती का केस आया, कोई भी फ्रॉड का केस आता है, बायोपायरेसी का केस आता है, तो वो इस बिल के लॉज के अकॉर्डिंग ही सॉल्व करते हैं जो लॉयर्स होते हैं। ये क्या क्या करता है? नंबर वन, जो भी पेटेंट से रिलेटेड इमरजेंसी प्रोविजंस है, इमरजेंसी, जैसे वो 1997 में अमेरिकन कंपनी ने अचानक से राइट्स ले लिए थे, या दूसरा अगर कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट वगैरह करना है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, आपको पता है जितने ताले उतनी चाबी। तो जब पहली बार इंडियन पेटेंट बिल बना तो कोई ऐसी चोरी हुई जिसका आंसर इस बिल में था ही नहीं। तो फिर समय समय पर हमें अपने आप को चेंज करना पड़ता है। तो अब इसमें दूसरी बार चेंज करा गया है, यानी सेकेंड अमेंडमेंट, सेकेंड थर्ड कर देंगे तो गलत हो जाएगा। सो रिसेंटली इंडियन पार्लियामेंट ने इंडियन पेटेंट बिल का सेकेंड अमेंडमेंट क्लियर करा है, और ये जो भी पेटेंसी से रिलेटेड प्रोविजंस हैं या रिसर्च एंड डेवलपमेंट इनिशिएट करना है, उन सब के डिसीजंस लेते हैं। मजे आ गए, जल्दी से यस या थम्स अप दे दो मुझे फटाफट से। ये लास्ट की लाइंस बड़ी बोरिंग लगती हैं पर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं डियर स्टूडेंट्स।
All right, so with this, my lovely students, we have done the chapter of, ये सब पढ़ लेना एक बार, बायोटेक Applications. आ जाओ इसकी समरी में कुछ पॉइंट्स दिखा देती हूँ। समरी में देखिए, समरी में जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो आर डीएनए टेक्नोलॉजी से बनाए गए हैं, जीन्स को ट्रांसफर करके। ठीक है, ये वो लाइंस हैं जो मेन थ्योरी में नहीं है। जीन थेरेपी में हम क्या करते हैं, हम इंसर्ट करते हैं जीन्स को इंडिविजुअल के सेल या टिश्यूज में और बीमारियाँ ठीक करते हैं, स्पेशली जन्मजात हेरिडिटी डिजीजेस। यहाँ पर हम एक डिफेक्टिव यानी म्यूटेंट जीन या अलील को फंक्शनल जीन या अलील से चेंज कर रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं। वायरसेस जब अटैक करते हैं होस्ट को और इंट्रोड्यूस करते हैं अपना genetic material into the cell, फिर रेप्लिकेट करते हैं, उन्हें भी वेक्टर्स की तरह यूज करते हैं। हम जानते हैं एनिमल्स के अंदर वायरसेस को, रेट्रोवायरसेस को वेक्टर्स की तरह यूज करते हैं। मजे आ गए, मजे आ गए। Biotechnology बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, दोनों चैप्टर से मिला के छह सात क्वेश्चंस तो आते ही आते हैं, और इस साल तो चैप्टर्स डिलीट हुए हैं तो इनसे और ज्यादा आने का चांस है। प्लीज ट्राई करिए, बस थोड़े से फ्यू मिनट्स मोर, आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ट्रांसपोजोन्स, ये देखो नीट 2022 का क्वेश्चन, आपको जान के आश्चर्य होगा बहुत सारे स्टूडेंट्स का गलत हुआ था। ट्रांसपोजोन्स हमने कहाँ पढ़ा था? आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक में, जहाँ पर हम जीन को इस तरह से इंट्रोड्यूस करते हैं कि डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बने। तीन तरीके थे, या तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियन को यूज करो, या वायरस जो आरएनए के थ्रू रेप्लिकेट करता है, या mobile genetic element transposons, gene silencing, actually mRNA silencing में यूज होता है। ठीक है, चलिए नाउ 2020 बीट, चलो करो आप, ट्राई करो, करो आप ट्राई करो फटाफट से, come on everyone. Question solve करोगे तो कॉन्फिडेंस आएगा, मजे आएँगे। जो स्टूडेंट्स बाद में जुड़े हैं वो स्टार्टिंग के 10-15 मिनट्स देख लेना, जहां मैंने ओल्ड NCERT न्यू NCERT के बारे में डिटेल्स बताई है, किससे क्या पढ़ना है। सरस्वती बहुत अच्छे से समझ आ गया, God bless you. BT cotton की वेराइटी जिसमें टॉक्सिक जीन डाला था बीटी का, it is resistant to pest, pest, insect pest. Predator नहीं, प्रीडेटर तो शिकारी होता है, ये पेस्ट है, फसल को खराब करने वाला।
Down 2020 COVID, RNA interference is used for the purpose in which field? RNA interference की बात कर रहे हैं। आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक कहाँ यूज की थी? पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको बनाने में। और टोबैको में कौन सा पेस्ट था? निमेटोड। चलिए नेक्स्ट 2019 गोल्डन राइस के बारे में ट्रू पूछा है। अब ये थोड़ा सा आउट ऑफ NCERT है, हल्का सा आउट ऑफ NCERT गया था ये क्वेश्चन। NCERT में केवल golden rice vitamin A rich है, इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है। ऑफ कोर्स आप फिर भी आंसर निकाल सकते थे। राइस की पुरानी वैरायटी से थोड़ी ना डालते हैं, डैफोडिल या कैरेट से डालते हैं। वन नाउ 2019 क्या है जो प्रोटॉक्सिन इनएक्टिव को एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करती है? Alkaline pH of gut, alkaline, acidic नहीं। नाउ 2016 मिलॉइडिगाइनी इनकॉग्नेशिया टोबैको के किस पार्ट को अफेक्ट करती है? रूट्स को, जड़ों को, रूट्स को। नाउ 2015 फिर से क्वेश्चन आ गया, प्रोटॉक्सिन को एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट करना है बीटी वाले को, कौन करता है? अल्कलाइन पीएच। देखो एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ 2015 री फिर से गोल्डन राइस पर आ गया, गोल्डन राइस विटामिन ए। आ रहे हैं मजे आ रहे हैं? चलिए 2013 बीटी कॉटन जो इंडिया में ग्रो करता है, बीटी कॉटन। अब तो वैसे सोयाबीन और ब्रिंजल टोमेटो वो सब भी बना लिए हैं, बट सबसे पहले बीटी कॉटन क्योंकि उसकी डिटेल्स NCERT में दी है। नाउ 2022 करिए ट्राई, करिए ट्राई, करिए करिए ट्राई माय डियर स्टूडेंट्स। बहुत मजे आ रहे हैं, क्या बात है, क्या बात है। बस पढ़ने में मजे आएँगे तो नंबर अपने आप आएँगे। हम्म In gene therapy of ADA deficiency, patient requires periodic infusion of genetically engineered lymphocytes. Lymphocytes को हमने जेनेटिकली इंजीनियर करके वापस पेशेंट की ब्लड में डाला, पर बार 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 क्यों देना पड़ेगा? क्योंकि ये अमर नहीं है, दे आर नॉट इमॉर्टल। क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, बोरिंग नहीं लगता है मेरे से पढ़ने में, थैंक यू। चलो करो ट्राई, बहुत शानदार क्वेश्चन है, करिए ट्राई। नीट 2022 करिए स्टूडेंट्स, ट्राई करिए।
हाँ जी, आए आंसर्स आए। देखो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, it's a very nice question और बहुत स्टूडेंट्स कंफ्यूज हुए थे जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। ये पूछ रहे हैं कि करेक्ट बताना है जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन के बारे में। अगर आप जेनेटिकली इंजीनियर्ड वर्ड ना देखो, आप सिर्फ इंसुलिन सोचो, तो प्रो इंसुलिन में एक्स्ट्रा सी होता है, दिस इज ट्रू। ए और बी डिफरेंटली सेपरेटली प्रोड्यूस होते हैं और फिर बाद में डाइसल्फाइड बॉन्ड क्रिएट करते हैं, ट्रू। इंसुलिन को पहले कैटल और पिग के पैनक्रियाज से निकालते थे, ट्रू। प्रो इंसुलिन को प्रोसेस होना पड़ेगा मैच्योर फॉर्म में तभी काम करेगी, ट्रू। और कुछ लोग अगर फॉरेन इंसुलिन दें यानी एनिमल्स वाली तो एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं, ट्रू। ऑप्शन देख के भी समझ में आ रहा है ऑल नहीं है तो कुछ घोचा है। ये सिर्फ जेनेटिकली इंजीनियर की बात कर रहे हैं। जेनेटिकली इंजीनियर्ड में सी चेन का तो रोल ही नहीं आता, वहाँ तो बस ए चेन अलग बनाते हैं, बी चेन अलग बनाते हैं, दोनों को ज्वाइन करते हैं, यानी ये वाला पॉइंट ट्रू है। ये जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन से लेना देना नहीं है, ये भी लेना देना नहीं है, ये भी लेना देना नहीं है और ये भी लेना देना नहीं है, क्योंकि जेनेटिकली इंजीनियर्ड में ऐसा थोड़ी ना होता है कि पहले इमेच्योर बने फिर मैच्योर बने, कोई पंगा ही नहीं है, यानी ओनली बी। आ गए मजे? मैम आपकी वजह से बॉटनी बढ़िया हो रहा है, सौभाग्य, God bless you, God bless you. चल आ जाओ 2021। When targeting, when gene targeting involved gene amplification is attempted in an individual tissue to treat the disease, आपको ट्रीट करना है तो जीन थेरेपी दोगे।
नाउ 2021 पीसीआर का एप्लीकेशन नहीं है। हमने तीन Applications पढ़ी पीसीआर की। एड्स अगर सस्पेक्ट कर रहे हो तो एचआईवी डिटेक्ट कर देगा, कैंसर अगर सस्पेक्ट कर रहे हो तो जीन में म्यूटेशन और जेनेटिक डिसऑर्डर्स। जीन म्यूटेशन पढ़ा, जीन एम्प्लीफिकेशन तो होता ही है मल्टीपल कॉपीज बनाना, और डायग्नोसिस में भी पढ़ा, डायग्नोसिस में ही तो तीन टेक्निक पढ़ी, पीसीआर वेरी लो कॉन्सेंट्रेशन, जब सिम्टम भी नहीं आया है तब हम पता कर सकते हैं, अलाइजा और ऑटोरेडियोग्राफी। ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ा, ये डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग का पार्ट है। नाउ सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स कल भी पढ़ा था, पहले डीनेचुरेशन, फिर अनीलिंग और फिर एक्सटेंशन। कहा था ना आपसे कई बार आया है। चलो 2021 करिए ट्राई, करिए ट्राई करिए। हाँ जी, नाउअडेज इट इज पॉसिबल कि हम एक म्यूटेटेड जीन को पता कर सकते हैं रेडियो एक्टिव प्रोब को यूज करके। ठीक है, बोलो म्यूटेटेड जीन दिखाई देगा या नहीं? नहीं देगा। Mutated gene does not appear क्योंकि कोई कॉम्प्लीमेंटैरिटी नहीं है, because it has no complementarity. आ गया सबका टू। अपीयर नहीं होता, कभी भी नहीं होता। चलिए 2021 करो ट्राई, करिए स्टूडेंट्स, ट्राई करिए। इंसुलिन पर फिर से क्वेश्चन आया है, 21 में भी आया है, 22 में भी आया है। 2 3 सेम नहीं था इसमें, ये कह रहे हैं प्रोब की कॉम्प्लीमेंटैरिटी है, जबकि प्रोब की कॉम्प्लीमेंटैरिटी नहीं होती है, सेम नहीं था। चलो ये इंसुलिन के बारे में करेक्ट पूछ रहे हैं, ओनली इंसुलिन। अब जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन नहीं लिखा। सी पेप्टाइड मैच्योर में नहीं होती, ट्रू, ए ट्रू है, तो ये आंसर्स नहीं हो सकते हैं। इंसुलिन आर डीएनए से जो बनेगी उसमें सी पेप्टाइड होगा, नहीं होगा।
नहीं होगा, बी वैसे भी नहीं है। प्रो इंसुलिन में सी पेप्टाइड होता है, ट्रू, तो ये आंसर होगा क्योंकि यहाँ पे सी नहीं है। ए और बी इंटरकनेक्टेड होते हैं डाइसल्फाइड ब्रिज से। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग पे पर्टिकुलरली 2022 में क्वेश्चन बना दिया और जनरल नॉर्मल में 2021 पे क्वेश्चन बना दिया। चलिए 2021 अफेक्टिव ट्रीटमेंट करने के लिए अर्ली डायग्नोसिस जरूरी है। अर्ली डायग्नोसिस में कौन सी टेक्निक यूज होती है? अलाइजा, पीसीआर और ऑटो रेडियोग्राफी। यहाँ अलाइजा दिया हुआ है, ठीक है। चलिए 2021 एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी है तो कौन सी बीमारी होगी बताइए? किड, यानी इम्यून सिस्टम की गड़बड़ हो जाएगी, immuno deficiency. Now 2020 which is not correct यानी फॉल्स। देखो इंसुलिन पे कितना क्वेश्चन आता है। प्रो इंसुलिन में एक्स्ट्रा सी पेप्टाइड चेन है, फंक्शनल इंसुलिन में ए और बी है जिनमें हाइड्रोजन नहीं डाइसल्फाइड बॉन्ड है, ये फॉल्स है। बाकी genetically engineered insulin E coli में बनी थी और इंसुलिन नॉर्मली पहले प्रो इंसुलिन के फॉर्म में बनती है। नाउ 2020 करो, ट्राई करो, करिए ट्राई स्टूडेंट्स। देखो बीटी कॉटन बैसिलस थ्यूरिएंजिएंसिस से ये जीन मिलेगा, सॉल्ट, कहानी खत्म। एडिनोसिन डीएमिनेज डेफिशिएंसी में जीन थेरेपी देते हैं। आरएनए इंटरफेरेंस ऑल यूकैरियोट्स का सेल डिफेंस है और पीसीआर से हम एचआईवी को डिटेक्ट कर सकते हैं, यानी 4 1 2 3 पर वैसे ही आंसर आ गया एक झटके में। 2018 Which of the following is used as a vector for introducing DNA in human lymphocyte? Lymphocyte human animal cell है और जीन थेरेपी की बात कर रहे हैं, एनिमल सेल में रेट्रोवायरस को यूज करते हैं। नाउ 2016 कौन सी थेरेपी दी गई थी 1990 में 4 ईयर ओल्ड गर्ल को जो एडीए डेफिशिएंसी से सफर कर रही थी? Gene therapy. Now 2016 two polypeptides of human insulin किससे लिंक होते हैं? ए और B chain, disulphide bonds. Now 2014 ADA एक एंजाइम है जो स्किड जेनेटिक डिसऑर्डर में डेफिशिएंट होता है। What is the full form of ADA? Adenosine deaminase, deoxyaminase नहीं, adenosine deaminase. Now 2014 first human hormone जो आरडीएनए से बना था, पहला hormone insulin. Now 2020 Covid, try करिए, बन रहे सबसे क्वेश्चंस, सारे इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं आपको करवा रही हूं। pw App पर आपको नोट्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा।
चलो, laws and rules to prevent unauthorized exploitation are termed as. Unauthorized exploitation को रोकना है, ये कितने लोगों ने आंसर लगाया? बायोपायरेसी तो चोरी करना होता है, use of bio resources without authorization, without compensatory payment, चोरी, ये पायरेसी है। पर ये तो लॉज एंड रूल्स की बात कर रहे हैं, एथिक्स की बात कर रहे हैं। यहां पर हमें पेटेंसी करनी to prevent unauthorised exploitation. Unauthorised exploitation, unauthorised exploitation क्या है? वो ये है, उसे रोकने के लिए पेटेंट्स बनाए गए हैं कि भाई ये इसका पेटेंट है, अगर आपने चोरी की तो फिर आपको इसकी सजा मिलेगी, आपको कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा, आपको जेल में भी डाला जा सकता है। जल्दी से देखो सबको क्लियर है या नहीं। बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत सारे स्टूडेंट्स फंसे थे इसमें। It is a nice question, good question. चलिए 2018, safety of introducing genetically modified organism in public, validity है या नहीं रिसर्च की और उसकी सेफ्टी, ये सब जीईएसी देखती है, genetic engineering approval committee. Now 2018 एक न्यू वैरायटी चावल की बनाई गई, फॉरेन कंपनी ने बनाया, जो इंडिया में बहुत समय से थी। ये किसकी बात कर रहे हैं? ये बासमती चावल की बात हो रही है। नाउ 2018 ये है बायो रिसोर्सेज का यूज बिना अथॉरिटी लिए, बिना परमिशन लिए, बिना पेमेंट करे, ये चोरी होती है, biopiracy. This is piracy. 2015 फिर से वही सेम क्वेश्चन आ गया, genetic engineering approval committee, same exact same. Now this is NEET 2023।
Which is does not serve the purpose of early diagnosis. Early diagnosis किससे नहीं होता? अलाइजा से तो होता है, पीसीआर से होता है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी पूरा चैप्टर ही पढ़ रहे हैं, पीसीआर भी आरडीएनए टेक्नोलॉजी होता है, ये नहीं होता, ये कन्वेंशनल मेथड है। इनसे तब होता है जब बीमारी हो गई है, सिम्टम्स आ गए हैं, हाई कॉन्सेंट्रेशन में पैथोजन है। Alright, so my lovely lovely नादान परिंदों, आपको कंप्लीट NCERT पढ़नी है। कमेंट बॉक्स में क्लास ओवर होने के बाद जरूर बताना कि चैप्टर पढ़ने में मजे आए या नहीं आए हैं। और अभी तक हमने इलेवेंथ पूरा कंप्लीट कर दिया है और ट्वेल्थ में हमने human reproduction, reproductive health complete करा, evolution, human health and disease पढ़ लिया, बायोटेक के दोनों चैप्टर्स पढ़ लिए हैं। बहुत कम कोर्स हमारा Zoology के अंडर बचा है। अब आ, हमें केवल इनफैक्ट फ्रॉग, कॉकरोच, मतलब जो भी है वो डिसाइड कर लेंगे अपन, वो पढ़ना है। बाकी कंप्लीट हो गई है Zoology. Playlist में मिल जाएगी, pw App पर मिल जाएगी। तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपकी जर्नी कैसी रही है, ये चैप्टर कैसा लगा है। बायोटेक Applications हमने न्यू NCERT के जो टिश्यू कल्चर वगैरह है उसको भी कर लिया है। कल कोई क्लास नहीं है, अब नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट वीक होगी, नोटिफिकेशन आपके पास में आ जाएगा। All my love, all my blessings to all my नादान परिंदों, मजे आ गए आपको पढ़ाकर। God bless you, bye everyone, take care.